Hello everyone, welcome to GATE ACADEMY। तो आज फाइनली हम डिफरेंशिएबिलिटी के कंसेप्ट की बात करने वाले हैं और ये हमारे Calculus का one of the important topic है, क्योंकि स्टूडेंट उतने कंफर्टेबल नहीं रहते, थोड़ा बहुत कंटिन्यूअस फंक्शन तक तो रहते हैं, लेकिन डिफरेंशिएबिलिटी की बात आती है तो डाउटफुल ज़्यादा रहते हैं कि कंटिन्यूअस फंक्शन और डिफरेंशिएबिलिटी में डिफरेंस क्या है। तो छोटी-छोटी बातें उनको थोड़ी सी प्रॉब्लम क्रिएट करती है। तो आज हम बड़े अच्छे से डिफरेंशिएबिलिटी के बारे में बात करने वाले हैं। ये हमारा लेक्चर नंबर 39 है पूरे इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स का। लेक्चर 0 से स्टार्ट किए थे, लेक्चर 39 और Calculus का लेक्चर नंबर 12। ठीक है, बेस्ट concept ऑफ डिफरेंशिएबिलिटी, इसलिए बेस्ट कंसेप्ट लिखा हूँ बिकॉज आई होप कि आपको बेस्ट लगे, आई होप कि आपको बेस्ट लगे कि डिफरेंशिएबिलिटी का ये बेस्ट कंसेप्ट है करके। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं कि मीनिंग ऑफ डिफरेंशिएबिलिटी। अच्छा, डिफरेंशिएबिलिटी की मीनिंग की बात करें तो सभी को पता है कि डेरिवेटिव, किसी फंक्शन का derivative, derivative of any function that means the differentiability. अगर कोई फंक्शन डिफरेंशिएबल है इसका मतलब उसका डेरिवेटिव पॉसिबल है। किसी फंक्शन का आप डेरिवेटिव निकाल सकते हैं, इसका मतलब वो फंक्शन डिफरेंशिएबल है, बोथ आर सेम। अगर आप बोल रहे हो कि साइन एक्स को मैं डिफरेंशिएट कर सकता हूं तो साइन एक्स का डिफरेंशिएशन कितना होता है, बोले cos x, that means sine x differentiable है, यही मतलब होता है। तो हमको क्लियर रहना चाहिए कि डिफरेंशिएबिलिटी की जब हम बात कर रहे हैं तो हम डेरिवेटिव की बात कर रहे हैं कि किसका डेरिवेटिव एग्जिस्ट करेगा। तो बेसिक फंक्शन तो हम जानते ही हैं, उसका तो कोई इशू नहीं है, बट फिर भी बड़ी इंटरेस्टिंग बातें होगी। और जब ये कंटिन्यूटी के साथ कंबाइन होता है और जो आईआईटी के प्रोफेसर क्वेश्चन पूछते हैं तो मजेदार होता है। टॉपिक टफ नहीं है, लेकिन जब अच्छे क्वेश्चन पूछते हैं तो फिर सबसे नहीं बनता है क्योंकि इतना आता नहीं है। ठीक है, अभी मैं अच्छे से बताऊंगा। तो डिफरेंशिएबिलिटी मतलब डेरिवेटिव ऑफ एनी फंक्शन। ठीक है, ज्योमेट्रिकल जो मीनिंग होता है डिफरेंशिएबिलिटी का वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि the value of the derivative at any point of a curve is equal to the slope of the line drawn tangent to the curve at that point. अगर मैं एक स्लोप ऑफ लाइन लूंगा जो कि एक ड्रॉन किया गया tangent to the curve at that point, ये होता है derivative of any derivative of function at any point. ये इसका ज्योमेट्रिकल मीनिंग ये होता है और इसको ही हम मैथमेटिकल फॉर्म में यूज करने वाले हैं। टेंजेंट की बात करने वाले हैं, टेंजेंट ऑफ द कर्व इसकी बात होने जा रही है कि टेंजेंट आपके पास क्या होता है एक्चुअली, और उसका लाइन का जब मैं स्लोप फाइंड आउट करूंगा और किसी पॉइंट पे जब मेरे को डिफरेंशिएबिलिटी की बात करना होता है तो वही बात होती है। बट ऐसा क्यों होता है कि टेंजेंट ऑफ द कर्व का जब हम स्लोप की बात करते हैं तो वही उसका डेरिवेटिव होता है। ये देखना बड़ा इंटरेस्टिंग होगा। ठीक है, तो ये देखने में थोड़ा अच्छा नहीं लगता है, एक नॉर्मल स्टूडेंट को ये चीजें बड़ी पसंद नहीं आती, उसको टेंजेंट बोलने से अच्छा नहीं लगता है, टेंजेंट ऑफ द कर्व। तो ये वर्ड एक नॉर्मल स्टूडेंट के लिए फेवरेबल टर्म नहीं होता है। ठीक है, ठीक है, हम फेवरेबल बनाएंगे। फिजिकल मीनिंग क्या होता है डिफरेंशिएशन का, डी वाई बाई डी एक्स, इसका मतलब rate of change of parameter. Physical meaning तो सभी को पता है, डिफरेंशिएशन मतलब डेरिवेटिव, डेरिवेटिव मतलब rate of change of the parameter. For example differentiation of velocity graph, अगर वेलोसिटी ग्राफ का डिफरेंशिएशन लोगे तो क्या मिलेगा, एक्सेलरेशन मिलेगा। डिस्प्लेसमेंट का अगर डेरिवेटिव लोगे तो क्या मिलेगा, वेलोसिटी मिलेगा। It's very simple. तो फिजिकल मीनिंग डिफरेंशिएबिलिटी की आपको क्लियर है कि is the derivative, derivative of that function, चाहे डिस्प्लेसमेंट का फंक्शन वेलोसिटी, चाहे वेलोसिटी का फंक्शन एक्सेलरेशन। लेकिन ज्योमेट्रिकल जो मीनिंग ऑफ डिफरेंशिएबिलिटी होगा ये हमारे बहुत काम का है, ये इंपॉर्टेंट है।
for maths. जब मैं मैथ्स की बात करता हूँ तो बहुत इंपॉर्टेंट, वैसे तो फिजिक्स में भी इंपॉर्टेंट होता ही है, बट फिर भी मैथ्स में बड़े अच्छे से बात करेंगे कि आपके पास टेंजेंट टू द कर्व और टेंजेंट के स्टोरी की बात करेंगे, ठीक है। तो हमको क्लियर रहना चाहिए कि हम सर डिफरेंशिएबिलिटी की जब हम बात करते हैं तो सबके माइंड में बड़ा सिंपल सा आता है कि सर अगर मेरे पास कोई फंक्शन एफ ऑफ एक्स है साइन एक्स, तो सर अगर मैं बोलूँ कि इसको डिफ्रेंशिएट करो तो इसमें तो कोई इशू नहीं है sir, f dash x equal to क्या होगा, बोले कॉस एक्स हो जाएगा, तो सर डिफरेंशिएबल है साइन एक्स। अब अगर मैं बोलूँ कि x belongs to real value, किसी भी वैल्यू के लिए आप डिफ्रेंशिएट कर सकते हो आपके पास, तो sine x is differentiable for any real values, कोई भी वैल्यू पुट कर दो आपके पास, ये कॉस एक्स आ गया। तो जस्ट एक बेसिक सी बात की है मैं, बट फिर इतना इंपॉर्टेंट कंसेप्ट क्यों माना जाता है डिफरेंशिएबिलिटी के कंसेप्ट को, ये देखना इंटरेस्टिंग होगा, ठीक है। ओके, हम बोल रहे हैं कि the differentiation of a function is known, अगर आपको डिफरेंशिएशन पता है, इसका ये बिल्कुल मतलब नहीं कि function is differentiable at all points, is very very important. अगर आपको किसी फंक्शन का डिफरेंशिएबल पता है कि ये फंक्शन का डिफरेंशिएशन ये होता है, इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि वो हर एक पॉइंट पे डिफरेंशिएबल है। मतलब इस पॉइंट का अगर मैं एग्जांपल लूं, सपोज करो एक f of x equal to क्या है आपके पास sir, L N x, this one, ये पता है इसका डिफरेंशिएशन सब लोग जानते हैं, एफ डैश एक्स पता कितना हो जाएगा, बोले वन बाई एक्स, ये देखो वन बाई एक्स, ये आपको लग रहा है कि आपके पास ये डिफरेंशिएबल हर पॉइंट पे? नहीं सर, अगर मैं इसके डिफरेंशिएशन में एक्स की वैल्यू जीरो पुट कर दूं तो वन बाई जीरो इन्फाइनाइट हो जाएगा। इसका मतलब ये डिफरेंशिएबल तो है लेकिन एक्स इक्वल टू जीरो पे नहीं होगा आपके पास। अगर मैं वन बाई एक्स की बात करूं तो देख रहे हैं आपके पास, इसलिए एक्स इक्वल टू जीरो पे हम बात नहीं करेंगे, या तो फिर एल एन जीरो की बात करेंगे तो भी फंक्शन डिफाइंड नहीं है, लॉग जीरो की बात करेंगे तो लॉग जीरो माइनस इन्फाइनाइट होता है। तो इसका मतलब है कि हम तो लिखते हैं सर कि लॉग नेचुरल का डिफरेंशिएशन कितना होता है वन बाई एक्स, बिना डरे लिखते हैं। सही बात है, हम बिना डरे लिखते हैं क्योंकि हमको ये हमको ये बात नहीं करना पड़ता कि किस जगह पे वैलिड नहीं है, हम तो नॉर्मल बात करते हैं। बट बोला जा रहा है कि डिफरेंशिएशन अगर आप किसी का निकालते हो इसका बिल्कुल मतलब ये नहीं है कि फंक्शन जो है वो डिफरेंशिएबल एट ऑल पॉइंट्स है, ये बिल्कुल भी मतलब नहीं है कि फंक्शन क्या है डिफरेंशिएबल एट ऑल पॉइंट। ये देखो जरा ध्यान से, okay sir okay, all the result of differentiation is valid in the domain of the function. जो भी डिफरेंशिएशन होता है आपके पास वो अपने फंक्शन के डोमेन में वैलिड होता है, अपने फंक्शन के डोमेन में वैलिड होता है। जैसे अगर मैं बोल दूं कि एल एन एक्स अगर आपके पास है तो ये x belongs to real value आपके पास zero to infinite, this one जी। इसका मतलब हम जीरो और इन्फाइनाइट की बात नहीं करेंगे because L N infinite is infinite, function की वैल्यू इन्फाइनाइट हो जाएगी। L N zero minus infinite होता है तो open interval is zero to infinite. तो ये इसका आपके पास जो हो गया डोमेन हो गया, दिस द डोमेन. तो लॉग नेचुरल का डोमेन हो गया जीरो टू इन्फाइनाइट, कोई भी वैल्यू पुट कर सकते हैं, जीरो और इन्फाइनाइट इंक्लूडेड नहीं है। तो कोई भी फंक्शन जो डिफरेंशिएशन होता है वो अपने डोमेन में डिफरेंशिएशन किया जा सकता है। बट अगर किसी फंक्शन को आप डिफरेंशिएट कर रहे हैं इसका मतलब ये नहीं कि वो हर जगह डिफरेंशिएबल है। यही बातें हम पढ़ने जा रहे हैं।
यही बातें हम पढ़ने जा रहे हो, जो ज्योमेट्रिकल जो मीनिंग था टेंजेंट, उसके बारे में भी बात करेंगे। तो टॉपिक बड़ा इंटरेस्टिंग है और मैं बड़ा अच्छे से इंटरेस्टिंग बनाने की पूरी कोशिश करूंगा, ठीक है। बस आपको अच्छे से समझना पड़ेगा, ठीक है। जैसे आपके पास एल एन एक्स है, आपके पास वन बाई एक्स है, एक्स ग्रेटर देन जीरो पे लिखा हुआ आपके पास डी बाई डी एक्स, आपको पता है कि एक्स के greater than zero, x equal to zero पे तो वैलिड भी नहीं होता लॉग नेचुरल। फिर वन बाई एक्स है आपके पास, वन बाई एक्स में अगर आपके पास पता है कि डिफरेंशिएशन करूंगा तो minus one by x square आएगा for all values of x, दिख रहा है, but real values minus zero कर दिए, क्यों? क्योंकि जीरो पे वैलिड नहीं है। तो रियल वैल्यूज में से जीरो जीरो हटा दो, माइनस जीरो कर रहे हैं ना, जीरो हटा दो, फिर ये वैलिड हो जाएगा। कोई भी पॉइंट पुट करो, ये x raise power one by three, इसको डिफरेंशिएट करेंगे तो ये आ जाएगा, एक्स के वैल्यू जीरो नहीं हो सकती। तो ये सब फंक्शन में एक्स के वैल्यू जीरो नहीं हो सकती क्योंकि ये इन्फाइनाइट आ जाएगा डेरिवेटिव की वैल्यू, इसलिए जीरो एक्सक्लूडेड है। देखो आपके पास जीरो एक्सक्लूडेड है, आर मतलब रियल वैल्यू, ये सब पता है आपको। फॉर ऑल वैल्यूज, आप ये ऑल वैल्यूज का साइन है, x belongs to real value from minus infinite to infinite excluding zero, क्योंकि जीरो पे आपके पास ये फंक्शन जो डेरिवेटिव है उस फंक्शन की वैल्यू इन्फाइनाइट हो जाएगी। इस बात का क्लियर रखें। जैसे टेन एक्स है आपके पास, तो टेन एक्स की वैल्यू आपके पास सेक स्क्वायर आपके पास एक्स है, और फिर एक्स बिलोंग्स टू आपके पास real value minus two n plus five by two है। तो जो टेन एक्स की जो वैल्यू होती है आपके पास, यहाँ पे भी आपको पता है कि टेन एक्स की जब वैल्यू लिखते हैं आपके पास तो सेक स्क्वायर एक्स हम लिखते हैं, और फिर यहाँ तो लिख दिया हम लोग। फिर आपको ये पता है कि अगर मैं इस जगह पे अगर मैं बात करूँ कि जो हमारा फंक्शन है वो डिफाइंड भी नहीं है आपके पास, किस पे 90 डिग्री पे टेन नाइन्टी की वैल्यू आपके पास जब हम लिखते हैं तो साइन नाइन्टी अपन कॉस नाइन्टी, तो ऑड मल्टीपल्स हम 90 डिग्री पे टेन एक्स आपको डिसकंटिन्यूअस फंक्शन होता है, जैसे आपको पता है tan x is discontinuous function है, बट किस पॉइंट पे डिसकंटिन्यूअस है, पॉइंट ऑफ डिसकंटिन्यूटी पे। ऑड मल्टीपल्स आप पाई बाई टू अगर आप लिखोगे तो डिसकंटिन्यूअस फंक्शन रहेगा। यही बातें हम करने जा रहे हैं। अभी मैं जस्ट इंट्रोडक्शन की बात कर रहा हूँ, आपको हो सकता है कुछ कुछ लगे कि सर थोड़ा टफ टाइप का लग रहा है, टफ नहीं है, बस ये कि हमारे रूटीन लाइफ में नहीं है डिफरेंशिएबिलिटी के कंसेप्ट का इंप्लीमेंटेशन बार बार आप नहीं पढ़ते हो, ज्यादा ज्यादा आप लिमिट पढ़ते हो, कंटिन्यूटी में भी आप प्रॉब्लम में रहते हो, जबकि मैं पढ़ा दी अब तो डिफरेंशिएबिलिटी में तो और प्रॉब्लम बढ़ जाता है। तो मैं यही बताने वाला हूं कि हम जब किसी फंक्शन को डिफाइन कर रहे हैं तो बहुत ही अच्छे से डिफाइन कर रहे हैं। इसका मतलब डिफरेंशिएशन आप लिख देते हो, इसका मतलब ये नहीं कि हर जगह डिफरेंशिएशन है, ठीक है। यही आज का हमारा टॉपिक है। तो कुछ एग्जाम्पल ऐसे लिया कि भाई एक जो फंक्शन होता है वो डिफरेंशिएबल, अगर उसका आपको डेरिवेटिव पता है, इसका बिल्कुल भी मतलब नहीं है कि function is differentiable at all point, हर जगह पे डिफरेंशिएबल होगा इसका मतलब नहीं है, अपने डोमेन में डिफरेंशिएबल होता है, और domain is very important thing, पता है। इसलिए मैं स्टार्टिंग से जब मैं कैलकुलस पढ़ाना चालू किया तो डोमेन और रेंज पढ़ाना चालू किया। Domain is very very important. जैसे अगर मैं बोलूँ कि tan x is continuous function, is the wrong statement. Tan x is continuous function in its domain is the right. क्यों? क्योंकि अपने डोमेन में कंटिन्यूअस है, और मल्टीपल सा पाई बाई टू हटा दूंगा तो कंटिन्यूअस रहेगा। इसलिए टर्मोलॉजी इज वेरी इंपॉर्टेंट. क्या बोला मैं? Tan x is continuous function, this the wrong statement. Tan x is continuous function in its domain is the correct statement. तो छोटी छोटी बातें पकड़ना अच्छे से।
ठीक है, चलो हम कंसेप्ट में आते हैं। जब मैं ज्योमेट्रिकल मीनिंग ऑफ डिफरेंशिएबिलिटी पे आता हूं तो क्या होता है आपके पास, हम बोलते हैं कि फंक्शन को डिफरेंशिएबल तब बोलोगे जब एक यूनिक टेंजेंट एग्जिस्ट करेगा। ये बोला जाता है आपके पास कि जब भी कोई फंक्शन डिफरेंशिएबल होगा किसी भी पॉइंट पे, तो आपके पास जो एग्जिस्ट करेगा आपके पास वो एक यूनिक टेंजेंट एग्जिस्ट करना चाहिए। Unique tangent, this concept is very very important कि यूनिक टेंजेंट होना चाहिए। What do mean by the unique tangent? Unique तो बाद में आएगा, टेंजेंट क्या होता है? यूनिक और टेंजेंट दो टर्मोलॉजी है। Is the unique is first term and tangent is second term. तो पहले बताओ टेंजेंट, और जब टेंजेंट पता होगा तो यूनिक टेंजेंट की बात करेंगे। अगर यूनिक टेंजेंट एग्जिस्ट करता है तो फंक्शन डिफरेंशिएबल होगा। एक आपके पास ये बनाया गया और एक ये देखो आपके पास एक टेंजेंट बनाया गया। लेकिन जब ये ऐसा बना रहता है तो हमको समझ नहीं आता है कि एक लाइन खींच दिया गया है और एक फंक्शन था और ये आपके पास टेंजेंट ले लिया गया है। तो बचपन से हम देख रहे हैं कि ऐसे कोई लाइन खींच देता है और बोलता है देखो ये टेंजेंट है। अब दस में से नौ लोगों को तो समझ ही नहीं आता कि वो क्या सोच के खींचा है और कैसे खींचा है और क्या बताना चाह रहा है। तो दस में से नौ लोगों को समझ नहीं आता, और जिसको समझ आता है उसको भी समझ नहीं आता है, बस उसको पता चल गया है क्योंकि वो थोड़ा पढ़ने वाला बच्चा है, बस इतना ही है। ठीक है, चलो बेसिक कंसेप्ट में आते हैं क्योंकि हमको यूनिक टेंजेंट समझना है। अच्छा, इसको मैथमेटिकल ट्रीटमेंट में ले जाऊंगा, फिर मैं आपको आ, ये भी दिखाऊंगा कि आईआईटी के प्रोफेसर क्या पूछते हैं। अगर मैं कोई चीज पढ़ा रहा हूं तो ये सोच के पढ़ा रहा हूं कि आईआईटी के प्रोफेसर को अपने को हैंडल करना है और उनके हर स्टेटमेंट का आंसर देना है और सही तरीके से। ठीक है, तो हमारा पूरा फोकस अभी टेंजेंट और बाद में यूनिक पे जाएगा। तो पहले टेंजेंट पे जाता है। जब मैं टेंजेंट वर्ड की बात करता हूं, जो टेंजेंट आपके पास टर्म दिख रहा है, इसकी बात करने के लिए मेरे को बात करना पड़ेगा सिकेंट एंड टेंजेंट लाइन। तो मेरे पास सेकेंड के कंसेप्ट को जा रहा है, कंसेप्ट ऑफ सेकेंड भी बोलते हैं कुछ लोग, सेकेंड और टेंजेंट लाइन। सेकेंड लाइन क्या होता है आपके पास, ये सेकेंड लाइन है। ये आपके पास एक ये बनाया हम लोग, ये ब्लू वाला दिख रहा है आपके पास एक फंक्शन है एफ ऑफ एक्स, और फिर आपके पास एक लाइन खींचे आपके पास। तो सेकेंड लाइन क्या होता है, जो ग्राफ को दो पॉइंट पे कट करे, ग्राफ को दो पॉइंट पे कट कर रहे हैं ए और बी पे। आपके पास क्या किया, एक स्ट्रेट लाइन खींचे हम लोग और एक ग्राफ था आपके पास, ये straight line, this was the straight line, दिख रहा है आपके पास, this was the straight line, और ये हमारा फंक्शन था, ये हमारा फंक्शन एफ ऑफ एक्स था। और हम एक ऐसा आपके पास स्ट्रेट लाइन खींचे कि दो जगह पे कट कर रहा है। जब दो जगह पे कट कर रहा है तो ध्यान से देख रहे हो कि सर ये पॉइंट क्या हो गया, सर ये x इक्वल टू ए हो गया, बिल्कुल सही। ये क्या हो गया सर, बी हो गया, एक्स एक्सिस है, x इक्वल टू बी हो गया सर। ये यहाँ पे आपके पास क्या हो गया sir, x equal to A पे फंक्शंस की वैल्यू एफ ऑफ ए, बिल्कुल सही। और यहाँ पे बी पे कितनी वैल्यू होगी, एफ ऑफ बी सर ये। अच्छा, हम ऐसा क्यों करते हैं, जो आपके पास ये जो फंक्शन है, इस फंक्शन में आप ध्यान से देखोगे तो इसमें मैं स्लोप नहीं दिखा सकता। इसमें स्लोप इसलिए दिखाना टफ होगा बिकॉज हर जगह पे चेंज होते जा रहा है। जैसे मैं एक स्ट्रेट लाइन पे खींचता हूं तो मैं इसको इसका एक सिंगल स्लोप हो सकता है। तो स्ट्रेट लाइन, जैसे मैं स्ट्रेट लाइन खींचा तो इसका एक सिंगल स्लोप हो सकता है, और जो कर्व है उसका स्लोप डिफाइन नहीं करेंगे क्योंकि हर जगह पे चेंज होते जाएगा। जैसे वेरिएबल है आपके पास, एफ ऑफ एक्स फंक्शन दिख रहा है आपके पास, और वो हर जगह पे आपके पास उसका स्लोप चेंज होगा। मैं क्या किया कि स्ट्रेट लाइन लिया और जो दो पॉइंट पे कट कर रहा है, तो कंसेप्ट ऑफ सेकेंट लाइन में था मैं, सेकेंड या सेकंड भी बोल देते, मैं सेकेंड बोल रहा हूँ। तो उस कंसेप्ट ऑफ सेकेंट लाइन में क्या कर रहा हूँ, मैं दो पॉइंट लिया एक्स इक्वल टू ए और बी, और उस पर दो फंक्शन ले लिया। अगर मैं बोलूं कि ये जो स्ट्रेट लाइन, इसका स्लोप क्या होगा, इस स्ट्रेट लाइन का आपके पास स्लोप क्या होगा, इस स्ट्रेट लाइन को आप सेकेंड बोलते हैं। इसका मतलब है कि अगर मैं बोलूं कि सर स्लोप कितना होगा, स्लोप कितना होगा किसका, सर इस वाले का, इस स्लोप कितना होगा सेकेंड, स्लोप कितना होगा सेकेंड का। सर स्लोप जब भी आप निकालते हैं तो इन जनरल सबको पता है कि dy by D x होता है द स्लोप, ठीक है। इस सेकेंड लाइन का slope, this the red colour जो दिख रहा है straight line, that mean the straight line, that mean second line, इसका स्लोप क्या होगा, बोले dy by d x. D y by d x क्या होता है, बचपन से हमको पता है कि y two minus y one upon x two minus x one, ये स्लोप की बात हम करते हैं, ध्यान रखिएगा। जब मैं स्लोप बोल रहा हूँ कि यार सेकंड लाइन का स्लोप है तो y2 की वैल्यू क्या हो गई सर, ए से बी अगर जा रहे हैं तो स्लोप ऑफ ए बी, जो ए बी लाइन दिख रहा है आपके, ए और बी दो जगह कट कर रहा था, तो हम बोल रहे हैं कि इसका इसका स्लोप कितना होगा, तो y2 हो गया F B, yes sir y two हो गया एफ बी और y one हो गया f of A, Y axis के दो वैल्यूज, और सर x2 क्या हो गया बी सर, और x1 क्या हो गया ए, ये हो गया F B minus F of A upon B minus A, ये स्लोप हो गया किसका, उस स्ट्रेट लाइन का जिसको आप क्या बोल रहे हो, सेकेंड बोल रहे हो। अच्छा काम क्या था इसका, काम ये था कि हम स्लोप निकाल सकते हैं, और अगर मेरे को अप्रोक्सीमेट करना है, किसी कर्व का स्लोप फाइंड आउट करना है, तो मैं एक स्ट्रेट लाइन की हेल्प लेता हूं और फिर दो पॉइंट पे उस स्लोप को देखता हूं, फंक्शन को देखता हूं कि क्या क्या वैल्यू है, और मैं बोल देता हूं कि अप्रोक्सीमेटली इस फंक्शन का स्लोप ऐसा होगा। तो किसी फंक्शन के स्लोप को कैसे फाइंड आउट करोगे, वो फंक्शन आपके पास कंटिन्यूअस फंक्शन है, तो स्लोप तो आपके पास जब आपको देखना है तो हम क्या करते हैं, अप्रोक्सीमेट कर लेते हैं कि स्ट्रेट लाइन खींचे और दो फंक्शन पे कट कर रहा है, उस फंक्शन के दो पॉइंट पे कट कर रहा है, और दोनों पॉइंट में y और x की वैल्यू लिख ली और dy by D x कर लिए, ये स्ट्रेट लाइन का स्लोप है। और माना जाता है, माना जाता है मतलब मैथमेटिकली प्रूफ है, माना जाता है कि जो कर्व था, जो फिगर था, जो ग्राफ था एफ ऑफ एक्स का, उसका स्लोप अप्रोक्सीमेटली इसके बराबर होगा। इसको बोलते हैं स्ट्रेट लाइन कंसेप्ट और सेकेंड। तो स्लोप ऑफ सेकेंड जो है वो ये है। इसका काम क्या है, अप्रोक्सीमेट करना, किसी का स्लोप फाइंड आउट करना किसी कर्व का, ठीक है, इट्स अ गुड, ठीक है भाई, हमको पता चल गया कि हम इसको यूज क्यों करते हैं, दो पॉइंट पे कट कर रहे हैं। अब मेरे को अगर बोला जाए कि सेकेंड का कंसेप्ट, तो आपको सर स्लोप पता चल गया। अगर मैं बोलूं आपको कि यार मेरे को ना टेंजेंट की बात करना है, टेंजेंट की बात करना है, इसका मतलब पता है आपके पास टेंजेंट का कंसेप्ट क्या होता है, ये कर्व को एक पॉइंट पे कट कर रहा है, टेंजेंट इस कर्व को एक पॉइंट, ये दो पॉइंट पे कट कर रहा है, टेंजेंट एक पॉइंट पे कट करेगा।
टेंजेंट जो होगा वो एक पॉइंट पे कट करेगा, एक पॉइंट पे। तो सोचो एक पॉइंट पे कट करना, क्योंकि देखो ये मैं बनाया, मैं ऐसा भी कर सकता था कि कोई ऐसा बना लेता, दो पॉइंट पे कट करने के लिए तो कोई भी स्ट्रेट लाइन खींच सकता है, तो different type of secant line हो सकती है। अच्छा, जब मैं टेंजेंट की बात कर रहा हूं तो मैं क्या बोल रहा हूं, अगर सोचो इस स्ट्रेट लाइन है, इस बी पॉइंट को अगर मैं ए के पास ला लूं, इस बी पॉइंट को ए के पास ऐसा अगर ला लूं, तो पता है ये जो स्ट्रेट लाइन रेड कलर का है ये ऐसा मुड़ेगा और ए के पास आ जाएगा, मतलब ये ऐसा जाएगा अगर मैं इस बी पॉइंट को शिफ्ट कर लूं। अब देखो बी से अगर आप ए पे आ रहे हैं तो क्या होगा, कंसेप्ट क्या होता है, अगर आप बी से ए पे आ रहे हैं तो आप बोलते हो कि राइट साइड से आप ए पे आ रहे हो, ए पॉइंट पे आ रहे हो फ्रॉम द राइट साइड। तो कंसेप्ट ये हुआ कि सर अगर मैं बी पॉइंट से इस पॉइंट पे आ रहा हूँ, रेड कलर यूज नहीं करूंगा मैं, अगर मैं बोल दे रहा हूँ कि मैं आ रहा हूँ आपके पास बी पॉइंट से यहाँ पे ए पॉइंट पे, फ्रॉम राइट, फ्रॉम राइट ये, तो पता बी पॉइंट से अगर मैं यहाँ पे आ रहा हूँ तो पता ये स्ट्रेट लाइन जो होगा इसके एकदम पास में आ जाता हूं मैं, बस जस्ट इसके पास में आ जाता हूं। देखिए कैसे, जैसे ही मैं उस लाइन से ऐसे राइट मूव किया, बी यहाँ पे पॉइंट था, बी को ऐसे पकड़ के लेके आया। अगर आपके पास आ, ऐसा होता कि अगर आपके पास एक कुछ सॉफ्टवेयर होता, उस सॉफ्टवेयर से उसको ऐसे खींच के लेके आते तो ये स्ट्रेट लाइन आपके पास ये बनता। अब क्या हुआ पता है, ए के जस्ट बाद बनाया मैं बी पॉइंट। अब देखना ध्यान से, एकदम नियरेस्ट बनाया, उसके बाजू में बनाया। ये क्या पॉइंट था सर, ये ए पॉइंट, अच्छा ये बी पॉइंट है। मान लो कि बी की वैल्यू ए से ज्यादा, थोड़ा सा ज्यादा है, तो ए प्लस एच लिख रहा हूं मैं, ध्यान देना, ए प्लस एच बी की वैल्यू को। ओके, ए पे वैल्यू कितनी है सर, एफ ऑफ ए ये, और बी एफ ऑफ बी है, ये एफ ऑफ बी है, बट बी की वैल्यू कितना है, ए प्लस एच है। तो मैं कर क्या रहा हूं कि मैं जैसे ही उस बी पॉइंट को ए प्लस एच किया, एच ए से थोड़ा सा ज्यादा, H is very small value, आपको पता है लिमिट में is very small, the very small value, तो मैं उसके पास ला लिया वेरी स्मॉल वैल्यू, थोड़ा सा ज्यादा, लिमिट आप जानते हो। इसका मतलब वो पॉइंट जैसे यहां पे आया तो अब ये आपके पास टेंजेंट बना। इसका मतलब टें-, जो सेकेंट लाइन होता है और टेंजेंट होता है, सेकेंट लाइन किसी कर्व को, किसी ग्राफ को दो पॉइंट पे कट करता है, लेकिन टेंजेंट ग्राफ को एक ही पॉइंट, सर ये तो दो पॉइंट है, नहीं नहीं नहीं, वो बनाने के लिए अभी तो दिखा रहा हूं ना, एक ही पॉइंट पे कट कर रहा है, इसलिए नियरेस्ट पॉइंट है। जैसे ही आप दोनों पॉइंट को एक दूसरे से मिलाओगे एक स्ट्रेट लाइन होगा जो इस कर्व को एक ही पॉइंट पे टच कर रहा होगा। अब ध्यान से देखिएगा, जब मेरे पास सेकेंड लाइन का कंसेप्ट था तो मेरा स्लोप क्या था सर, स्लोप जो था आपका, स्लोप सेकेंड लाइन के कंसेप्ट का स्लोप क्या था sir, y two minus y one, y two मतलब एफ बी था सर, हाँ, और वाई वन एफ ए था डिवाइड बाई, और ये क्या था बी माइनस ए। सर अगर मैं इसको स्लोप को टेंजेंट बनाऊं तो, अगर मैं टेंजेंट बनाऊं तो मेरा बी पॉइंट क्या हो रहा पता है, क्या हो रहा है B point sir, B point की वैल्यू है sir A plus H, B point की वैल्यू है ए प्लस एच। अगर मैं बोलूं कि ये जो स्लोप होगा, पता अब जो स्लोप होगा वो टेंजेंट का होगा, स्लोप जो होगा वो टेंजेंट का होगा।
स्लोप जो होगा वो टेंजेंट का होगा, और टेंजेंट में b की वैल्यू कितना है, a प्लस एच, तो a प्लस एच हो गया माइनस एफ ऑफ ए हो गया, और b की जगह क्या हो गया, a प्लस एच और माइनस ए था। इंटरेस्टिंग बात, कैंसिल आउट, क्या cancel out sir, a cancel out, क्या बचा सर, बच गया ये, पता आपके पास f of a plus h बचा माइनस एफ ऑफ ए बचा और ये एच बचा sir, but h is very small है, तो पता हम कैसे लिखते हैं इसको sir, limit h tends to zero because h is very small, और ये हो गया f of a plus h minus f of a divide by h. ये क्या है सर, स्लोप टेंजेंट का स्लोप है सर, ये स्लोप है। स्लोप आपके पास क्या होता है, that mean the derivative. Slope है ना, dy by dx है, ये स्लोप है आपके पास dy by dx, ये is the dy by dx है, किसका, टेंजेंट का, ये टेंजेंट का। अब एक इंटरेस्टिंग बात है, ये कहां से लेके आए सर, मेरा बी पॉइंट यहां था, राइट साइड से लेके आया सर, ये, ये बी को इस पॉइंट को शिफ्ट किया, जैसे बी को ए के पास लाया तो ये पूरा कर्व ऐसे घुमा और यहां पे आपके पास कट किया और एक ही जगह पे कट किया, राइट साइड से लाया आपके पास ये। तो पता है आपके पास ये जो रिजल्ट आया आपके पास टेंजेंट का जो स्लोप आया, इसी को राइट हैंड डेरिवेटिव बोलते हैं हम लोग, इसी को आप बोल देते हो ए के जस्ट बाद, ये this, this difference is h, this difference is h, this इसके बीच का डिफरेंस इज वेरी स्मॉल। तो ये आपके पास हो जाता है एफ डैश ए प्लस, इसको बोलते हैं right hand derivative, R H D. जैसे राइट हैंड लिमिट होता था, is the right hand derivative, the right hand derivative. तो मैं राइट हैंड डेरिवेटिव की वैल्यू आपके पास फाइंड आउट कर लिया, आपके पास सेकंड के कंसेप्ट से टेंजेंट पे गया और राइट हैंड डेरिवेटिव का रिजल्ट लिखा हुआ आपके पास, द राइट हैंड डेरिवेटिव। देखो जरा ध्यान से, अब क्या होता है कि हम जब पढ़ते हैं तो सब लोग ये रिजल्ट लिख देते हैं कि राइट हैंड डेरिवेटिव का रिजल्ट ये होता है। अगर आप ध्यान से देखोगे तो सब लोग ऐसा रिजल्ट लिख देते हैं और सब लोग याद कर लेते हैं कि एफ डैश ए प्लस का result is the limit h tends to zero f of a plus h minus f of a upon h, is the right hand derivative. सब लोग ऐसा लिख देते हैं, बट कई बार डिस्कशन मोड में नहीं आता कि व्हाट इज दिस, ये कभी-कभी आता ही नहीं। मैं चाह, मैं तो ऐसे ही पढ़ाऊंगा, मैं तो कोई चीज एज्यूम ही नहीं करूंगा कि यार ये मान लो आप, अब किसी को ये जानना है नहीं जानना है, किसी के लिए ये मैटर करता नहीं करता, मैं ऐसे ही पढ़ाऊंगा। मेरे लिए तो मैटर करता, मैं ऐसे ही पढ़ाता हूँ। मैथ्स का टीचर कैसे पढ़ाता है, आई डोंट केयर कि जितने लोग मैथ्स पढ़ाते हैं वो लोग क्या बताते हैं और क्या नहीं बताते। हो सकता है वो बोलते होंगे कि क्या कर लोगे जान के, आपको तो एग्जाम देना है, तो आई डोंट केयर। मेरे लिए इंपॉर्टेंट है जिसको जानना है वो मेरे से पढ़े, जिसको नहीं जानना है मेरे से ना पढ़े। मैं ऐसे ही पढ़ाऊंगा कि व्हाट इज दिस, क्योंकि जब मैं ऐसे पढ़ाता हूं तो मैं फिर गेट के क्वेश्चन को मजाक बना सकता हूं, आईआईटी के प्रोफेसर के स्टेटमेंट को अच्छे से हैंडल कर सकता हूं अगर मैं ये बताऊं ना तो।
ठीक है, इसलिए मेरी में से अगर कोई पढ़ रहा है तो आराम से चीजें हो जाएगी। Is the right hand derivative actually right side से निकाला, ये टेंजेंट का आपके पास स्लोप था, ठीक है, ओके। अब क्या है सर, बात ये थी कि ऐसा है सर, ये तो लेफ्ट में भी जा सकता था, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब सोचो कि मान लेते हैं कि ये पॉइंट आपके पास ए है, ये पॉइंट ए है, मान लेते हैं इस पॉइंट को ए बोल दिया, इस पॉइंट को बी बोल दिए। अब मैं बोल रहा हूं कि ये पॉइंट मैं बी बोल रहा हूं, ये पॉइंट मैं बी बोल रहा हूं, ये पॉइंट मैं बी बोल रहा हूं और ये पॉइंट मैं ए बोल रहा हूं, ये। और मैं बोल रहा हूं कि मेरे को अगर बी से ए पे जाना है, ये देखो आपके पास ये बी से ए पे जाना है, दिस वन, इसका मतलब है मैं लेफ्ट हैंड साइड से आऊंगा, from left hand side, from left side, ये बी से अगर ए पे जाना है तो। अब सोचो बी से अगर मेरे को ए पे जाना है तो जो टेंजेंट होगा वो आपके पास यहां से आपके पास बनेगा, बी को आप ए पे पहुंचा रहे हो, ऊपर ले जा रहे हो। इस बार मैं पॉइंट ही चेंज कर लिया, इसको ए बोल रहा हूँ, इसको बी बोल रहा हूँ, जिससे कि मेरे को बार बार एक ही बात करना पड़े। तो बी को मैं यहाँ ले जा रहा हूँ, जब मैं बी को यहाँ ले जा रहा हूँ तो ध्यान से देखिएगा, फिर से मैं टेंजेंट बनाने वाला हूँ, सेकंड लाइन है ये, इधर सेकंड लाइन, फिर से अगर मैं बनाने वाला हूँ तो देखो ये बन गया। इस बार क्या हुआ, ये ए है आपके पास, ये ए, और ये ए के पहले है ये बी वाला पॉइंट, इसको ए माइनस एच बोल दो। इस बार ये जो है ना आपके पास, ये f of a minus h हो गया, और ये क्या हो गया, एफ ऑफ ए हो गया, this the f of a. ये पता है इसका स्लोप क्या होगा, इसका स्लोप जो होगा, इस टेंजेंट का जो स्लोप होगा, ये जो स्लोप दिख रहा है आपके पास, किसका, इस टेंजेंट का, ये जो आप टेंजेंट खींचे हो इसका स्लोप टेंजेंट, ये इसी को आप बोलोगे left hand derivative, the LSD, the left hand derivative. Left hand derivative dy by dx, तो लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव की वैल्यू क्या हुई, बोले सर एफ ऑफ आपके पास functions y two minus y one, y two minus y one upon x two minus x one, ये द लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव क्या है, y two, sir y two sir f of a, B से ए जा रहे हैं ना, एफ ऑफ ए है sir y two, y one क्या है sir, f of a minus h, x two की वैल्यू कितना है ए, एक्स वन की वैल्यू कितना है ए माइनस एच। देखो आपके पास लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव, जिसको आप f of f derivative a minus dash मतलब डेरिवेटिव, ए माइनस मतलब लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव, ए के जस्ट पहले limit h tends to zero, ये रिजल्ट कितना आया, एफ ऑफ ए आया minus f of a minus h आया, divide by a cancel out और ये एच आ गया, this one is the left hand derivative. मतलब ये लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव हुआ जब आप वहां जा रहे हैं, थोड़ी देर पहले राइट हैंड डेरिवेटिव था वहां जा रहे थे। इसका मतलब है जब मैं टेंजेंट की बात करूंगा, जब मैं टेंजेंट की बात कर रहा हूं तो आपके पास ये देखो, ये जो left hand derivative that means the slope है, टेंजेंट का स्लोप है। अब आप लेफ्ट से जाओ चाहे राइट से जाओ, तो दो स्लोप आ गए आपके पास, from the left hand derivative, from the left hand derivative और राइट हैंड डेरिवेटिव। एक सेकेंड लाइन के कंसेप्ट को हम इसमें ले गए, इतना दिखा आपको, ओके सर। अच्छा, सेकेंड लाइन और tangent line both are used to approximate the behaviour of the function at given point. अगर मेरे को अप्रोक्सीमेट करना है किसी फंक्शन के फंक्शन में कि क्या बिहेवियर होगा आपके पास, तो हम इसको यूज करते हैं। जो सेकेंड लाइन होता है, second line is line that passes through the two points on the functions graph, ये आपके पास लिखा हुआ है, इसमें कोई इशू नहीं है। It estimate the average rate of change of function between two points. Average rate, क्योंकि मेरे पास सेकंड दो पॉइंट्स है आपके पास, तो it estimate the average rate of change. ये कोई पूछता नहीं, थ्योरेटिकल बातें। The second line is used to approximate the slope of the function between the two distinct point. ये अच्छी बात है, ये हमारे काम का है कि ये अप्रोक्सीमेट द स्लोप करता है किसी फंक्शंस में। Okay okay, is the good point, यही से स्टार्ट किया था मैं पढ़ाना। अच्छा, टेंजेंट लाइन क्या होता है? तो tangent line is line that touches the function graph at single point, is good point. It estimate the instantaneous rate of change of the function at that exact point. ये इंस्टेंटेनियस रेट ऑफ चेंज होता है, वो एवरेज रेट ऑफ चेंज होता है। Tangent line is used to approximate the slope of the function at the single point, this one. ये जो टेंजेंट लाइन होता है इसका काम क्या है? Is used to approximate the slope of the function at a single point. इसी को हम इसी को हम बोलते हैं टेंजेंट, इसका ये काम होता है। अब देखो आपके पास left hand derivative of a function at a point ये निकाले थे, ये अभी अब मैं निकाल चुका अभी आपके लिए लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव, पता है ये राइट हैंड डेरिवेटिव निकाला था, this the right hand derivative, ये दोनों आपको पता होना चाहिए। ये left hand derivative is the right hand derivative, this one देखो ध्यान से, yes sir, is the left hand derivative and right hand derivative. पता है डिफरेंशिएशन का कंसेप्ट आया यही से था। जब आप साइन एक्स का कॉस एक्स बोलते हो ना, तो साइन एक्स अपने आप कॉस एक्स कैसे हुआ होगा? क्या लगता है आपको साइन एक्स कॉस एक्स कैसे हो गया होगा? ऐसे हो गया होगा क्या? नहीं ना, हाँ बड़ा इंटरेस्टिंग है। ओके, तो इतना हमको दिख रहा है। हम्म, तो यहां से ये कंसेप्ट था आपके पास। जब मैं बोल रहा हूं कि ये तो लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव हो गया, राइट हैंड डेरिवेटिव हो गया। अगर मैं बोल रहा हूं किसी फंक्शन का डेरिवेटिव एग्जिस्ट करने की कंडीशन क्या होती है, कोई फंक्शन डिफरेंशिएबल है, इसका क्या मतलब है? अगर मैं बोल रहा हूं किसी फंक्शन को डिफरेंशिएबल बोल रहा हूं एक point x equal to a, तो left hand derivative equal to right hand derivative equal to finite होना चाहिए। F dash a minus equal to f dash a plus equal to finite, this one, ये पूरा का पूरा दिख रहा है आपके पास। इसका मतलब ये हुआ कि left hand derivative equal to right hand derivative equal to finite होना चाहिए, तो फिर वो फंक्शन डिफरेंशिएबल होगा, वो फंक्शन डिफरेंशिएबल होगा। पता आपके पास वो फंक्शन क्या होगा? डिफरेंशिएबल होगा। कोई फंक्शन कंटिन्यूअस होने के लिए क्या, ये तो, ये तो डेरिवेटिव है, एफ डैश मतलब derivative, a minus left hand derivative, f dash a plus right hand derivative, right और लेफ्ट का रिजल्ट लिखा हुआ है। This result is very important जो ऊपर लिखा हुआ है। ये कहां से है अभी मैं आपको दिखाया। जब फंक्शन कंटिन्यूअस होने की बात होती थी तो हम बोलते थे कि कंटिन्यूअस फंक्शन कब होता था, जब फंक्शन, फंक्शन की value f a plus equal to f a minus equal to finite हो जाए और उस फंक्शन की वैल्यू भी फाइनाइट आ जाए। जब हम कंटिन्यूअस की बात करते थे तो याद है आपके पास क्या होता था, एक फंक्शन है f a minus equal to f a plus equal to f of a और इक्वल टू फाइनाइट। अगर ऐसा है तो फंक्शन क्या होता था, continuous, the function is continuous.
This function is the continuous, ये हम देखते थे दिस वन, ये डिफरेंशिएबल होने के लिए डिफरेंशिएबिलिटी की कंडीशंस ये। तो अब हम आज हम डिफरेंशिएबिलिटी की बात करने वाले, तो बड़े अच्छे से हम बात करेंगे जो जो बातें हो सकती है आपके पास। ये कहाँ से आया दिख गया आपके पास। अच्छा, कुछ लोगों के फॉर्मूले में ये वाला माइनस लिखा रहता है नीचे, सही है उनका, क्योंकि वो ए माइनस एच को पहले लिखते हैं, या ए प्लस एच पहले लिखा है, वो ए माइनस एच को पहले लिखते हैं, तो उनका माइनस आ जाता है। मेरे में माइनस एच नहीं है कहीं पे भी, क्योंकि मेरे में सब परफेक्ट है। जो बड़ा नंबर है वो ये वाई टू है, ये वाई टू एफ ऑफ ए क्योंकि ये इससे बड़ा है, ए प्लस एच वाई टू है क्योंकि ये इससे बड़ा है, तो वाई टू मेरा यही है, वाई वन ये आपके पास दिस वन, ये बड़ा नंबर है आपके पास, ये वाई टू, ये वाई वन और ये, ये पूरा वाई टू हुआ, तो x two minus x one करेंगे तो एच ही आएगा, और इसमें से भी x two minus x one करेंगे तो एच ही आएगा, इसलिए मेरे फॉर्मूले में माइनस नहीं दिख रहा, उनका भी सही है मेरा भी सही है, मेरा सब परफेक्ट जमा हुआ है मैथमेटिकली, ठीक है। अब मैं बोल रहा हूँ कि अगर मेरे को डिफरेंशिएबिलिटी चेक करना है और कुछ एग्जांपल है, mod x, mod x, x square का मॉड, एक्स क्यूब का मॉड, टू एक्स प्लस थ्री का मॉड, थ्री एक्स माइनस टू का मॉड, ऐसा आपके पास दिया हुआ है। Check the differentiability of the following function. जब मेरे को डिफरेंशिएबिलिटी की कोई बात कर रहा है, it's very very good concept, ठीक है। अब मैं बोल रहा हूँ कि सर मेरे को तो मॉड एक्स के बारे में सर मेरे को चेक करना है सर डिफरेंशिएबिलिटी सर। अब मेरे को बोल रहा हूँ कि मॉड एक्स के बारे में जब मेरे को डिफरेंशिएबिलिटी चेक करना है तो आप बोल भी सकते थे कि आप चेक कीजिए करके डिफरेंशिएबिलिटी। आप इसको और अच्छा बनाने के लिए बोल देते हैं कि at x equal to zero check कीजिए। क्यों ऐसा बोल देते? बात करते हैं at x equal to zero check कीजिए sir, at x equal to zero check कीजिए, at x equal to minus three by two check कीजिए, at x equal to two by three check कीजिए, ठीक है। क्वेश्चन को और, और आगे बढ़ा दिया, प्रॉपर कर दिया। तो मेरे को f of x mod x और एक्स इक्वल टू जीरो पे मेरे को डिफरेंशिएबिलिटी चेक करना है, मेरे को मॉड एक्स की डिफरेंशिएबिलिटी चेक करना है। और भी बातें करूंगा, स्टार्ट कर रहा हूं। तो अगर मेरे को मॉड एक्स की वैल्यू बात करना है कि एट एक्स इक्वल टू जीरो पे चेक करना है, ये मेरा पहला पार्ट क्वेश्चन का, मतलब फर्स्ट क्वेश्चन मतलब। तो अगर मेरे को डिफरेंशिएबिलिटी चेक करना है तो मेरे को तो कंसेप्ट पता चल चुका है। क्या कंसेप्ट पता चल चुका है? एक्स इक्वल टू जीरो पे चेक करना है। तो मैं बोल रहा हूँ कि मेरे पास क्या होगा, एफ ऑफ जीरो प्लस क्या होगा, एफ डैश जीरो प्लस क्या होगा सर, राइट हैंड डेरिवेटिव क्या होगा ये sir, limit h tends to zero, बिल्कुल सही। अच्छा दो चार बार लिखेंगे तो आसान हो जाएगा। क्या होता है, f of a plus h, a की जगह जीरो है, ए की जगह जीरो है, तो zero plus h minus f of a, a की जगह जीरो है और ये द राइट हैंड डेरिवेटिव, तो f dash zero plus is the right hand derivative, limit h tends to zero, a की जगह जीरो इसलिए जीरो प्लस एच और ये एफ ऑफ ए था। अब जीरो प्लस एच पुट कर रहा हूँ, ये फंक्शन मॉड एक्स है, तो क्या होगा पता है, मॉड के अंदर में जीरो प्लस एच, एक्स की जगह zero plus h minus f of zero, तो मॉड ऑफ जीरो और डिवाइड बाई एच। क्या हुआ, एफ डैश जीरो प्लस की value, f dash zero plus की वैल्यू हुई limit h tends to zero. अब ये कितना हो गया, मॉड एच की वैल्यू एच ही होगी, ये तो जीरो जीरो हो गया, मॉड जीरो की वैल्यू जीरो होती है डिवाइड बाई एच। पता है h minus zero by h बचा। अब जीरो पुट करूंगा तो कितना आ जाएगा, जीरो बाई जीरो फॉर्म आ जाएगा, ये तो जीरो बाई जीरो फॉर्म। मैं डिफ्रेंशिएट कर लूंगा और फिर एच जीरो पुट करूंगा। जैसे मैं डिफ्रेंशिएशन अगर मैं पुट करूं कि डिफ्रेंशिएशन आपके पास करना है तो limit h tends to zero, L hospital rule लगाऊंगा और एच का डिफरेंशिएशन वन होगा और इस एच का भी वन, तो वन बाई वन और h tends to zero put करने की जरूरत नहीं पड़ी क्योंकि एल हॉस्पिटल रूल से वन बाई वन आ गया। पता वैल्यू कितनी आ गई। अच्छा आप ये मत करो कि वो एच एच कैंसिल कर देना, नहीं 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 नहीं, जीरो पुट करना है, लिमिट कर रहे हो आप, एच टेंड्स टू जीरो है, जीरो बाई जीरो फॉर्म, फिर डिफ्रेंशिएट किए तो वन बाई वन तो वन आ गया। इसका मतलब ये है कि एफ डैश जीरो प्लस की वैल्यू वन आ गई। This one is the right hand derivative is the one. पूरी बातें समझेंगे कि मेरे पास थॉट क्या क्या होता है। तो पता है राइट हैंड डेरिवेटिव आपके पास जो आ गया वन आ गया। अच्छा अब अगर मैं बोलूँ कि ठीक है सर राइट हैंड डेरिवेटिव तो आप ला लिया, चलो आप लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव की बात करते हैं कि left hand derivative, left hand derivative f dash zero minus क्या होगा सर, लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव है तो एफ ऑफ जीरो होगा, ए की जगह जीरो, और f of a minus h तो zero minus h divide by h, और limit h tends to zero था, limit h tends to zero तो था ही, ठीक है। चलो f dash zero minus limit h tends to zero, क्या है पहला वाला एफ जीरो मतलब mod zero minus zero minus h mod के अंदर डिवाइड बाई एच, क्या बचा limit h tends to zero बचा, मॉड जीरो कितना होता है जीरो, जीरो माइनस एच। अच्छा मॉड ऑफ माइनस एच क्या होगा, एच ही होगा, क्योंकि मॉड ऑफ माइनस एच तो एच ही होगा ना, मॉड वैल्यू है तो एच ही होगा, बाहर माइनस लगा है तो रहेगा, डिवाइड बाई एच। अब h tends to zero put करोगे तो जीरो बाई जीरो फॉर्म आ जाएगा, जीरो बाई जीरो फॉर्म। ऐसा नहीं है कि आप इसी को काट दे रहे हो, तो फिर जब मैं डिफ्रेंशिएट करूंगा तो minus one by one, answer is minus one आ रहा है आपके पास, एफ डैश जीरो माइनस की value, f dash zero minus की वैल्यू, और एफ डैश जीरो प्लस की वैल्यू कितनी थी, प्लस वन थी। तो अगर मैं बोलूं कि सर मॉड एक्स के बारे में बात चल रही थी अपनी, ये एक फंक्शन था f of x equal to mod x, क्या है आपके पास सर राइट हैंड डेरिवेटिव इस फंक्शन के लिए एफ डैश जीरो प्लस कितना आया सर, वन आया था सर, बिल्कुल। लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव कितना आया था, left hand derivative f dash zero minus sir minus one आया था। तो सर ये तो right hand derivative is not equal to left hand derivative, बिल्कुल। तो function is not differentiable, this function is not differentiable. तो एफ ऑफ एक्स मतलब equal to mod x is not differentiable, is not differentiable at x equal to zero. तो x equal to zero पर डिफरेंशिएबल नहीं, ये तो हो गया maths, this the pure mathematical form, this the pure mathematical form, this the left hand derivative, right hand derivative, the pure mathematical form, देख सकते हो। This the basic style, basic form पता होना चाहिए कैसे लिखते हैं, इसलिए लिखने का स्टाइल बड़े ध्यान से आप देखें जैसे मैं लिख रहा हूं। तो ये आपके पास हो गया बेसिक थॉट, ये बेसिक मैथमेटिकल थॉट, ये बेसिक आपके पास, ये बेसिक थॉट हो गया।
द बेसिक थॉट, ये the basic thought, f of x equal to mod x की वैल्यू ये, और हम फाइंड आउट भी कर लिए कि भाई this function is not differentiable. अच्छा, इसमें कुछ पता नहीं चल रहा, सिर्फ मैथ्स हो रहा है, कुछ कुछ कंसेप्ट नहीं पता चल रहा, maths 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 maths, nothing else, mod x की बात चल रही थी। अच्छा, अब अगर मैं फंक्शन की बात कर रहा हूँ कि सर अभी मेरा डिस्कशन चल रहा है, अभी मेरा यही चलता रहेगा, f of x equal to कितना है, मॉड एक्स है। अब मैं बोल रहा हूँ मैथमेटिकल थॉट अगर सोचते हैं, ये तो आपके पास बेसिक थॉट था, सिंपल डेफिनेशन वो सब यूज कर लिए हम लोग। गुड मैथमेटिकल थॉट सोचते हैं, अगर मैं बोलूँ कि sir mathematical thought, mathematical thought, ये मैथमेटिकल थॉट। अच्छा, क्यों मैथमेटिकल थॉट की बात कर रहे हैं? इसलिए थॉट की बात कर रहे हैं कि क्या आपको पता है कि मॉड एक्स का डेफिनेशन आपको पता है? यस सर। क्या होता है मॉड एक्स का डेफिनेशन? सर एक्स होता है sir for x greater than equal to zero, और माइनस एक्स होता है sir x less than zero, ये होता है sir. This the definition of mod x, this the definition of mod x sir. Yes, the mathematical thought की बात कर रहा हूँ। ये एफ ऑफ एक्स फंक्शन है और इसका डिफरेंशिएशन हम कर रहे हैं, तो अभी हम कर नहीं रहे, मतलब फंक्शन को डिफाइन कर दिए। और आपको पता है कि एक्स की वैल्यू पॉजिटिव वैल्यू पुट करोगे पॉजिटिव आएगा, एक्स की नेगेटिव वैल्यू पुट करोगे एक्स में तो नेगेटिव, और पहले से माइनस है तो ओवरऑल प्लस, तो मॉड एक्स में कोई भी वैल्यू नेगेटिव होती नहीं है। ओके ओके ओके, अब मैं बोल रहा हूँ इंटरेस्टिंग बात क्या है, इंटरेस्टिंग बात है यार कि इसका डिफरेंशिएशन अगर मैं कर रहा हूँ तो क्या होगा, d by d x mod x या एफ डैश एक्स, क्या हुआ आपके पास एफ डैश एक्स, डिफ्रेंशिएट कर दो, एक्स का आपके पास डिफ्रेंशिएशन कितना हो गया, वन हो गया ये, और माइनस वन का कितना हो गया, माइनस वन हो गया। अब आपके पास x greater than equal to zero लिखा था और x लेस देन जीरो लिखा था, दिस वन, ये ऐसा लिख दिया हम लोग एफ डैश एक्स। अब आपके पास जब भी आप इसको डिफ्रेंशिएट करोगे तो पता है ऐसा मैं लिखा, हर जगह आपके पास दिखा मिलेगा कि वन हुआ और x ग्रेटर देन जीरो और माइनस वन हुआ और x लेस देन जीरो, और लोग इक्वल टू चीजें हटा देते हैं, मतलब ये इसका बेटर वर्जन हुआ, दिस द बेटर वर्जन। कोई बोलेगा सर जो लिखा था वही तो लिख दिए, मैं बोल रहा हूँ इसका बेटर वर्जन हुआ। मैथ्स कितना अच्छा आता आपको, ये तो बड़ा इंपॉर्टेंट होता है, द बेटर वर्जन। अभी तो मैं स्टार्ट किया हूँ ये, इसलिए तो बोल रहा हूँ कि ये वाला टॉपिक इतने लोगों को आता नहीं है कि सर वो इक्वल टू कैसे गायब हो गया, सर आप बेटर वर्जन बोल रहे हैं, मैं तो सर डिफरेंशिएट करूंगा वहां एक्स का तो वन आएगा, लिमिट क्यों ये, ये जो रेंज है चेंज चेंज होगा। यही तो बात है कि कितना मैथ्स आपको आता है, यही तो सीखने जा रहे हो आप, यही तो आप सीखने जा रहे हो, और क्या है। अब देखिएगा स्टोरी बड़ी मजेदार होगी। मैं बोल रहा हूं कि एफ डैश एक्स की वैल्यू ये है, अगर मैं जीरो प्लस की बात कर रहा हूं तो क्या हो रहा है, जीरो प्लस की बात सर एफ डैश एक्स तो डिफरेंशिएशन कर लिए, फंक्शन मैथमेटिकल डिफाइन कर दिए और डिफरेंशिएट कर दिए। अब बताओ एक्स ग्रेटर देन जीरो है तो जीरो प्लस पे वैल्यू क्या होगी? अच्छा यहाँ पे sir f dash zero plus पे वैल्यू क्या होगी, यहां से निकलेगा सर वन, सर बिल्कुल सही, एक्स ग्रेटर देन जीरो से निकलेगा। और एफ डैश जीरो माइनस क्या होगा सर, सेकंड वाले से निकलेगा माइनस वन, तो क्या ये बराबर है यार? नहीं sir, f dash zero plus is not equal to f dash zero minus, तो फंक्शन डिफरेंशिएबल नहीं हुआ ना।
इसका मतलब है कि f of x is not differentiable, f of x is not differentiable. Sir ये तो कितना आसान लग रहा है। हाँ मतलब अब हर चीज इतना आसान होता नहीं है। अभी आपको मॉड एक्स के बारे में पता था तो आप डिफरेंशिएट मार दिए, अभी तक आपको इसका आंसर नहीं पता कि इक्वल टू कहाँ चला गया। बात करेंगे अभी, है ना। अभी आपके पास एक डाउट है कि सर वो इक्वल टू को हटा दिए, सर बेटर वर्जन भी बोल दिया आप, तो ये समझ नहीं आया बेटर वर्जन का क्या मतलब है, इक्वल टू हटाने से बेटर वर्जन हो जाता है क्या? नहीं, ऐसा नहीं है। अच्छा ये पता चल गया कि डिफरेंशिएबल नहीं है। सर आप इसको लगा भी देते तो भी कोई प्रॉब्लम होती क्या सर? अगर सपोज करो आप ये नहीं बोलते, हमको पता भी नहीं चलता और ये लिख देते और आप बोलते कि बताओ राइट हैंड डेरिवेटिव कितना होगा, क्योंकि डिफरेंशिएट तो कर ही चुके हो, तो वन आता और left hand derivative minus one आता, तो भी तो सर आता सर, फिर भी आप इक्वल टू के पीछे पड़े हो। हाँ ठीक है, देखेंगे। अब मैं बोल रहा हूँ मैथमेटिकल थॉट था, डिफरेंशिएबल नहीं है भाई, एक्स इक्वल टू जीरो पे, this function is not differentiable. Yes, अब देखिएगा ध्यान से कि जब मैं f of x mod x की बात करता हूँ, चल रहा है अभी अपना डिस्कशन, जब मैं f of x mod x की बात करता हूँ कि sir f of x equal to mod x, ये अगर मैं बोलूं कि सर ग्राफिकल थॉट अगर मैं लूं तो, ग्राफिकल थॉट लूं तो, ग्राफिकल थॉट लूं अगर मैं, अच्छा ग्राफिकल थॉट लेना चाहते हो, हाँ अगर मैं ग्राफिकल थॉट लूं तो क्या होगा? आप अगर ग्राफिकल थॉट लोगे तो पता क्या होगा, मॉड एक्स जो होता है आपके पास, ये एक्स ग्रेटर देन जीरो पे एक्स है, इसका मतलब ये हुआ कि वैल्यू आपके पास ये हो गई दिस वन, और फिर एक्स लेस देन जीरो पे ये हो गया this one, x equal to zero, ये पॉइंट, ये ये कहाँ से बना? ये वही से बना, कहाँ से? जो मैथमेटिकल डेफिनेशन था, x for x greater than equal to zero, slope कितना है वन सर, और minus x, x less than zero, ये slope is plus one, y equal to m x है, स्लोप इज प्लस वन, और y equal to minus m x है, this slope is minus one, this one, ये बन गया इसका फिगर। अच्छा सर ये माइनस एक्स है तो सर ये ऊपर क्यों बना? एक्स की नेगेटिव वैल्यू जब मैं पुट करूंगा, एक्स की नेगेटिव वैल्यू, और इस माइनस एक्स में तो पॉजिटिव वैल्यू आती जाएगी, तो value is positive, slope is negative, minus m, हम बोलते हैं ना y equal to m x plus c लिख देते, तो आपके पास एक स्ट्रेट लाइन है जिसका स्लोप एक का प्लस वन है, क्योंकि इसके सामने वन है, इसके सामने माइनस वन है, इसका स्लोप वन, इसका slope minus one. The graphical representation, the graphical representation mod x की फिगर की, द वी शेप्ड. आपको पता है ये फंक्शन क्या है सर? पता है सर, इवन फंक्शन है सर, इवन फंक्शन है, it is symmetrical about the y axis, yes सही बात, it is symmetrical about the y axis, बिल्कुल सही बात। देखो जरा ध्यान से, yes sir, okay, it the even function symmetrical about the y axis. अब बात में क्या क्या बोल रहा हूं वो देखने बड़े इंटरेस्टिंग है कि सर अगर मैं इस मॉड एक्स के बारे में बात करूं कि एक मॉड एक्स कंटिन्यूअस फंक्शन, अभी मैं डिफरेंसेस में आऊंगा, मॉड एक्स के बारे में बात करूं तो क्या ये फंक्शन आपके पास कंटिन्यूअस फंक्शन है? This function is always continuous. Sir क्या एक्स इक्वल टू जीरो पे फंक्शन कंटिन्यूअस है? अगर मेरे को कंटिन्यूअस चेक करना है तो मैं क्या बोलता हूँ, मेरे को अगर चेक करना है जीरो पे कंटिन्यूअस है कि नहीं, तो zero minus equal to zero plus equal to f of zero, ये लिखते हैं हम लोग, दिस वन, ये।
आपको पता है इस जगह पर देख रहे हैं आपके पास सभी वैल्यू सेम है। ये देखो आपके पास पूरा का पूरा पेन को, आपको पेन को उठाने की जरूरत भी नहीं है, ऐसा खींचे और ऐसा आ गया, क्या पेन को उठाने की जरूरत पड़ी? तो जीरो के जस्ट पहले भी जीरो है, जीरो के बाद भी जीरो है और जीरो पे भी जीरो है। इसका मतलब इन सबकी वैल्यू जीरो है और this value is the finite, this function is continuous. ये हम पढ़ चुके सब, this function is continuous, is the continuous. तो जो मॉड एक्स होता है वो कंटिन्यूअस फंक्शन है for all value of x including x equal to zero, even x equal to zero पे भी। अगर मैं बोल दूं कि मेरे को x equal to one two पे देखना है, टेन पे देखना है, तो, तो डिफरेंस वो तो हो गई कंटिन्यूअस तो हो गई। एक स्ट्रेट लाइन है जिस जगह पे आप देख रहे हैं इसी को तो पॉलिनोमियल बोलते हैं, right hand polynomial, left hand polynomial, x और माइनस एक्स is the polynomial ना। तो दिस फंक्शन आर कंटिन्यूअस. आपको देखना था एक्स इक्वल टू जीरो पे कंटिन्यूअस है कि नहीं, तो है भाई, जीरो के जस्ट पहले भी जीरो है, जीरो के बाद भी जीरो है और जीरो पे जीरो है, तो दिस फंक्शन इज कंटिन्यूअस. ठीक है, कोई इशू नहीं कंटिन्यूअस का। मैं बोल रहा हूँ पेन उठाने की जरूरत नहीं पड़ी, तो कंटिन्यूअस को जानना इज नॉट टफ. ठीक है, अब मैं बोल रहा हूं कि ये मेरे पास एक ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन एक फिगर के बारे में मेरे को आइडिया है, मेरे को पता चल रहा है कि ये फिगर आया और ये चेंज हुआ, ये आया आपके पास, इसका स्लोप कितना था, लेफ्ट साइड से जब देख रहे हो तो स्लोप कितना है सर माइनस वन, और राइट साइड से देख रहे हो तो स्लोप कितना है प्लस वन। जब आप बोलते हो ना कि मेरे को ये चाहिए, क्या बोलते हो, जब बोलते हो कि मेरे को ना इस जगह पे चाहिए, जीरो के जस्ट पहले चाहिए ये वैल्यू और जीरो के जस्ट बाद चाहिए, ठीक है, ये वैल्यू ये, तो जीरो के जस्ट पहले में जब आप बात करते हो कि जीरो के जस्ट पहले में फंक्शन की वैल्यू कितना है जीरो, जीरो के जस्ट बाद में फंक्शन की वैल्यू कितना है जीरो, वहां कोई इशू नहीं है। लेकिन जब आप ये टर्मोलॉजी यूज करना चालू करते हो, कौन सा, कि इसके डेरिवेटिव की वैल्यू कितना है, कितना आका स्लोप कितने का आ रहा है माइनस वन का, तो जीरो के जस्ट पहले का स्लोप कितना है, तो अगर मैं बोलूं कि एफ डैश जीरो माइनस कितना है, ये माइनस वन है, फ्रॉम फिगर, फिगर से दिख रहा है आपको कि माइनस वन का स्लोप आ रहा था, तो सर जीरो के पहले तो सर यही स्लोप था ना, अच्छा जीरो के बाद कितना स्लोप है, वन का जा रहा है सर, ये भी फ्रॉम द फिगर है, इसका मतलब फिगर से मेरे को स्लोप दिख रहा है, फिगर से मेरे को स्लोप दिख रहा है, फिगर से मेरे को स्लोप दिख रहा है, ये देखो ध्यान से, इसका मतलब वैल्यू बराबर नहीं है। इसका मतलब ये हुआ कि ये यूनिक टेंजेंट यहाँ हो नहीं सकता एक्स इक्वल टू जीरो पे। अगर मैं जीरो के जस्ट पहले देखूंगा तो ये टेंजेंट यहाँ पे आएगा ऐसा और यहाँ पे ऐसा जाएगा, इस जगह पे स्लोप एब्रप्टली चेंज हो रहा है। इसका मतलब सर स्लोप एब्रप्टली चेंज होगा तो फंक्शन डिफरेंशिएबल नहीं होगा क्या? देखते जाओ स्टोरी चालू हुई, क्या रहा, पहले का स्लोप माइनस वन है, इसका स्लोप प्लस वन है, आप देख सकते हो। जब आप बोल रहे थे कि टेंजेंट यूनिक टेंजेंट होना चाहिए, तो यूनिक टेंजेंट का मतलब ये हुआ कि इस पॉइंट के पहले और बाद पे स्लोप की वैल्यू सेम होना चाहिए, तभी तो यूनिक टेंजेंट होगा। अब सोचो कि ये दोनों नियरेस्ट पॉइंट है, एक स्लोप डाउनवर्ड आ रहा है और आप एक टेंजेंट खींचोगे तो ऐसा टेंजेंट खींचा जाएगा नीचे के साइड, और एक ऊपर जा रहा है तो टेंजेंट खींचोगे तो एक ऊपर के साइड जाएगा, तो दोनों टेंजेंट अलग अलग है। एक टेंजेंट ऊपर जा रहा है जिसका स्लोप वन भी बोल सकते हो आप, एक टेंजेंट नीचे जा रहा है, सीधे स्ट्रेट लाइन है, तो ये टेंजेंट ही हो गया एक्चुअली। तो एक पूरा का पूरा नीचे टेंजेंट है, ये स्ट्रेट लाइन ही है। अच्छा, कोई कर्व वाला फिगर रहता है तो आप बोलते हो कि टेंजेंट बनाना है सर, एकदम स्ट्रेट लाइन बनाना है सर, ये तो स्ट्रेट लाइन ही है, तो टेंजेंट ही मान लो। This this the right hand tangent, this the left hand tangent. इसका स्लोप कितना है इस टेंजेंट, इसका वन सर, इसका कितना माइनस वन। तो x इक्वल टू जीरो के पहले माइनस वन और प्लस वन, तो यूनिक टेंजेंट नहीं हुआ ये, is not unique tangent, एक प्लस वन एक minus one, not unique tangent. धीरे धीरे और भी पॉइंट पे आएँगे। अच्छा, इसका मतलब this function is not differentiable sir, बिल्कुल this function is not differentiable, continuous है भाई x इक्वल टू जीरो पे, but this function is not differentiable. किस पे? x इक्वल टू जीरो पे। याद रखिएगा, इसका मतलब ये हुआ कि अगर मैं से कोई पूछ रहा है तो एफ डैश जीरो प्लस, क्या f dash zero plus is not equal to f dash zero minus, this function is not differentiable at x equal to zero. अच्छा, कोई मैं से बोल दे कि सर किसी को परेशान करना है कई, अच्छा ये देखने के बाद लोग जब पढ़ के जाते हैं एग्जाम में तो उनको पता रहता है कि this function is not differentiable. कोई अगर उनको बोल दे कि भाई साहब सपोज करो यहाँ पे आपके पास फोर है, x इक्वल टू फोर, अगर मैं से कोई बोल दे कि यार ये फंक्शन के बारे में मॉड एक्स है और x इक्वल टू फोर पे बताओ क्या होगा, यार फोर पे जो भी वैल्यू होगी तो ये एक्स है ना, तो फोर पे भी फोर होगा, तभी तो स्लोप वन है। इसका मतलब फोर पे कितना होगा सर फोर। क्यों यार कैसे पता चला सर, स्लोप अगर वन है तो फोर पे फोर ही तो होगा ना। तो पता है अब एफ फोर प्लस क्या होगा, F four plus sir four के जस्ट बाद अगर मैं बात करूं, फोर के जस्ट बाद तो स्लोप तो आपके पास कितना है, ये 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 इसकी वैल्यू फोर थी, फोर के बाद आपके पास अगर मैं बोलूं कि मैं अगर डिफरेंशिएट कर, ये तो फंक्शन है आपके पास, आप ध्यान देखिएगा, इतना देखा आपके पास। अब जब मैं डिफरेंशिएबिलिटी की बात करता हूं तो आप जब फोर के जस्ट बात करोगे तो भी स्लोप तो वन ही आ रहा है, इसका मतलब है कि फोर के पहले और फोर के बाद में स्लोप की वैल्यू वन ही होगी ये, और एफ ऑफ फोर माइनस की वैल्यू भी वन होगी ये, क्योंकि इस पूरे लाइन का स्लोप कोई भी पॉजिटिव वैल्यू पुट कर दो, इस लाइन का स्लोप सेम है, तो इसका मतलब ये वन होगा। इसका मतलब है कि फोर प्लस और फोर माइनस पे वैल्यू सेम होगी। अच्छा, कई लोग लग रहा होगा सर फोर लिखना था, अच्छा डेरिवेटिव की बात कर रहा हूँ, derivative f four plus f dash four minus is equal to one, तो this function is differentiable at x equal to four, मतलब this function is differentiable for all positive value of x, this function is differentiable for all negative value of x, but x equal to zero पे this function is not differentiable, क्योंकि इस जगह पे स्लोप अलग अलग है। X इक्वल टू जीरो के बाद स्लोप सिर्फ ऑलवेज वन, कोई भी वैल्यू पुट करो function is differentiable. X less than zero पे this function is differentiable, क्योंकि इसका स्लोप जो होगा आपके पास वो इज ऑलवेज माइनस वन। अच्छा, इसको और अच्छे से दिखाता हूं। अभी आपको लग रहा होगा सर फोर पे, अरे फंक्शन की वैल्यू फोर पे फोर है, हम डेरिवेटिव की वैल्यू लिख रहे हैं, हम किसकी वैल्यू लिख रहे हैं, डेरिवेटिव की। अगर अच्छा एक और इंटरेस्टिंग बात, जब आप बोलते हो कि फंक्शन आपके पास ऐसा है, ठीक है, इतना प-, मतलब कंफ्यूज नहीं होना कि मैं इतनी सारी बातें कर रहा हूं, तो f of x equal to mod x है, ठीक है, क्या मतलब था इसका सर, मॉड एक्स सर ये पता था सर, सर वो अभी तक वो बताया नहीं सर जीरो क्यों लिखे थे, ठीक है बताएँगे बताएँगे। एक्स ग्रेटर देन जीरो, दुनिया के हर बुक में यही लिखा हुआ है, definition of mod x, x less than zero, this one, ये ये दिख रहा है आपके पास? यस सर। अगर मैं बोल दूं कि एफ ऑफ एक्स की वैल्यू है, अगर मैं बोल दूं कि एफ डैश एक्स बनाओ, आप डिफ्रेंशिएट कर लो, तो क्या आपके पास ये वन होगा? मैं बोला था कि एक्स ग्रेटर देन जीरो लिखेंगे, देखते हैं, और ये माइनस वन होगा और एक्स लेस देन जीरो लिखेंगे। पता है ये एफ डैश एक्स, ये f of x mod x का फिगर है, this the mod x figure, this the figure mod x. मैं बोल रहा हूँ अगर मेरे को इसके डेरिवेटिव का फिगर बनाना है, मतलब sir d by d x derivative of mod x का फिगर, हाँ भाई डेरिवेटिव ऑफ मॉड एक्स का फिगर, पता आपके पास ये फिगर क्या था सर? ये तो एक वो गया सर स्ट्रेट लाइन, हाँ इसका स्लोप कितना था? प्लस वन, इसका स्लोप माइनस वन, यही था ना आपके पास। ये पता आपके पास कितना आया? ये वन आया सर एक्स ग्रेटर देन जीरो पे, ये वन आया, ये तो वन, और ये कितना आया? माइनस वन आया। पता है एक्स ग्रेटर देन जीरो पे वन आ रहा है, ये वन, और एक्स लेस देन जीरो पे is minus one. X equal to zero पे this function is not continuous, this function is discontinuous. X equal to zero पे this function is discontinuous, इसी को सिग्नम फंक्शन बोलते हैं, इसी को सिग्नम फंक्शन बोलते हैं। याद होगा अगर आपको मैं पढ़ाया हूं तो। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब है कि derivative of mod x is the signum function. हाँ भाई आप में से पढ़ रहे हो, याद रखना, is the signum function. This function is discontinuous function, this function is discontinuous at x equal to zero. X equal to zero पे फंक्शन डिसकंटिन्यूअस है। इसका मतलब है कि अगर कोई डेरिवेटिव किसी पॉइंट पे डिसकंटिन्यूअस है तो f dash x is discontinuous function. अगर मैं बोलूं कि कोई मेरे से पूछ रहा है कि यार एफ डैश एक्स कंटिन्यूअस है कि डिसकंटिन्यूअस है, तो मैं बोलूंगा f dash x at x equal to zero is discontinuous. अगर कोई डेरिवेटिव किसी पॉइंट पे डिसकंटिन्यूअस है, इसका मतलब है कि differentiation is not possible at that point. X equal to zero पे वो फंक्शन आपके पास जो है उसका ये डेरिवेटिव का फिगर है, डेरिवेटिव जो है डिसकंटिन्यूअस फंक्शन है। और अगर कोई फंक्शन डिसकंटिन्यूअस है उस पॉइंट पे, derivative of function is not function discontinuous, derivative of function is discontinuous है, इसका मतलब है differentiation is not possible at x equal to zero. अच्छा, अब हम क्यों नहीं लिखे, आप एक चीज ध्यान से देखें, क्या ध्यान से देखें कि जब मेरे को कंटिन्यूअस की बात करना होता है तो मैं क्या-क्या बात करता हूं। जब मेरे को कंटिन्यूअस की बात करना होता है, जब मेरे को कंटिन्यूअस की बात करना होता है तो मैं क्या-क्या बात करता हूँ। जब मेरे को कंटिन्यूटी, कंटिन्यूअस की बात करना होता है किसी कंटिन्यूटी की, कि फंक्शन कंटिन्यूअस है कि नहीं, तो मैं क्या-क्या बात करता हूँ। Left hand continuous f zero minus, right hand continuous, और वो फंक्शन उस जगह पे कितना है। ये तीन बातें करते हैं हम लोग, और तीनों पे आपके पास बराबर होना चाहिए और फाइनाइट होना चाहिए, the condition for the continuity. लेकिन जब हम डेरिवेटिव की बात करते हैं तो हम क्या बोलते हैं, हमको left hand derivative equal to right hand derivative, बस ये बराबर होना चाहिए और फाइनाइट होना चाहिए। हम फंक्शन की बात नहीं करते, मतलब हम डेरिवेटिव के फंक्शन की बात नहीं करते कि उस जगह पे कितनी वैल्यू है।
हम सिर्फ इन दो की बात करते हैं, दोनों बराबर होना चाहिए और फाइनाइट होना चाहिए, तो फिर फंक्शन डिफरेंशिएबल होगा। इसका मतलब है कि जब मैं इसको डिफरेंशिएट कर रहा था तो x ग्रेटर देन जीरो पे वन आ रहा है और x लेस देन जीरो पे माइनस वन आ रहा है। और जब मेरे को पता है कि फंक्शन कंटिन्यूअस नहीं है, अच्छा अगर मैं ये लिखा हूं तो ये बेटर वर्जन है, सोचो अगर मैं ग्रेटर इक्वल टू जीरो लिख देता तो ये गलत होता। क्यों गलत होता? क्योंकि x इक्वल टू जीरो पे वन भी दिखता, जबकि x इक्वल टू जीरो पे डिसकंटिन्यूअस फंक्शन है, x इक्वल टू जीरो पे फंक्शन डिसकंटिन्यूअस है, x इक्वल टू जीरो पे फंक्शन डिसकंटिन्यूअस है, इसलिए ये बेटर वर्जन नहीं होता। This is the better version. अगर मैं एफ डैश एक्स लिख देता, इसलिए आप लिमिट को कॉपी नहीं कर सकते। जैसे वन लिख देता और बोलते कि सर लिमिट तो कॉपी करेंगे ना सर, x ग्रेटर देन जीरो पे और माइनस वन हो रहा है और x लेस देन जीरो पे। अच्छा, इससे डिफरेंशिएबल नहीं है तो नहीं आता, वो तो सही है, लेकिन ये बेटर वर्जन नहीं होता, is not better version, this one is the better version. ये लिखते तो x इक्वल टू जीरो पे भी वन दिख रहा है, जबकि ये फंक्शन डिसकंटिन्यूअस है x इक्वल टू जीरो पे। अच्छा, सिग्नम फंक्शन को कभी-कभी लोग ऐसे भी अच्छे से बनाते हैं, जैसे मैं सिग्नम फंक्शन बनाया अभी आपको, सिग्नम फंक्शन बोल दिया, कोई दूसरे ब्रांच वाला सोच सकता है कि सिग्नम फंक्शन क्या होता है, लेकिन मैं सबको पढ़ा चुका हूं। तो derivative of mod x is very very important, जिसको आप सिग्नम फंक्शन बोल रहे हैं। तो दुनिया में सिग्नम फंक्शन जब लोग बनाते हैं तो दो तरीके से बनाते हैं, एक ऐसा बना देते हैं दिस वन, और ये ऐसा बना देते हैं। सबको दिख रहा है कि डिसकंटिन्यूअस है, सभी लोग डिसकंटिन्यूअस बोलते हैं, ऐसा कोई नहीं है कि जो नहीं बोलता। x ग्रेटर देन जीरो पे वन है और x लेस देन जीरो पे माइनस वन है। This function is discontinuous. कौन सा function? Derivative of this function, signum x is the discontinuous at x equal to zero. अच्छा, कुछ लोग इस फिगर को कैसे ड्रॉ करते हैं? कुछ लोग इस फिगर को ऐसे ड्रॉ करते हैं, d by d x mod x, बार बार लिख रहा हूं ये। कुछ लोग ऐसे सर ऐसे वो बना देते हैं ये, और फिर बनाते हैं इस साइड। इसका तो वो बताना चाहते हैं कि देखो x इक्वल टू जीरो पे वैल्यू कुछ नहीं है, ऐसा बनाते हैं, दो सर्कल बना दिए, बबल बना दिए, फिर बोलते हैं देखो x ग्रेटर देन जीरो पे वैल्यू वन है और x लेस देन जीरो पे वैल्यू माइनस वन है, और x इक्वल टू जीरो पे फंक्शन डिफाइंड नहीं है, x इक्वल टू जीरो पे फंक्शन डिफाइंड नहीं है। Both are correct, no issue, but बहुत सारे लोग मैथ्स जब पढ़ाते हैं लोग मैथ्स में ऐसे बना देते हैं, both are correct, it's okay. X equal to zero पे फंक्शन डिसकंटिन्यूअस है, x इक्वल टू जीरो पे फंक्शन क्या है? ये डिसकंटिन्यूअस है। तो अगर कोई फंक्शन बार बार बोल रहा है डेरिवेटिव ऑफ दैट फंक्शन, तो जो डेरिवेटिव है वो डिसकंटिन्यूअस फंक्शन है। इसका मतलब है कि f dash x is discontinuous at x equal to zero, f dash x. इसका मतलब अगर f dash x discontinuous at x equal to zero, conclusion ये हो गया कि f of x is not differentiable at x equal to zero. इसका मतलब ही आने वाला है। इसलिए graphical thought is very important कि ग्राफिकली आप कैसे देख रहे हो, कैसे सोच रहे हो। Graphical thought is very very important.
तो आपके पास जो फंक्शन था वो कंटिन्यूअस भी था, कंटिन्यूअस था वो फंक्शन, बट वो फंक्शन डिफरेंशिएबल नहीं था x इक्वल टू जीरो पे। बाकी हर जगह पे डिफरेंशिएबल है। अब सोचो मेरे को बोला जाए कि यार ये x इक्वल टू जीरो है, अब बताओ x इक्वल टू फोर पे, x इक्वल टू टू पे, ये तो हर जगह वैल्यू वन ही आएगी। अब सोचो ये डेरिवेटिव है, है ना, डेरिवेटिव है ना, ये, ये एफ डैश एक्स का फिगर है। थोड़ी देर पहले हो सकता है कुछ लोग सोच रहे होंगे कि सर एफ डैश एक्स में मेरे को डाउट आ गया था। किसमें डाउट आ गया था सर? जब आप लिख रहे थे ना f dash x, f dash four plus one लिख रहे थे तो मेरे को लग रहा था सर वन लिख दे रहे यार आप। हाँ ये देखो ये एफ डैश एक्स का फिगर है। बताओ यहाँ पे वन है, यहाँ पे टू है, यहाँ पे थ्री है, यहाँ पे फोर है, कुछ भी लिखो यार, ये one two three four five. अगर मैं बोलूँ कि फोर के अराउंड में बताओ एफ डैश एक्स का फिगर है, एफ डैश फोर प्लस पे बताओ कितना होगा। अरे फोर के बाद तो वन ही होगा is always. अच्छा फोर के जस्ट पहले बताओ, अरे फोर के जस्ट पहले भी तो वन ही होगा। तो this function is differentiable at x equal to four, yes, क्योंकि इसका डेरिवेटिव कंटिन्यूअस है। तो आपको बिना सोचे समझे डिफरेंशिएबल नहीं है नहीं बोलना है। अच्छा इसका मतलब ये हुआ कि मॉड एक्स जो होता है वो कंटिन्यूअस होता है, यस, उसका डेरिवेटिव भी कंटिन्यूअस होता है एक्सेप्ट x इक्वल टू जीरो। इसलिए आप बोलते हैं कि डिफरेंशिएबल नहीं है सिर्फ x इक्वल टू जीरो। इसलिए एग्जाम में सिर्फ x इक्वल टू जीरो पे फोकस करते हैं क्योंकि बाकी जगह तो डिफरेंशिएबल है। इसलिए जब हम बात करते हैं कि डिफरेंशिएबल है कि नहीं, तो बाकी सब जगह डिफरेंशिएबल है। क्यों? क्योंकि x ग्रेटर देन जीरो के बाद ये जो फंक्शन बनाया हो यार, ये तो x ग्रेटर देन जीरो के बाद कोई भी वैल्यू पे बोलो, वन बोलो, टू बोलो, थ्री बोलो, फाइव बोलो, माइनस वन बोलो, माइनस टू बोलो, माइनस थ्री बोलो, इज डिफरेंशिएबल, क्योंकि वैल्यू तो सेम ही रहने वाली है। But x equal to zero पे फंक्शन क्या नहीं है, डिफरेंशिएबल नहीं है। Okay, this one, this the graphical thought. तो आपको किसके बारे में क्या पता है? अगर आपको किसी फिगर के बारे में पता है, फिर मैं आपको टेंजेंट बताने की कोशिश कर रहा था कि ये यूनिक टेंजेंट नहीं है, इस जगह पे ये यूनिक टेंजेंट नहीं है, नॉट यूनिक टेंजेंट। अच्छा, हम कभी-कभी समझ नहीं पाते कुछ चीजों को कि यार क्या बोलने का मतलब होता है, ज्योमेट्रिकल मीनिंग नहीं समझ पाते हम। इस जगह पे यूनिक टेंजेंट नहीं है, we are not getting unique tangent. यहाँ पे ये माइनस वन से प्लस वन हो रहा है, तो अगर मैं बोलूँ कि ये जो टेंजेंट लाइन है ये एम्प्टी लिख देता हूँ मैं, ये स्लोप है, टेंजेंट लाइन का स्लोप कितना है, माइनस वन, ये लिख देता हूं कि ये टेंजेंट है आपके पास ये, तो there are to tangent, zero के पहले अलग टेंजेंट है, ये टेंजेंट, ये स्ट्रेट लाइन का टेंजेंट, इसका स्लोप माइनस वन, इसका slope plus one, not unique tangent, not unique tangent at x equal to zero. X equal to zero के अराउंड में यूनिक टेंजेंट है ही नहीं। ओके, ये हो गया ग्राफिकल। ये था मैथमेटिकल थॉट कि यार भैया मेरे पास मॉड एक्स के बारे में है, मैं डिफरेंशिएट किया, बेटर वर्जन लिखा था। X इक्वल टू जीरो हम क्यों नहीं लिखते, क्योंकि x इक्वल टू जीरो पे डिफरेंशिएबल है ही नहीं। जब आपको पता है कि x इक्वल टू जीरो पे जो डेरिवेटिव ऑफ फंक्शन है वो कंटिन्यूअस है ही नहीं, तो फिर लिखने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि इक्वल तो वैसे भी नहीं है।
इक्वल टू वैसे भी नहीं है। और हमको तो वैसे भी जब मेरे को डेरिवेटिव की बात करना होता है तो मैं उस फंक्शन की बात ही नहीं कर रहा हूं, मैं तो बात कर रहा हूं कि राइट हैंड डेरिवेटिव और लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव में वैल्यू क्या है। इसलिए बिना सोचे समझे आपको इक्वल टू नहीं लगाना है। तो सर कभी भी नहीं लगाना है कि नहीं नहीं भाई लगेगा, जब कंटिन्यूअस फंक्शन होगा, डेरिवेटिव जो डेरिवेटिव है अगर वो कंटिन्यूअस फंक्शन है तो लगाएंगे, कोई इशू भी नहीं होगा। सब बात करेंगे ना, सब बात करेंगे, धीरे धीरे सब बातें करते जाएंगे। अच्छा, तो ग्राफिकल अप्रोच हो गया, मैथमेटिकल अप्रोच था, और ये आपके पास बेसिक थॉट था कि यार this one. तो ऐसा नहीं हो सकता कि मैं आपको कुछ बता दूं और कुछ बातें आपको ना पता हो, मैं कुछ बता दूं और कुछ बातें आपको पता ही ना हो बिल्कुल भी, ऐसा नहीं हो सकता, फिर मजा नहीं आएगा पढ़ने का, सोचने का, देखने का। इतना अच्छा आपको समझ आना चाहिए। ऐसा नहीं हो सकता कि आपको यूनिक टेंजेंट का मतलब नहीं पता, आपको ग्राफिकल थॉट नहीं पता, आपको डिफरेंशिएशन का जो फंक्शन बन गया उसके बारे में नहीं पता, ऐसा नहीं हो सकता और ऐसा हम होने भी नहीं देंगे। अब f of x equal to x square का मॉड है, ठीक है। जब मैं एक्स स्क्वायर का मॉड बोल रहा हूं, f of x equal to x square का मॉड है, ठीक है। अब सोचिए, जब मैं बोलता हूं कि एक्स स्क्वायर का मॉड है, बेसिक थॉट क्या हुआ? अब थोड़ा स्पीड बढ़ा सकते हैं, हाँ सर स्पीड तो बढ़ा सकते हैं। बेसिक थॉट क्या हुआ? बेसिक मैथमेटिकल थॉट या सिंपली बेसिक थॉट। अच्छा, कई बार ये बेसिक थॉट इसलिए भी काम आ जाता है कि एक ऐसा फंक्शन है जिसके बारे में आप कुछ नहीं जानते हो, उस समय तो बहुत काम आ जाएगा। तो बेसिक थॉट ये है कि सर मैं तो बोल रहा हूँ कि sir f of zero plus निकालने जाते हैं सर, मतलब राइट हैंड डेरिवेटिव, हाँ बिल्कुल, और sir limit h tends to zero, हाँ, और f of a plus h sir, तो जीरो प्लस एच, ए की जगह जीरो है, और minus f of a, f of zero divide by h, ये हो गया आपके पास। और अगर मैं सॉल्व करने जा रहा हूं आपके पास तो ये हो गया limit h tends to zero, limit h tends to zero, f a plus zero plus h हो गया तो मॉड के अंदर जीरो प्लस एच का होल स्क्वायर, ये माइनस एफ ऑफ जीरो तो जीरो का स्क्वायर और मॉड के अंदर है, और डिवाइड बाई कितना है एच। ध्यान से अगर देखा जाए क्या आ गया एफ ऑफ जीरो प्लस की value, limit h tends to zero था, limit h tends to zero था और एच का स्क्वायर है तो सिंपली एच का स्क्वायर बाहर निकाल लो, माइनस जीरो था तो जीरो हो गया और डिवाइड बाई एच हो गया, तो एच स्क्वायर बाई एच है, जीरो पुट करेंगे तो जीरो बाई जीरो फॉर्म आ जाएगा। जब मैं इसको सॉल्व करूंगा जीरो बाई जीरो फॉर्म को तो पता है डिफरेंशिएट करूंगा तो कितना होगा, limit h tends to zero है और एच स्क्वायर का डिफरेंशिएशन कितना होगा टू एच और एच का कितना होगा वन, तो एक्चुअली टू एच आ गया। जब h tends to zero put करूंगा टू एच आ गया ऑन the answer, और एच टेंड्स टू जीरो तो two into zero, answer is zero. पता है right hand derivative is zero आ गया आपके पास। Okay, is the good mathematical form, yes sir. अब अगर मैं बोल रहा हूं कि एफ ऑफ जीरो माइनस कर लेता हूं, that means the left hand derivative, बिल्कुल sir, limit h tends to zero जी। अब एफ ऑफ ए तो f of zero minus f of a minus h तो zero minus h divide by h, limit h tends to zero, limit h tends to zero ये, और ये आपके पास आ गया एफ ऑफ जीरो तो zero minus zero minus h का होल स्क्वायर फिर मॉड डिवाइड बाई एच, इतना था आपके पास। अगर मैं बोलूँ कि f of zero minus derivative, ये एक चीज गलत लिखा, डेरिवेटिव नहीं लगाया मैं, डेरिवेटिव नहीं लगाया, डेरिवेटिव लगाया, जल्दबाजी में डेरिवेटिव ये डैश लिखना जरूरी है। F dash zero minus limit h tends to zero, क्या हुआ, पहला टर्म आ गया जीरो, दूसरा टर्म आ गया माइनस एच का स्क्वायर करेंगे तो एच स्क्वायर और मॉड है तो एच स्क्वायर, बाहर माइनस है तो माइनस एच स्क्वायर आ गया। माइनस कैसे आ सकता है सर, मॉड है। अरे मॉड माइनस नहीं है, मॉड के बाहर माइनस था इसलिए माइनस लिखा, वो तो प्लस ही h square divide by h है। फिर से जीरो बाई जीरो फॉर्म आ गया, फिर से जीरो बाई जीरो फॉर्म आ गया, और एल हॉस्पिटल रूल लगा है जीरो बाई जीरो फॉर्म के बाद, तो माइनस एच स्क्वायर कितना हो गया, माइनस टू एच हो गया, और ये कितना हो गया, वन हो गया, तो माइनस टू और एच की वैल्यू जीरो, तो आंसर विल बी जीरो। इसका मतलब क्या हो गया सर, ये तो बराबर आ रहा है, बिल्कुल बराबर आ रहा है, एफ डैश जीरो प्लस और एफ डैश जीरो माइनस के लिए बराबर आ रहा है। इसका मतलब ये हो गया कि sir f dash zero plus equal to f dash, f dash zero minus, और ये वैल्यू जीरो है, फाइनाइट आ रहा है, यस सर फाइनाइट है, zero is, zero is finite value, बराबर है फाइनाइट वैल्यू है। This function is differentiable, this f of x is differentiable at x equal to zero, this is the basic thought. तो मैं नहीं चाहता कि कोई ये लिख ही ना पा रहा हो, दो बार तीन बार लिखने के बाद चीजें आसान हो जाती है। This function is differentiable at x equal to zero, yes sir, this function is differentiable at x equal to zero. अच्छा, अगर मेरे पास मैथमेटिकल थॉट अगर ये है, तो अगर मेरे पास ये बेसिक थॉट हो गया, अगर मैं मैथमेटिकल थॉट लिखता तो कैसे लिखता, F of x equal to क्या था, f of x equal to sir x square का मॉड। अगर मैं बोल देता कि मेरे को ऐसा लिखना है, मतलब मैथमेटिकल थॉट लिखना है, मैथमेटिकल थॉट लिखना है, मैथमेटिकल थॉट अगर मेरे को लिखना है तो मैं लिख सकता हूँ कि एफ ऑफ एक्स जो मॉड एक्स की वैल्यू है, एक्स का स्क्वायर, तो एक्स का स्क्वायर आ गया for x greater than zero, फिर माइनस लिखोगे तो माइनस एक्स का स्क्वायर होगा, स्क्वायर है ना एक्चुअली, तो माइनस एक्स का square, x less than zero. ध्यान से देखा जाए तो क्या आ रहा आपके पास फंक्शन की वैल्यू एक्स स्क्वायर आ गया x greater than equal to zero पे, और माइनस एक्स का स्क्वायर भी एक्स स्क्वायर आ गया। अच्छा, ये भी ध्यान देना है कि कुछ मिस्टेक ना हो जाए आपसे। कैसे, सपोज करो आप ये माइनस लगा देते, मतलब अगर मैं बोल देता कि सर मेरे को तो ये लग रहा है एक्स स्क्वायर फॉर, लग कुछ को कुछ भी सकता है ना सर, मेरे को तो सर ये लग रहा है सही, ये सही लग रहा है सर, पता नहीं सर आप दोनों को सेम कैसे लिख दे रहे हैं, मेरे को तो ये सही लग रहा है। अब सोचो मॉड के अंदर एक्स स्क्वायर है, पहले तो एक्स की कोई भी वैल्यू पुट करो, एक्स स्क्वायर वैसे भी पॉजिटिव होता है और मॉड लगा है, is always positive, always positive ना, हाँ सर।
ऑलवेज पॉजिटिव, इसमें तो कोई इशू नहीं है, नहीं सर। अब सोचो आप ये लिखे हो, अब बताओ सर मैं नेगेटिव पुट करूँगा तो सर पॉजिटिव हो जाएगा ना। अरे भैया एक्स नेगेटिव पुट करोगे तो एक्स स्क्वायर पॉजिटिव ही होगा। एक्स के लिए माइनस टू पुट कर दो, माइनस टू का स्क्वायर कितना हो गया फोर, फिर बाहर माइनस है, माइनस फोर बोल रहे हो x equal to minus two पे आप, जबकि यहाँ वैल्यू कोई नेगेटिव हो नहीं सकती, तो this one is the wrong, this one is the correct. Okay sir, हाँ तो मैथमेटिकल थॉट एक्स स्क्वायर था, ये भी एक्स स्क्वायर है, x greater than equal to zero और एक्स लेस देन जीरो दोनों पे ही, इसलिए मैंने ये लिखा दिस वन, चेक दिस। अब अगर ऐसा है तो मैं बोल रहा हूँ कि एफ ऑफ एक्स ये है, तो क्यों ना मैं बात करूँ कि सर फिर तो मैं एफ डैश एक्स लिख लेता हूँ। हाँ डिफ्रेंशिएट करते हैं ना अपन, क्या आया एक्स स्क्वायर का सर टू एक्स आया सर, टू एक्स आया, फिर sir x greater than equal to zero, yes, और एक्स स्क्वायर का फिर से टू एक्स आया सर, ये भी टू एक्स आया, एक्स लेस देन जीरो। अब ध्यान से देखो एफ डैश एक्स है आपके पास, ये एफ डैश एक्स है, ये डेरिवेटिव है, मेरे को जीरो पर फाइंड आउट करना। बताओ एफ डैश जीरो प्लस की वैल्यू क्या होगी? दिस फंक्शन इज कंटिन्यूअस, पता आपके पास कैसे? एफ डैश, ये फंक्शन की value f dash zero plus पे वैल्यू कितनी है, एफ डैश जीरो प्लस पे वैल्यू कितनी है सर, यहाँ से निकाल लेंगे सर, टू इंटू जीरो तो जीरो है sir. F dash zero minus पे वैल्यू कितनी है, ये डेरिवेटिव ऑफ फंक्शन है सर, ये sir two into zero sir, तो जीरो आ गया। इवन ये फंक्शन कंटिन्यूअस है क्योंकि right hand right hand limit और लेफ्ट हैंड लिमिट किसकी आपके पास, इस फंक्शन की जो डेरिवेटिव है वो आपके पास, इसका मतलब derivative of this function is continuous. अब यहाँ पे आप इक्वल टू जीरो यहाँ लिखो यहाँ लिखो सब सही है, मतलब दोनों जगह लिखोगे अजीब लगेगा, तो यहाँ पे आप इक्वल टू रख सकते हो क्योंकि डेरिवेटिव डिफरेंशिएशन के बाद भी दिस फंक्शन इज कंटिन्यूअस। तो f dash x, hello, f dash x is also continuous, is also continuous, f dash x is also continuous. और जब f dash x also continuous है तो इक्वल टू तो लिखना ही चाहिए। क्यों? क्योंकि अब आप एफ डैश जीरो की वैल्यू भी कहीं से भी निकाल सकते हो। सर अगर मैं यहां लिख देता तो इसकी जगह तो भी सही होता, कुछ गलत नहीं होता है। तो एक्स की वैल्यू जीरो कहीं से भी पुट कर लो, ये देखो टू इंटू जीरो, ये देखो, इसका मतलब है कि जो फंक्शन डेरिवेटिव है वो भी कंटिन्यूअस है। अच्छा अब बात ये बचती है कि एक फंक्शन जो है, सोचो कोई डेरिवेटिव ऑफ फंक्शन कंटिन्यूअस है तो कंटिन्यूअस में तो तीन चीज बराबर होना चाहिए, और, और डिफरेंशिएशन वैलिड कब होगा, जब दो ही चीज बराबर होगी, राइट हैंड डेरिवेटिव और लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव। तो दिस फंक्शन इज डिफरेंशिएबल है, बिल्कुल है सर, डिफरेंशिएबल है सर। डेरिवेटिव की वैल्यू जीरो आ रही है sir, x equal to zero plus पे और जीरो माइनस पे, ये देखो सिंपल दिख गया आपके पास, टू एक्स और टू एक्स ही आ रहा है। अच्छा अभी आप सोचते थे कि सर मैं माइनस टू एक्स लिख देता तो भी क्या गलत हो जाता, हाँ ये बात भी है, क्या बोल देते सर कि मैं माइनस टू एक्स लिख देता तो भी क्या ही हो जाता सर, तो भी, तो भी क्या हो जाता, अगर ये, ये एक्स स्क्वायर था यहाँ लिख देता आपके पास तो भी sir x equal to zero पे तो सर आ ही जाता ना सर सेम। अरे भाई आंसर आना थोड़ी इंपॉर्टेंट है, आंसर आना थोड़ी इंपॉर्टेंट है। ये फंक्शन की वैल्यू सोच के रखो ना कि एक्स की वैल्यू कुछ भी पुट करो, यहाँ पे पॉजिटिव पुट करो पॉजिटिव आएगा, यहाँ पे नेगेटिव पुट करो तो आपके पास ये नेगेटिव का स्क्वायर करोगे पॉजिटिव फिर माइनस, तो इसका मतलब है कि नेगेटिव वैल्यू ऑफ एक्स के लिए बोल रहा है नेगेटिव है। या हम, हम क्या बोल रहे हैं, हर वैल्यू के लिए पॉजिटिव, और ये वैल्यू तो हमेशा पॉजिटिव होता है, this one is the correct, okay सही है।
अब देखना कि मेरे को पूछा गया था कि डिफरेंशिएबल है कि नहीं, तो भाई मैं फंक्शन लिखा और डिफरेंशिएट ही मार दिया, और फिर डिफरेंशिएट करने के बाद देखा कि यार x equal to zero plus और जीरो माइनस पे कितना आ रहा, तो बोले फंक्शन डिफरेंशिएबल है। This derivative is also continuous. अच्छा, कभी-कभी ना वो क्वेश्चन बहुत घुमाते हैं, मतलब कभी-कभी ना वो कंटिन्यूअस फंक्शन का नहीं पूछते, डेरिवेटिव कंटिन्यूअस है कि नहीं वो पूछते, इसलिए मेरी बातें बहुत ध्यान से सुनना जरूरी है। क्या बोलते हो लोग, ऐसा नहीं कि फंक्शन सिर्फ कंटिन्यूअस पूछते, कभी-कभी तो डेरिवेटिव कंटिन्यूअस है कि नहीं ये बात करते, और कभी-कभी तो डेरिवेटिव डिफरेंशिएबल है कि नहीं ये बात करते, आराम से, ठीक है। देखना एफ डैश एक्स ये है, अगर मैं बोलूं कि एफ डैश एक्स की वैल्यू ये है, हम्म, एफ डैश एक्स की वैल्यू ये है, क्या है एफ डैश एक्स की value? Sir f dash x की वैल्यू आ रहा था क्या सर, टू एक्स और x greater than equal to zero और टू एक्स सर और एक्स लेस देन जीरो, ये, ये एफ डैश एक्स था। अगर मैं डबल डेरिवेटिव निकालूं तो मतलब डिफरेंशिएशन ऑफ फर्स्ट डेरिवेटिव, तो ये सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव हो गया, क्या आएगा सर, ये टू आएगा sir, x greater than equal to zero पे, और ये भी टू आ रहा है sir, x less than zero, ये देखो। और इसमें भी अगर ध्यान से देखा जाए तो इज ऑलवेज टू, इसका मतलब है कि एफ डबल डैश की value two plus, f double dash की वैल्यू जीरो प्लस पे, एफ डबल डैश की वैल्यू जीरो प्लस पे, एफ डबल डैश की वैल्यू जीरो माइनस पे, और इवन एफ डबल डैश की वैल्यू जीरो पे भी इज ऑलवेज टू। अगर ये वैल्यू टू और ये माइनस टू होता तब तो चीजें चेंज हो जाती है। इसका मतलब है कि second order derivative is also continuous, second order derivative is also continuous है, f double dash x is continuous, तो ये भी कंटिन्यूअस है, ऑल्सो कंटिन्यूअस। और सोचो अगर डेरिवेटिव अगर कंटिन्यूअस है, double derivative is the continuous है, डेरिवेटिव तो कंटिन्यूअस था ही थोड़ी देर पहले, डबल डेरिवेटिव इज कंटिन्यूअस है, तो फिर तो आपके पास फर्स्ट डेरिवेटिव का डिफरेंशिएबल भी पॉसिबल है, बिल्कुल पॉसिबल है, बोल तो रहे दोनों बराबर होगा करके, टू के बराबर, इसका तब इसका डिफरेंशिएशन पॉसिबल है, बिल्कुल पॉसिबल है। Right hand derivative equal to left hand derivative equal to two आई रहे, देखो ध्यान से। तो हमको आइडिया रहना चाहिए कि किसी डेरिवेटिव को कंटिन्यूअस बोल रहा है, इसका मतलब इसमें कितनी सारी बातें हो गई। This function is continuous, yes, इसका डेरिवेटिव कंटिन्यूअस है, यस, इसका second order derivative is continuous है, मॉड ऑफ एक्स स्क्वायर का। मतलब मैं बोल रहा हूं कि ये फंक्शन कंटिन्यूअस है, इसका डेरिवेटिव कंटिन्यूअस है, इसका सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव कंटिन्यूअस है। This function is differentiable, yes, this function is differentiable. Sir derivative of differentiable, yes, derivative of differentiable because second order derivative भी कंटिन्यूअस है। तो सर मेरे को एक चीज बताइए, कोई फंक्शन अगर किसी जगह पे, कोई फंक्शन अगर कंटिन्यूअस है, कोई फंक्शन अगर कंटिन्यूअस है तो क्या वो डिफरेंशिएबल होगा? नहीं, मैं ऐसा नहीं बोला। किसी का डेरिवेटिव कंटिन्यूअस है तो वो फंक्शन डिफरेंशिएबल होगा, मैं ये बोल रहा हूँ, क्योंकि डेरिवेटिव अगर कंटिन्यूअस हो गया किसी पॉइंट पे तो सोचो उस पर तीन, तीनों वैल्यू सेम होगी। और अब आप बोल रहे हो कि फंक्शन डिफरेंशिएबल है कि नहीं, तो दो ही तो वैल्यू बराबर चाहिए, राइट और लेफ्ट वाली वैल्यू, तो फंक्शन डिफरेंशिएबल। बट ऐसा नहीं होना चाहिए कि सर कंटिन्यूअस है तो डिफरेंशिएबल होगा, no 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 no, derivative continuous है तो फिर फंक्शन डिफरेंशिएबल है, ये बोल रहा हूं मैं, ठीक है। ये आपके पास हुआ, इतना हम देख रहे होंगे।
ये पूरा मैथमेटिक्स अप्रोच था आपके पास, मॉड की प्रॉपर्टी यूज किया। अगर मैं बोल देता कि मॉड एक्स स्क्वायर था आपके पास, ये दिस वन, ये f of x equal to, अगर मैं बोल दूं कि एफ ऑफ एक्स की वैल्यू क्या है तो बोलिए सर एक्स स्क्वायर का मॉड है। और अगर मैं बोल दूं कि, अ, मैं अगर, अ, ऐसा करूं तो क्या ग्राफिकल थॉट लूं तो, अच्छा ग्राफिकल थॉट थोड़ी देर पहले भी लिए थे आप, हाँ ग्राफिकल थॉट, ये ग्राफिकल थॉट। जब मैं ग्राफिकल थॉट की बात करता हूं तो पता है एक्स स्क्वायर का जो फिगर होता है ये पैरा, ये पैराबोला है, the parabola f of x. Even f of x में एक्स स्क्वायर का फिगर और फिर इसमें x square is always positive, mod लगाने से कुछ नहीं होता। एक्स स्क्वायर का फिगर और एक्स स्क्वायर सेम ही फिगर होगा, मॉड लगाने से कुछ नहीं होता। इसका मतलब ये हुआ कि this one is the parabola, ये this one is the parabola. ये देखो ध्यान से, f of x, x square नहीं, और जब ये एक्स स्क्वायर है for all values of x, for all values of x, मतलब ये मॉड के अंदर है, उसके बाद भी डेफिनेशन चेंज नहीं होगी, बिकॉज एक्स स्क्वायर और मॉड एक्स स्क्वायर सेम होता है। इवन मैं बोल दूं कि मॉड एक्स का स्क्वायर भी वही होगा, मतलब एक्स स्क्वायर का मॉड या मॉड एक्स का स्क्वायर दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है, और इवन एक्स स्क्वायर में भी कोई डिफरेंस नहीं है। मतलब कितनी मजेदार बात है कि कोई फंक्शन एक्स स्क्वायर लिखा है या मॉड एक्स का स्क्वायर लिखा है या एक्स स्क्वायर का मॉड लिखा हो, all three functions are same, सिर्फ लिखने का स्टाइल अलग अलग है, तीनों का फिगर यही है। अब सोचो is x square always, the always x square the even function, the symmetrical about the y axis, the even function. तो सोचो इसको अगर मैं जब डिफरेंशिएट करता हूं, सोचो डिफरेंशिएट करूंगा तो क्या होगा, एफ डैश एक्स। सोचो इसको डिफरेंशिएट करूंगा एक्स स्क्वायर को, क्या आएगा इसका डिफरेंशिएशन सर, एक्स स्क्वायर का टू एक्स, टू एक्स का फिगर क्या होगा सर, स्ट्रेट लाइन सर, तो ऑलवेज स्ट्रेट लाइन। ये स्लोप कितना इज ऑलवेज टू सर, ये भी टू, ये माइनस टू सर, नहीं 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 फर्स्ट कोऑर्डिनेट, ये पूरे एक लाइन का एक ही स्लोप होता है, टू, तो स्लोप इज टू। इसलिए तो डेरिवेटिव की वैल्यू, इसलिए, इसलिए तो मैं बोला डेरिवेटिव इज कंटिन्यूअस, एक स्ट्रेट लाइन तो कंटिन्यूअस ही होता है, हर पॉइंट पे इसकी वैल्यू टू है, हर पॉइंट पे इसके स्लोप की वैल्यू टू है। तो f dash x equal to two x. अब सोचो कि अगर मैं इसका डबल डेरिवेटिव निकालता तो क्या होता। अच्छा, इसका अगर आप डबल डेरिवेटिव निकालोगे तो क्या होगा, एफ डबल डैश एक्स कितना होगा सर, इज ऑलवेज टू। तो ऑलवेज टू बोल रहे हो आप, तो इसका मतलब क्या हो गया, सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव का फिगर अगर बना रहे हो, सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव का फिगर बना रहे हो तो क्या बना figure sir, second order derivative का figure is always two sir, this is the continuous function. ये कंटिन्यूअस फंक्शन है, इसका मतलब है तीनों फंक्शन इज कंटिन्यूअस फंक्शन है, क्योंकि एक्स की कोई भी वैल्यू पुट करो, all values of x is the continuous function. ये फंक्शन का डिफरेंशिएबल पॉसिबल है? यस सर, दिस फंक्शन का डिफरेंशिएबल पॉसिबल है। क्यों? क्योंकि जब डिफरेंशिएट कर लिए आप तो द कंटिन्यूअस फंक्शन बन रहा है। और वैसे भी जीरो प्लस और जीरो माइनस पे वैल्यू आपकी एक ही तो स्लोप है यार, एक ही तो स्लोप।
ये इतना आपके पास दिख रहा है। अब देखो ध्यान से, तो मैं अगर बोलूं कि एफ डैश इस, इस फिगर से बोलूं कि इसका स्लोप टू है, तो एफ डैश जीरो प्लस की वैल्यू क्या होगी सर? एफ डैश या इस फिगर से एफ डैश जीरो प्लस की वैल्यू क्या होगी जीरो के जस्ट बाद? ये, ये डेरिवेटिव है यार, मतलब स्लोप सर टू सर, सही। एफ डैश जीरो माइनस की value sir two sir, always two sir slope sir. तो differentiation is possible at x equal to zero, बिल्कुल सही है। अच्छा, एक कंसेप्ट ये होता है कि जब आप मॉड एक्स की बात कर रहे थे सर, तो आप बोल रहे थे कि मॉड एक्स और मॉड एक्स स्क्वायर में एक, एक बात कर लेते हैं अपन। सर जब आप मॉड एक्स की बात कर रहे थे तो एक बहुत अच्छी बात किए थे आपकी सर, यूनिक टेंजेंट बोल रहे थे और आप बोल रहे थे कि ये मॉड एक्स का फिगर है और ये मॉड एक्स स्क्वायर का फिगर है। आप एक टर्मोलॉजी बोल रहे थे जब ज्योमेट्रिकल मीनिंग की बात कर रहे थे, ठीक है, बात कर लेते हैं। तो सर ये था सर और ये था सर, ये जीरो पे, this function is not differentiable. क्यों सर? इसका स्लोप माइनस वन था, हाँ, इसका स्लोप, इसका स्लोप सर प्लस वन था, ये सर टेंजेंट लाइन का स्लोप है सर ये, और इसलिए आप बोल रहे थे सर कि जीरो के पहले ये एफ डैश जीरो माइनस, इसका मतलब है यही sir M T sir for this the minus one, सही, और F dash zero plus zero के जस्ट बाद स्लोप इज प्लस वन, और ये सेम नहीं है सर, इसलिए this function is not differentiable at x equal to zero. या आप ये भी बोल सकते हो कि ये जो जब भी आपका स्लोप ना एब्रप्टली चेंज होता है, मतलब ये देखो आपके पास ये जो है इसको बोलते हैं शार्प कॉर्नर, शार्प कॉर्नर, ये आपके पास ये यूनिक टेंजेंट नहीं देगा कभी भी, ये यूनिक टेंजेंट नहीं देगा। एमटी की value minus one two plus one हो गया, जो स्लोप ऑफ टेंजेंट वो चेंज हो रहा है minus one two plus one. Sir ठीक है सर, ये बात तो आप कर दी, अब यहाँ पे बात कर दो। यहाँ पे देखो आपके पास एक वो बन रहा था, क्या बन रहा था ये, ठीक है, ठीक दिख रहा है, हाँ, थोड़ा सा ठीक कर लेते, ये इतना चलेगा, हाँ चलेगा इतना। अब बता आपके पास, आप बोलोगे कि सर जीरो के पहले, पता आपके पास ये जो यहाँ पे जो पॉइंट्स होता है ना आपके पास, ये this one this is flat, ये इसका मतलब है यहाँ पे जी, ये जीरो है, जीरो के जस्ट पहले पता आपके पास अगर मैं इसमें टेंजेंट खींचूंगा तो ये टेंजेंट आपके पास स्लोप आएगा। इसका मतलब ये एम टी की वैल्यू जो है ना, ये, ये जीरो है, इसमें भी एम टी की वैल्यू जीरो है, ये शार्प कॉर्नर नहीं है, this one is the not sharp corner. जैसे ये ना आपके पास ये स्ट्रेट लाइन था, ये स्ट्रेट लाइन था, ये, ये, ये आपके पास एक शार्प कॉर्नर था। जब शार्प कॉर्नर होता है आपके पास तब यूनिक टेंजेंट नहीं हो सकता। This one is the unique tangent, M T की वैल्यू जीरो है, ये यूनिक टेंजेंट है तो यूनिक टेंजेंट। अच्छा, इसलिए कभी-कभी लोग ये सब बातें कम करते हैं, उनको लगता है कि एक नॉर्मल स्टूडेंट डर जाएगा, उसको लगेगा सर ये सब मैं कहाँ देखूंगा सर, इतना थोड़ी मैं समझ पाऊंगा। ठीक है, मैं तो सभी को पढ़ा रहा हूँ जितने लोग पढ़ रहे हैं। तो यूनिक टेंजेंट यहाँ पे एग्जिस्ट करेगा। ये जो पैराबोला का फिगर होता है एक्स इक्वल टू जीरो के पहले, जस्ट पहले, पता है ये आपके पास पता है ऐसे फ्लैट रीजन से आता है, मतलब ये, और फिर ऐसे आपके पास फ्लैट जाता है। इसका मतलब है कि यहाँ दिख रहा है आपके पास ये, ये आपके पास है स्लोप जीरो ही है, ये, ये आपके पास शार्प नहीं है corner, not like that this one, वो उतनी जगह पे वो जीरो स्लोप ही है। इसलिए जब हम सॉल्व कर रहे थे इसके बारे में किसका स्लोप कितना था, किसका स्लोप कितना था, डेरिवेटिव का आपके पास स्लोप कितना था, तो एफ डैश एक्स के बारे में जब हम बात कर रहे थे तो इसका स्लोप देखो जीरो था, एफ डैश जीरो प्लस पे स्लोप जीरो, ये देखो मैथमेटिकली ये जीरो, ये वही है जो मैं अभी यूनिक टेंजेंट की बात कर रहा, दिस वैल्यू सेम, इसका मतलब क्या है, ये वैल्यू सेम है, इसका मतलब क्या है, ये दोनों वैल्यू सेम है ना, इसका मतलब क्या हुआ, इसी को यूनिक टेंजेंट बोलते हैं ना, इसी को तो यूनिक टेंजेंट बोलेंगे। तो graphical thought, mathematical thought, basic thought, सब कुछ क्लियर कट होना चाहिए आपका। तो ये दिस फंक्शन इज कंटिन्यूअस है, this function is differentiable, even इसका डेरिवेटिव जो है वो डिफरेंशिएबल है, इसके डेरिवेटिव जितने हैं वो सब के सब कंटिन्यूअस फंक्शन है, इज गुड थिंग, ओके, ठीक है। आई होप आपको इतना क्लियर हुआ होगा। जब मैं बोलता हूं कि मॉड एक्स स्क्वायर, इसका मतलब आपको समझ तो आ गया कि मैं क्या-क्या चाहता हूं, या सर समझ तो आ गया सर कि आप चाहते हैं कि एकदम क्लियर कट रहे और आप चाहते हो कि थॉट लिखने का स्टाइल और सब कुछ एकदम बेस्ट हो। जब मैं बोल रहा हूँ कि मेरे को राइट हैंड डेरिवेटिव की बात करना है, मतलब जीरो पे एफ डैश जीरो प्लस की बात करना है, तो limit h tends to zero f of a plus h, तो zero plus h minus f of a f of zero divide by h, limit h tends to zero, ये f of zero plus h, तो जीरो प्लस एच का क्यूब मॉड के अंदर माइनस जीरो का क्यूब मॉड के अंदर डिवाइड बाई एच, ठीक है, okay. F dash zero plus की value, एफ डैश जीरो प्लस की value limit h tends to zero, h का क्यूब, यस सर एच का cube minus zero divide by h sir. अब जीरो बाई जीरो फॉर्म आएगा, इधर जीरो बाई जीरो फॉर्म, तो limit h tends to zero, इधर zero by zero form, h cube का differentiation sir three h square, बिल्कुल सही, और एच का वन सर। अब एच की वैल्यू जीरो पुट करो सर, थ्री और एच में जीरो पुट किए sir, answer will be zero, ठीक है। अब ये हो गया right hand derivative. Left hand derivative क्या होगा सर, लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव लिख देते हैं, left hand derivative f dash zero minus, ये क्या हुआ, limit h tends to zero, limit h tends to zero, this one f of a, तो f of zero minus f of a minus h, zero minus h divide by h equal to limit h tends to zero. जब मैं जीरो की बात कर रहा हूं तो जीरो का क्यूब मॉड के अंदर माइनस जीरो माइनस एच, तो जीरो माइनस एच के क्यूब की बात कर रहा हूं बट मॉड के अंदर, और डिवाइड बाई एच। ध्यान से अगर आप देखोगे कि sir f dash zero minus की वैल्यू क्या है, तो limit h tends to zero है, हाँ, वो तो जीरो हो गया, माइनस और मॉड में माइनस एच का क्यूब हो गया तो माइनस एच क्यूब, मॉड है तो इसलिए एच क्यूब आ गया, लेकिन बाहर का माइनस तो रहेगा, divide by S sir. Zero put करोगे एल हॉस्पिटल रूल लगेगा, फिर limit h tends to zero put करोगे एल हॉस्पिटल रूल लगाने के बाद माइनस थ्री एच का स्क्वायर हो गया ये आपके पास ये, और डिवाइड बाई आपके पास एच। कितना आंसर आया sir? H H cancel out हो गया, मतलब डिफ्रेंशिएट किया ना तो एच का वन हो गया, तो ये वन, तो माइनस थ्री एच स्क्वायर आया और एच की जगह जीरो पुट किए तो सर आंसर ही जीरो, जैसे पहले जीरो था अभी भी जीरो है। ये देखो इसका मतलब क्या हुआ सर? इसका मतलब ये हुआ कि sir f of zero plus dash f dash zero minus is equal to zero is the finite value. इसका मतलब sir f of x mod x is differentiable at x equal to zero, x equal to zero पर डिफरेंशिएबल है सर एक्स क्यूब, ये दिस वन, ओके ठीक है। अब अगर मैं बोल लूँ कि मैथमेटिकल थॉट के अकॉर्डिंग अगर मैं बात करना चालू करूँ कि ठीक है सर मैथमेटिकल थॉट के अकॉर्डिंग बात करते हैं अपन, एफ ऑफ एक्स की वैल्यू, एफ ऑफ एक्स की वैल्यू कितना है, एक्स क्यूब है मॉड के अंदर, एफ ऑफ एक्स की वैल्यू कितना होगा sir, positive value of x cube for x greater than equal to zero और माइनस एक्स का cube for x less than zero. पहला is x cube x greater than zero, second is minus x cube x less than zero. This one is the f of x. ध्यान देखो एक्स की वैल्यू पॉजिटिव पुट करोगे पॉजिटिव आएगा, ऑलवेज पॉजिटिव, ऑलवेज पॉजिटिव, ठीक है। अब देखो एक्स लेस देन जीरो तो एक्स की नेगेटिव वैल्यू पुट करो, माइनस टू पुट करो, माइनस टू का क्यूब माइनस एट, बाहर माइनस है, माइनस एक्स की x cube is always positive और एक्स नेगेटिव, सही लिखा है एकदम। ये एफ ऑफ एक्स है सर। अब अगर एफ डैश एक्स करेंगे तो क्या होगा, एफ डैश एक्स करने से ये जो एक्स क्यूब है कितना आ जाएगा सर, थ्री एक्स स्क्वायर, बिल्कुल सही है, एक्स ग्रेटर देन जीरो और एक्स क्यूब में minus three x square, sir ये तो बराबर नहीं आ रहा, कैसे बराबर नहीं आ रहा, एक्स इक्वल टू जीरो पर तो जीरो ही आ रहा है सर, ये तो फंक्शन कंटिन्यूअस आ रहा है, थ्री एक्स स्क्वायर आ रहा है भाई, डिफरेंशिएट करो ना तो three x square minus three x square, अब एक्स जीरो पुट करोगे तो आंसर थ्री माइनस थ्री थोड़ी हो जाएगा, जीरो ही रहेगा, इसलिए ये अभी भी कंटिन्यूअस है, इसका डेरिवेटिव, इसका डेरिवेटिव कंटिन्यूअस है, आप x equal to zero put कर सकते हो किसी में भी, देयर इज नो इशू। ये एफ डैश एक्स आ गया, तो मैं बोल रहा हूं कि देखो f dash x is continuous function है, मतलब f dash zero plus equal to f dash zero minus equal to zero है, तो फंक्शन इज डिफरेंशिएबल है, ये फंक्शन डिफरेंशिएबल, बिल्कुल सही। अच्छा जब मैं कंटिन्यूटी की बात करता हूं तो f dash zero plus equal to f dash zero minus और equal to f of zero, The continuous. तो जो फंक्शन जिस जगह पे अगर आप बोल दिए कि एक डेरिवेटिव अगर कंटिन्यूअस है तो डिफरेंशिएबल तो होना ही है। डेरिवेटिव कंटिन्यूअस मतलब तीन वैल्यू का सेम होना, और आपको दो वैल्यू चाहिए बस, राइट और लेफ्ट। यहाँ तो फंक्शन भी डिफाइंड होता है, और ये सब वैल्यू कितनी है, जीरो। ये सब वैल्यू कितनी है, zero, is the finite value. तो दिस डेरिवेटिव इज कंटिन्यूअस, और दिस अगर डेरिवेटिव कंटिन्यूअस है तो डरने की बात ही नहीं, इसलिए इक्वल टू लगाने से कुछ भी नहीं होता है प्रॉब्लम, क्योंकि डेरिवेटिव कंटिन्यूअस। अगर डेरिवेटिव कंटिन्यूअस नहीं होता तो please don't do, equal to नहीं लगाना फिर। अच्छा, डिस्कशन चालू था मेरा, मैं बोला एफ डैश एक्स डिफरेंशिएट कर दिया, मैं एक बार डिफरेंशिएट कर दिया, ये एफ डैश एक्स की वैल्यू आ गई। ठीक है सर, क्या आ गया एफ डैश एक्स की वैल्यू, एफ डैश एक्स की वैल्यू कितनी आ गई sir, three x square, x greater than equal to zero, बिल्कुल, minus three x square sir, x less than zero, इतना ही था एफ डैश एक्स की वैल्यू। ठीक है सर, अगर मैं एफ डबल डैश एक्स करता तो सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव करता तो, अच्छा सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव करते तो कितना होता है, सिक्स एक्स होता, x greater than equal to zero. अब देखते इक्वल टू लिख सकते हैं कि नहीं, माइनस सिक्स एक्स होता, एक्स लेस देन जीरो, बताओ लिख सकते इक्वल टू, लिख सकते हैं सर। क्यों, ये जो एफ डबल डैश है ना सर, एफ डबल डैश ये जीरो प्लस पे, हाँ f double dash zero minus पे, even f double dash zero पे सर, सब जीरो है sir. The second order derivative is the continuous sir, second order derivative is continuous, second order derivative is continuous है सर। और अगर सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव अगर कंटिन्यूअस है, देखो तो सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव, इसका मतलब है कि अगर सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव कंटिन्यूअस है, इसका मतलब है कि सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव एग्जिस्ट करेगा। तो फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव मतलब ये डिफरेंशिएबल था, but differentiability of first order जो होगा वो भी डिफरेंशिएबल है। मतलब डिफरेंशिएबल हम किसी को बोलते हैं, इसका मतलब है फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव। डिफरेंशिएबिलिटी अगर हम बोले किसी फंक्शन का डिफरेंशिएबिलिटी विल एग्जिस्ट, इसका मतलब first derivative, first order derivative या first derivative will exist. Yes sir. अगर मैं बोल रहा हूं कि differentiability of first order exist, इसका मतलब है सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव एग्जिस्ट, क्योंकि सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव कंटिन्यूअस है। देखो जरा ध्यान से, यस सर, इतना समझ आना चाहिए आपको। सर सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव जो है आपको दिख रहा है सर डिफरेंशिएबल है, yes, because second order derivative continuous है। अच्छा, अगर मैं बोलूं कि मैं इसको अगर एफ ट्रिपल एक्स करता तो, एफ ट्रिपल डैश करता तो, एफ ट्रिपल डैश एक्स करता तो क्या होता sir, F triple dash x करते ना तो सिक्स एक्स सिक्स होता सर, और माइनस सिक्स ये पता है। अब ना, अब, अब मैं x ग्रेटर देन जीरो लिखूंगा, इक्वल टू नहीं लिखूंगा भाई साहब। क्यों पता है? क्योंकि फंक्शन डिफरेंस, ये फंक्शन जो है थर्ड ऑर्डर डेरिवेटिव, ये कंटिन्यूअस ही नहीं है। सिक्स और माइनस सिक्स, सोचो ना, f triple dash zero plus पे वैल्यू कितनी है सर, सिक्स है। F triple dash zero minus पे वैल्यू कितनी है, माइनस सिक्स है। तो this function is not continuous, discontinuous function है, ये डिसकंटिन्यूअस फंक्शन।
कौन सा, ये triple dash, third order derivative is discontinuous. और अगर फिर मेरे को एफ ट्रिपल डैश जीरो पे देखने की जरूरत भी नहीं है, क्यों, जब ये दोनों वैल्यू बराबर नहीं है तो मैं क्यों देखूँगा जीरो पे भी, इसलिए जीरो वाली वैल्यू हटा दिया क्योंकि वैल्यू बराबर नहीं है। अच्छा, अगर कोई फंक्शन जिस जगह पे अगर ये third order derivative is discontinuous function है, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब हुआ कि ये नॉट डिफरेंशिएबल है, नॉट डिफरेंशिएबल कौन, F triple dash x equal to zero पे third order derivative is not possible at x equal to zero, differentiable है ही नहीं थर्ड ऑर्डर पे। तो सेकंड ऑर्डर पे डिफरेंशिएबल था या थर्ड ऑर्डर डिफरेंशिएबल नहीं है, थर्ड ऑर्डर डिसकंटिन्यूअस भी है वैसे, दिस वन सिक्स और माइनस सिक्स, देखो जरा ध्यान से, इतना आपको दिखना चाहिए। तो आपके पास एफ ऑफ एक्स की वैल्यू ऐसी थी आपके पास, फिर एफ ऑफ एक्स की वैल्यू हम एक्स क्यूब की वैल्यू आपके पास बात की है, ठीक है, इतना हमको दिख गया, यस सर। अब ये था हमारे पास figure, f of x equal to क्या था सर, एक्स क्यूब सर, और उसका मॉड सर। अगर मेरे पास, बस फटाफट हम आगे बढ़ेंगे, अगर मेरे पास ग्राफिकल थॉट की बात होती कि ग्राफिकल थॉट क्या होता है, पता है एफ ऑफ एक्स का जो फिगर होता है, एफ ऑफ एक्स में अगर मैं बोलूं मॉड एक्स का अगर मैं फिगर ड्रॉ कर रहा हूं, मैं मॉड एक्स का नहीं करता, पहले एक्स क्यूब का करता हूं। पता है ऑड फंक्शन होता है, ये ऑड फंक्शन होता है, ये, और इधर का राइट पोर्शन अगर मैं कट कर देता तो और अच्छा होता। ये दिस वन ज़्यादा बेटर है, हाँ ज़्यादा बेटर है दिस वन। ये आपके पास एक्स क्यूब का फिगर होता है, this the x cube figure, is the odd function, positive value of x पे पॉजिटिव और नेगेटिव वैल्यू ऑफ एक्स पे नेगेटिव, दिस वन। ओके, अगर मैं इस फंक्शन की एक्स क्यूब का फंक्शन है, ऑड फंक्शन है, अगर मैं बोलूँ कि मेरे को बनाना है क्या मॉड का फिगर, तो मॉड जैसे ही करूँगा तो नेगेटिव वैल्यू और पॉजिटिव वैल्यू हो जाएगी, तो एक्स क्यूब का मॉड का फिगर बनाना है तब क्या बनेगा सर, पॉजिटिव वैल्यू तो वैसे ही बनेगा, मतलब सर पॉजिटिव वैल्यू तो ऐसे ही बनेगा, और ये जो नेगेटिव वैल्यू था आपके पास सर, ये आपके पास ऐसे बन जाएगा, दिस वन, ये और भी अच्छे से अगर आपको करना है तो दिस वन, ये ऐसा बन गया आपके पास, ये तो मॉड एक्स का फिगर। अब अगर ध्यान से देखोगे तो यूनिक टेंजेंट आपके पास एग्जिस्ट कर रहा है, ये slope is zero, is the empty, इसका टेंजेंट जीरो ही है। अच्छा, ये एक्स क्यूब है आपके पास, अगर सोचो कि अगर मैं बोलूं इसको मैं डिफ्रेंशिएट करता एक्स क्यूब को आपके पास, तो हम सॉल्व भी किए थे, क्या था आपके पास सॉल्व भी किए थे, एक थ्री एक्स स्क्वायर था, minus three x square, x की नेगेटिव वैल्यू पुट करोगे तो भी पॉजिटिव आ जाएगा। पता है पैराबोला बनेगा आपके पास। इसका मतलब है कि इसको डिफ्रेंशिएट करने के बाद भी वही आपके पास फिगर बनेगा। जैसे आपके पास ये था मॉड एक्स का फिगर था, इवन फंक्शन था, और फिर आपके पास ये थ्री एक्स स्क्वायर है आपके पास, एक्स की वैल्यू नेगेटिव वैल्यू पुट करें पॉजिटिव, तो ये माइनस पुट किए तो थ्री। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब है कि सर अगर मैं इसको डिफ्रेंशिएट करके अगर फिगर बना रहा हूँ, खूब ग्राफिकल मैं डिस्कस कर रहा हूँ, डरने की जरूरत नहीं है। आप, आपको डिपेंड करता है कि आपको क्या लगता है। जब मैं इसको डिफ्रेंशिएट कर रहा था आपके पास तो ठीक है, कोई इशू नहीं, जैसे पैराबोला का आपका फिगर होता है वैसा पैराबोला का फिगर बन जाता, और ये वाला जो पैराबोला था इसकी जगह ये वाला पैराबोला बन जाता, दिस वन, ये, ये डी बाई डी एक्स हो गया, is the d by d x mod x cube का मॉड, मतलब ये एफ डैश एक्स का फिगर बना हुआ है, तो फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव। ये भी आपके पास स्लोप टेंजेंट दिख रहा था, इसलिए फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव का भी ये एम टी आपके पास ये जीरो आ रहा है, ये एम टी की वैल्यू, इसका भी टेंजेंट, किसका डेरिवेटिव का भी टेंजेंट जीरो, इसका मतलब इसका भी डेरिवेटिव, इसका भी पॉसिबल है। अगर मैं आप डबल डैश एक्स करूं तो बताओ आपके पास कितना था, ये था सर सिक्स एक्स और माइनस सिक्स एक्स, ये, और एक्स ग्रेटर देन जीरो पे सिक्स एक्स था और माइनस सिक्स एक्स था। अब पता फिगर कैसे बनेगा? अच्छा ये ई वन है, ये भी ई वन है, ये ई वन है। जब आप ई वन को डिफ्रेंशिएट करते हैं तो ये ऑड बन जाता है, this one is the odd, E one का डिफ्रेंशिएशन ऑड होता है। इसको फिर से मैं डिफ्रेंशिएशन करूंगा तो फिर से ये ई वन बन जाएगा। अब क्या बनेगा पता आपके पास, फिर से डिफ्रेंशिएशन करूंगा तो एफ डबल डैश एक्स का फिगर क्या बनेगा पता आपके पास, एफ डबल डैश एक्स का ये क्या बनेगा, ये देखो आपके पास सिक्स और माइनस सिक्स, सिक्स और दिस वन माइनस सिक्स, ये। अब आपके पास इसका टेंजेंट नहीं होगा, ये एम टी की वैल्यू माइनस सिक्स है, इसकी वैल्यू इस the M T equal to minus six है ये, और ये एम टी की वैल्यू प्लस सिक्स। इसलिए जब ये यूनिक टेंजेंट नहीं बनाता है तो जैसे ही मैं इसको डिफ्रेंशिएट करता हूँ डिसकंटिन्यूअस दिखने लग जाता है। जो यूनिक टेंजेंट नहीं बनाता है उसको अगर आप डिफ्रेंशिएट कर दो, जो यूनिक टेंजेंट नहीं बनाता है, इसलिए third order derivative is not possible, मतलब डिफरेंशिएबल नहीं है। क्या होता है, जैसे मैं बनाता हूँ तो ये सिक्स बन जाएगा और ये माइनस सिक्स बन जाएगा। आपको लगता है कि ये बना देते हैं सर, ये देखो सिक्स बन गया और ये माइनस सिक्स हो गया, ये एक्स ग्रेटर देन जीरो पे और एक्स लेस देन जीरो पे, दिस वन, ये इतना सारा डिफरेंशिएबल कर दिया। अब यूनिक टेंजेंट नहीं है। कभी-कभी बोलने के लिए बोला जाता है कि सर इसमें यूनिक टेंजेंट अगर आपको बताना है तो, अच्छा अगर किसी को इसमें यूनिक टेंजेंट लिखने की जरूरत है तो पता आपके पास क्या होगा, यहाँ पे यूनिक टेंजेंट अगर लिख रहा हूँ तो क्या होगा, यहाँ पे ऐसा जा रहा है और यहाँ से जैसे ही मैं ऐसा गया, मतलब मैं यहाँ से आके ऐसा जा रहा हूँ तो पता है ये नीचे आएगा और इसका स्लोप होगा माइनस इन्फाइनाइट, वर्टिकल लाइन नीचे। यस, अगर मैं ऐसा जाके ऐसा जा रहा हूँ ऊपर तो ये एम टी की वैल्यू होगी प्लस इन्फाइनाइट, द प्लस इन्फाइनाइट। इसका मतलब है x इक्वल टू जीरो पे स्लोप इज इन्फाइनाइट है, उस साइड से आएंगे तो माइनस इन्फाइनाइट, इस साइड से आएंगे तो plus infinite, is not unique tangent. इसका मतलब minus infinite plus infinite is not unique tangent actually. तो इसके आगे की बात तो हम करते नहीं है, ठीक है। ये आपको क्लियर रहना चाहिए, इतनी बात है ग्राफिकली। तो जब हमसे कोई कुछ पूछ रहा है तो ग्राफिकली आप कितना जानते हो, क्या जानते हो। ये देखो इवन का डिफरेंशिएशन ऑड होता है, ऑड का डिफरेंशिएशन इवन होता है, फिर से इवन का डिफरेंशिएशन ऑड होता है। तो देखो ये आपके पास इवन था, फिर से डिफरेंशिएशन किया तो ऑड हो गया, प्रॉपर्टी इवन ऑड की प्रॉपर्टी, बट ठीक है, इट्स ओके। तो चलो ठीक है, आपको इतनी बातें तो क्लियर हो गई। अब आपको सपोज करो कि f of x equal to two x plus three है। पता है आपके पास जो शार्प कॉर्नर होता है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे शार्प कॉर्नर था क्या? नहीं, यहाँ पे देखो आपके फ्लैट टाइप का था, ये देखो फ्लैट टाइप का था। शार्प कॉर्नर जब होता है तभी स्लोप चेंज होता है आपके पास, ओके। अब अगर मैं बोल रहा हूँ कि ये टू एक्स प्लस थ्री है, टू एक्स प्लस थ्री के बारे में जब मैं बात करना चालू कर रहा हूँ तो अब मैं पूरे तरीके से कुछ भी पूरी बातें कर सकता हूँ कि अगर मेरे को किसी मॉड के बारे में कोई पूछ, पूछ रहा है तो आप इतना पढ़ चुके हैं, अब ऐसा तो नहीं है कि मैं फिर से x, h tends to zero करूंगा तो कर ही सकते हैं। मैं बोल रहा हूँ जब भी कोई आपसे मॉड के बारे में बात कर रहा है तो आपके पहले माइंड में क्या बातें आना चाहिए कि सर वी नो दैट या I know that mod x sir क्या होता है मॉड एक्स यार, ये सर मैं जानता हूँ सर, वो तो मैं बोल रहा हूँ ये आप जानते हो ना, अच्छी बात है। ये, ये सर ये मॉड एक्स का फिगर सर, ये मॉड एक्स का figure, the minus one slope, this is the plus one slope sir, ये, ये this the mod x figure. पता मॉड एक्स फिगर क्या है? एक्स इक्वल टू जीरो पे जब भी आप बना रहे हो तो ये जो है ये मॉड एक्स जो फिगर होता है ये यूनिक टेंजेंट नहीं होता। आपको पता है कि एम टी की वैल्यू माइनस वन से वन है, तो मॉड एक्स जो है इज डिसकंटिन्यूअस है at x equal to zero, clear, क्योंकि टेंजेंट चेंज हो रहा है आपके पास और ये शार्प कॉर्नर है, ये मॉड एक्स का फिगर है, एक्स इक्वल टू जीरो पे बना। अब टू एक्स प्लस थ्री आपके पास, mod two x plus three है। अब जो भी आपके पास फंक्शन दिया है, अब mod two x plus three है तो इसको जीरो पुट कर दो तो आपको पता चल जाएगा कि शार्प कॉर्नर कहाँ पे होगा। तो एक्स की वैल्यू कितना आने वाला पता है, माइनस थ्री बाई टू, ये इधर minus three by two, minus three by two के लिए अगर आप फिगर ड्रॉ कर रहे हो, minus two by minus three by two के लिए अगर आप फिगर ड्रॉ कर रहे हो, दिस वन देखना ध्यान से, ये किसका फिगर ड्रॉ कर रहे हैं पता है, टू एक्स प्लस थ्री का, mod two x plus three का। माइनस थ्री बाई टू कहाँ होगा सर, ये जीरो होगा, माइनस थ्री बाई टू यहाँ का ही होगा, yes minus three by two यहाँ का ही होगा, मान लेते हैं माइनस थ्री बाई टू ये मान लेते हैं। तो एक लाइन ये बना और एक लाइन ये बना, दिस वन, ये होगा माइनस थ्री बाई टू, ये वी शेप्ड बनेगा, ये जीरो पे जो बन रहा था वो ये इस पे बनेगा, ये माइनस थ्री बाई टू। पता है आपके पास अगर मैं बोलूं कि एम एक्स, अगर आप ध्यान से देखो टू एक्स प्लस थ्री है, अगर आप बोलो कि टू एक्स प्लस थ्री है, इसका ये तो पॉजिटिव स्लोप होगा, नेगेटिव स्लोप होगा, कितना होगा, इसका स्लोप कितना होना चाहिए सर, इसका स्लोप टू होना चाहिए, इसका स्लोप कितना होना चाहिए माइनस टू। सर कैसे पता कर लिया आप, अरे टू था, इसको देख के टू लिख लिए, तो माइनस टू कैसे लिखे, लिख लिए भाई।
अब क्या आपके पास कि माइनस थ्री बाई टू पे इसका मतलब है कि मैं बता सकता हूं कि this function two x mod of two x plus three, सुनना मेरी बात है, mod of two x plus three is discontinuous at x equal to minus three by two. जिस पे भी इसके पास शार्प कॉर्नर होता है, जिस भी पॉइंट पे शार्प कॉर्नर दिख रहा है आपके पास, दिस वन, ये, ये शार्प कॉर्नर, उस जगह पे वो डिसकंटिन्यूअस हो गई, चाहे कितना भी मैं सप्लाई कर लूँ, इस जगह पे ये शार्प कॉर्नर तो डिसकंटिन्यूअस होगा। अच्छा और भी बात है आपके पास। अच्छा मैं बोल रहा हूँ कि अगर मेरे को बताना होता है कि स्लोप कैसे लिख दी आपके पास और mod two x plus three के बारे में बात करना होता तो कुछ इशू नहीं है, थोड़ी सी बात तो आप कर ही सकते हैं। एफ ऑफ एक्स है सर, क्या है sir, mod two x plus three है, हाँ सर। अच्छा आपको लिखने का बहुत मन कर रहा है, यस सर, तो टू एक्स प्लस थ्री लिख दो, is greater than two x plus three greater than equal to zero, फिर माइनस लगा देते सर, माइनस लगा दो, two x plus three less than zero, ये लिखो, ठीक कर लो इसको आप। ये कितना है sir, two x plus three है, ये कितना है sir, x greater than sir minus three by two, चलो ठीक बात है। ये कितना है sir, minus two x minus three, ठीक है। ये कितना दिख रहा है sir, x less than minus three by two, चलो ठीक है। ये क्या है सर, एफ ऑफ एक्स है सर, ये, ये एफ ऑफ एक्स है, ये है ना f of x, yes sir. इसका स्लोप कितना है सर, टू, इंटरसेप्ट कितना है three, two x plus three का फिगर कैसे बनता है पता आपके पास, इसका स्लोप आपके पास टू है और इंटरसेप्ट कितना आपके पास, एक्स की वैल्यू आपके पास एम एक्स प्लस थ्री, तो थ्री पे इंटरसेप्ट करेगा, टू आपके पास और माइनस थ्री बाई टू के बाद बनाना है, माइनस थ्री बाई टू के बाद एक स्ट्रेट लाइन बनाना है जिसका स्लोप टू है और इंटरसेप्ट थ्री है। ये इसका मतलब पता है आपके पास इस वाले का फिगर कैसे बनता है, ये कि माइनस थ्री बाई टू के बाद बनाना है तो माइनस थ्री बाई टू के बाद ये लाइन बनेगी, ये माइनस थ्री बाई टू के बाद ये लाइन बनेगी, और एक्स इक्वल टू जीरो पे कितना आएगा सर, थ्री, तो ये थ्री है। अपने आप स्लोप देखो कितना बन गया सर, टू बन गया, three divide by three by two, तो स्लोप इज टू, अपने आप टू बन गया स्लोप, इंटरसेप्ट जैसे पुट किए तो ये बन गया। अब सोचो इसको बनाना है, ये क्या है sir, minus three by two के बाद बने, माइनस थ्री बाई टू के पहले बनेगा सर, स्लोप कितना है माइनस टू, इंटरसेप्ट कितना है सर माइनस थ्री। अब देखो आपके पास ये माइनस थ्री बाई टू के पहले बनेगा तो ये ऐसा बनेगा, और ये नीचे लाइन तो आपके पास बनेगी नहीं, तो ये इंटरसेप्ट ना यहाँ कट करेगा नीचे कहीं, जिसको आप हिडन बनाओगे, नीचे इंटरसेप्ट कट करेगा जिसकी वैल्यू कितनी होगी माइनस थ्री, ये माइनस थ्री पे कट करेगा, लेकिन ये सॉलिड लाइन नहीं होगी क्योंकि माइनस थ्री बाई टू के लेफ्ट में बनना चाहिए, ये स्ट्रेट लाइन बना, ये वाला लाइन बना। पता है इसका स्लोप कितना है, देखो minus two x, m x plus c होता है, इंटरसेप्ट यहाँ पे दिखने वाला नहीं है, वहां दिखने वाला था, यहाँ पे स्लोप कितना है माइनस टू, तो इस लाइन का स्लोप कितना है द माइनस टू। इसलिए जब हम इस फिगर को बना रहे थे तो ये बना दिए थे, देखो माइनस टू का slope minus three by two के पहले ये है, इसलिए इतना किसी को अच्छा आपको इतना आना जरूर चाहिए, बट इतना मैं बोल रहा हूं कि अगर आपको एक मॉड एक्स कोई भी लिखा उसके अंदर में, उसको उठाओ, जी-, जीरो पुट करो और एक्स की जो वैल्यू आएगी उस जगह पे एक साफ कॉर्नर बनाओ और खींच डालो, और जो वैल्यू आपके पास जो स्लोप होगा पॉजिटिव और नेगेटिव, दिस वन, और वो फंक्शन वहां पे डिसकंटिन्यूअस होगा। अच्छा, आपको अगर बताना भी है कि सर फंक्शन डिसकंटिन्यूअस, तो देखो मैं बता भी सकता हूँ। एफ ऑफ एक्स की वैल्यू कितनी आई सर? एफ ऑफ एक्स की वैल्यू आई कितनी sir? Two x plus three, x greater than equal to minus three by two पे सर। और ये कितना था sir? Minus two x minus three था sir, x less than minus three by two पे, ये फंक्शन था। एफ डैश एक्स कितना आएगा सर? एफ डैश एक्स की वैल्यू ये सर टू आएगा, और ये कितना आएगा? Minus two, x greater than क्या लिखूं sir? Minus three by two, equal to लिखूं क्या? नहीं नहीं सर, अब तो क्लियर है, इक्वल टू नहीं लिखना है क्योंकि this function is discontinuous sir. Minus three by two पे सर। <coughs> पता है अगर आपके पास मॉड एक्स, देखना ध्यान समझना मैं क्या बता रहा हूँ, क्या बता रहा हूँ मैं। अच्छा, मेरे को टाइम बहुत सारा चाहिए रहता है, मैं बहुत सारी बातें कंटिन्यूसली करना चाहता हूँ। ये मॉड एक्स है, यस सर, जो हम जानते हैं, सबको जानना भी चाहिए। ये मॉड एक्स है सर, ठीक है, हाँ। इसका डेरिवेटिव, इसी को सिग्नम एक्स बोलते हैं सर। चलो अच्छी बात, इतना तो आप समझ गए कि derivative of mod x signum x होता है, ठीक है। चलो अच्छी बात है कि इतना आप समझ चुके हो। इसका फिगर कैसे होता है? इसका फिगर ये होता है सर, ये वन है, ये माइनस वन है, दिस वन। ये अगर सर्कल बनाना है ऐसा तो बना सकते हो, this is the one, this one is the minus one. ये एक्स ग्रेटर देन जीरो पे है और एक्स लेस देन जीरो पे। सर ये डिफरेंशिएशन तो पता ही है sir, x equal to zero पे डिसकंटिन्यूअस फंक्शन दिख रहा है, ये था आपके पास। ये स्लोप कितना था? माइनस वन, ये स्लोप कितना था? प्लस वन था, दिस वन। अच्छा, जब आप इतना जानते ही हो, अभी आप किसका फिगर बना रहे थे सर? अभी mod two x plus three का। कभी कभी जल्दबाजी में लोग थ्री बाई टू पे बना देते हैं क्योंकि वो जल्दबाजी में रहते हैं। किस पे बना देते हैं? थ्री बाई टू पे, जबकि वन किस पे रहा था sir? Minus three by two पे बन रहा था, बिल्कुल सही, माइनस थ्री बाई टू पे बन रहा था। कितना स्लोप था? माइनस टू का। यहाँ स्लोप कितना था? प्लस टू का। अच्छा, अगर मैं इसको डिफ्रेंशिएट करता तो फिगर कैसे बनता? अगर आप इसको डिफ्रेंशिएट करते, इस मॉड को, d by d x mod of two x plus three, ये डिफ्रेंशिएट करते क्या बनता figure sir? Minus three by two पे ये, यहाँ पे अगर मैं ध्यान से अगर मैं देखूं तो क्या बनने वाला है, यहाँ पे बनता सर दिस वन, ये, ये माइनस थ्री बाई टू है सर। पता है इस पे वैल्यू कितनी होती? डिफ्रेंशिएट कर रहे थे टू वैल्यू होती सर, ये वैल्यू टू है sir, this value is the two और this value is sir minus two है सर। ये the discontinuous function sir, x equal to minus three by two पे इसका डिफ्रेंशिएशन। जब मॉड एक्स को जानते हो, उसका डेरिवेटिव जानते हो, तो mod two x plus three को भी जानना है, बट इतना अति ना हो कि टू एक्स प्लस थ्री बनाते बनाते आप थ्री बाई टू पे बना दो, ये बहुत गलत बात हो जाएगी कि सर मेरे को तो लग रहा था सर थ्री बाई टू पे बनाते, तो फिर बताइए क्या, फिर जिंदगी में कुछ नहीं बचा, फिर फंक्शन वंक्शन क्या ही होते, उनका कोई लेना देना नहीं है।
फिर तो <laughs> फिर तो बायोलॉजी का स्टूडेंट भी, अ, मा-, थ्री बाई टू पे बना सकता है, जो बायो लेके पढ़ता होगा ना इलेवन ट्वेल्थ, वो भी थ्री बाई टू पे बना सकता है। फिर तो फिर हमारा मैथ्स लेने का क्या मतलब बचा। तो दिस फंक्शन इज डिसकंटिन्यूअस। देखिए सर मैथमेटिकली हमको सब आना चाहिए, हमको सब कुछ क्लियर कट होना चाहिए, मतलब हम तो देख के बता सके कि माइनस थ्री बाई टू पे डिसकंटिन्यूअस होगा करके। कोई बोले स्टोरी बताओ तो स्टोरी बता देंगे पूरी की पूरी स्टोरी। यस यस सर। अब देखो थ्री एक्स माइनस टू लिखा हुआ है sir, three x minus two लिखा है, इसका मतलब क्या है सर? अब तो सर बहुत फास्ट बता सकता हूँ सर मैं। कैसे फास्ट बता सकते हो सर? देखो sir three x minus two put किया मैं जीरो, पता सर एक्स की वैल्यू कितना आ गया, टू बाई थ्री आ गया सर। तो सर टू बाई थ्री आ गया ना सर, तो सर टू बाई थ्री आ गया तो सर मैं बना दूंगा sir mod of three x minus two का फिगर ड्रॉ करने वाले। तो क्या आ गया आपके पास सर, टू बाई थ्री आ गया सर, ये sir two by three sir, ये स्लोप कितना है सर, थ्री सर, ये थ्री है, ये कितना है सर माइनस थ्री सर। अब तो क्लियर है सर, अगर मैं मॉड को ओपन कर लूँ और सब लिखूँ तो ये आपके पास है। इसका मतलब है कि इसका टेंजेंट कितना है आपके पास, इसका स्लोप माइनस थ्री सर, इसका स्लोप कितना है plus three. This function is discontinuous at x equal to sir two by three sir. तो mod of three x minus two, mod of three x minus two is not differentiable at x equal to sir 2 by 3 sir, is not differentiable. This function is continuous everywhere, yes. तो continuous है ना सर, पेन कहाँ हटाना पड़ रहा है, एक mod function is always continuous sir, 2 by 3 पे भी yes yes sir, this function is continuous for every point. To, ज्यादा ज्यादा लोग 2 बाई 3 पे पूछेंगे कंटिन्यूअस है कि नहीं, कंटिन्यूअस है। जिस पॉइंट पे आपके पास जो शार्प कॉर्नर होता है वहां पे कंटिन्यूअस ही होता है, कंटिन्यूअस का कोई इशू नहीं है, डिफरेंशिएबिलिटी का इशू है क्योंकि टेंजेंट यूनिक आपके पास नहीं मिलता है। ओके, तो mod of three x minus two के बारे में बात कर लिया अपन। फिर से अगर आपको दिखाना है, मैथमेटिकली लिखना है तो आप बिल्कुल लिख सकते हो, पूरा का पूरा मैथ्स लिख सकते हो आप, कोई इशू नहीं है, कोई इशू ही नहीं है। अब मैं आपको गेट के क्वेश्चन दिखाता हूँ, अब मैं आपको गेट के क्वेश्चन दिखाता हूँ कि यार क्या क्या गेट के क्वेश्चंस आए हुए हैं। क्वेश्चन नंबर 91 में पहुंच गया हम कैलकुलस के। ये 2012 में आईआईटी दिल्ली में क्वेश्चन था, consider the function f of x equal to mod x. जैसे देखें तो आप, आपका फेस में हैप्पीनेस आ जाना चाहिए। In the interval minus one two one, मतलब माइनस वन टू वन का इंटरवल है और ये मॉड एक्स की वैल्यू आपके पास है और एक्स इक्वल टू जीरो पे बताना कि फंक्शंस क्या होगा। तो एक्स इक्वल टू जीरो पे फंक्शंस क्या होगा, तो एक्स इक्वल टू जीरो पे फंक्शन कंटिन्यूस होता है, क्या डिफरेंशिएबल होता है? नहीं सर, नॉट कंटिन्यूस, कंटिन्यूस तो होता ही है सर, कंटिन्यूस होता है नॉट डिफरेंशिएबल। तो आपको अगर अच्छा आइडिया तो आपको पता है कि कंटिन्यूस होगा सर और डिफरेंशिएबल नहीं होगा सर एक्स इक्वल टू जीरो पे। यस, क्यों एफ ऑफ एक्स के बारे में इतना ज़्यादा कैसे पता है सर? इतना ज़्यादा तो पता ही होगा ना सर, मॉड एक्स के बारे में तो इतना ज़्यादा पता ही होगा। कोई अगर कल मॉड एक्स पूछने की कोशिश करेगा तो सर इतना तो बता ही देंगे सर। मॉड एक्स कल अगर कोई पूछने की कोशिश करेगा इतना तो बता ही देंगे सर कि एक्स इक्वल टू जीरो पे सर कंटिन्यूस है सर, इसका स्लोप माइनस वन है, यूनिक टेंजेंट आपके पास नहीं आएगा, ठीक है, किस पे, एक्स इक्वल टू जीरो पे, ये तो this function is continuous at x equal to zero. क्यों? क्योंकि अगर मैं बोल रहा हूँ कि इस फंक्शन की वैल्यू की अगर मैं बात करूँ कि फंक्शन की वैल्यू की बात कर रहा हूँ तो f zero plus equal to f zero minus, function की बात कर रहा हूँ, और f of zero minus is zero, कोई इशू ही नहीं है। This function is continuous at x equal to zero, is the continuous. ये अगर मैं बोल रहा हूँ कि एफ डैश जीरो प्लस क्या होगा, तो एफ डैश जीरो प्लस मतलब ये empty plus one sir, और f dash zero minus sir minus one sir, तो दोनों वैल्यू नहीं सर बराबर नहीं सर, यही तो पढ़ा रहे थे सर इतने देर से। This function is not differentiable, तो डिफरेंशिएबल नहीं है at x equal to zero पर, ठीक है, ओके। तो आंसर क्या आ गया था, कंटिन्यूअस एंड नॉट डिफरेंशिएबल। अच्छा, माइनस वन से वन बोला तो ऐसे कुछ फर्क पड़ता है नहीं, माइनस वन से वन बोल रहा है तो एक्स की वैल्यू आपके पास कोई रेंज ले लो आपके पास, ये माइनस वन से वन बोल दे रहा तो क्या ऐसे हो रहा है, कोई बोल दिया तो इससे क्या होता है, इसके बीच में बात चल रही है और एक्स इक्वल टू जीरो इसके बीच में ही आता है। अच्छा, अगर सर इस क्वेश्चन में एक्स इक्वल टू जीरो की जगह x equal to zero point five बोलता तो, हाँ ये अब आप अच्छा सोचना चालू किया, इसको बोलते हैं कि गुड थॉट। सर एग्जाम में अगर ये एक्स इक्वल टू जीरो नहीं होता, ये मॉड एक्स होता, x equal to zero point five पे पूछ लेता और रेंज इसके अंदर ही है, ठीक है, तब क्या होता? अच्छा तब क्या होता है, तब कंटिन्यूस और डिफरेंशिएबल आंसर होता है, तब ए आंसर होता, तब आपके पास कंटिन्यूस भी होता, कंटिन्यूस भी होता, वो तो होता ही है, और डिफरेंशिएबल भी होता। क्यों, क्यों नहीं होगा डिफरेंशिएबल? डिफरेंशिएबल क्यों नहीं होगा? डिफरेंशिएबल तो होगा नहीं यार, पॉइंट फाइव पे क्यों नहीं डिफरेंशिएबल होगा? एक ही तो स्लोप है, यूनिक टेंजेंट मिलेगा आपके पास, एक्स इक्वल टू जीरो के बाद एक ही टेंजेंट है। ओके, तो सर इसका ध्यान रखना है क्या? हाँ ध्यान तो रखना पड़ेगा, ऐसा भी ना हो कि आप बोले sir we know that continuous and non differentiable और सर फंक्शन तो पॉइंट पॉइंट फाइव था, सर माइनस पॉइंट फाइव होता तो, अरे तब भी यही आंसर आता, x equal to minus point five होता तब भी यही आंसर आते। <clears throat> ठीक है, ओके चलो सर 92 में 1997 क्वेश्चन नंबर 92 पे पहुंच गया। बोला था कि y एक मॉड x से फॉर x लेस देन जीरो पे और y इक्वल टू x से for x greater than equal to zero, ये आपके पास था। अगर मैं बोलूं कि मेरे को मॉड x का फिगर बनाना है, मॉड x का फिगर तो हम सभी जानते हैं, यस सर मॉड x का फिगर सभी लोग जानते हैं। क्या फिगर जानते हैं? ये मॉड x का फिगर है सर ये। बट सर मेरे को बोला है सर कि लेना कौन सा है, लेना है सिर्फ x लेस देन जीरो वाला, मतलब ये वाला फिगर लेना है, मॉड x में x लेस देन जीरो का ये वाला फिगर लेना, बोला है ना x लेस देन जीरो पे ले लो। अच्छा y इक्वल टू x का सब लोग फिगर जानते हैं? सर y इक्वल टू x का फिगर सभी लोग जानते हैं सर, y इक्वल टू x का फिगर सभी लोग जानते हैं, ये y इक्वल टू x का तो स्ट्रेट लाइन होता है, यस ये स्ट्रेट लाइन होता है, ये स्ट्रेट लाइन होता है। बट लेना कौन सा पोर्शन बोला है? लेना बोला है सर x ग्रेटर देन जीरो पे सर, greater than equal to zero, this portion, ये इतना पोर्शन लेना। अब सोचो कि इतना पोर्शन लेना और इतना पोर्शन लेना है तो फिर मेरे पास y कैसे डिफाइंड हुआ, दोनों को ले लो सर। अच्छा दोनों को जब आप ले लोगे तो दोनों फंक्शंस को जब आप ले लोगे कि y का आपको डेफिनेशन देखना है तो क्या होगा आपके पास सर, दोनों को अगर आप ले लोगे तो क्या आएगा, x और y की वैल्यू क्या आएगी सर, ये आएगा ये वाला रेड और ये वाला राइट सर, तो मॉड एक्स ही हो गया, हाँ मॉड एक्स ही हो गया। This one, this slope is minus one, this slope is plus one, yes this the figure. बार बार इसके अराउंड में घूमते हैं वो लोग, इसलिए एक टीचर जब पढ़ाता है तो बस इसी को दो चार बार बता देता है और बोलता है ये बन गया ये बन गया, बच्चे खुश हो जाते हैं। जैसे ही कुछ इधर उधर घुमा दिया जाएगा तो फिर सब लोग इधर से उधर हो जाएँगे। तो अच्छी बात है कि कुछ ज़्यादा टफ नहीं पूछा जाता है, तब तो बहुत आसान बात है। एक्चुअली मॉड एक्स ही हो गया। क्या पूछा था सर, बोला था कि अच्छा ये बोला नहीं मॉड एक्स है, लेकिन मॉड एक्स आधे पोर्शन के लिए बोला आधे के लिए एक्स बोला, तो आंसर तो मॉड एक्स ही था। D Y by D x मतलब डिफरेंशिएबल है कि नहीं, डिसकंटिन्यूअस है। D y by d x is discontinuous at x equal to zero. अब सोचो इसका जो डेरिवेटिव है वो डिसकंटिन्यूअस है बोल रहा है, अगर इसका डेरिवेटिव डिसकंटिन्यूअस है तो डिफरेंशिएबल नहीं होगा एक्स इक्वल टू जीरो। अगर y is discontinuous है, क्या ये फंक्शन डिसकंटिन्यूअस है? नहीं सर, ये फंक्शन तो कंटिन्यूअस होता है, ये गलत है। Y is not defined x equal to zero पे, क्या डिफाइंड नहीं है? डिफाइंड है ना sir, x equal to zero पे डिफाइंड है। आपको पता है कि फंक्शन की जो वैल्यू है y zero plus equal to y zero minus equal to ये, ये फंक्शन डिफाइंड है। वाई जीरो प्लस, ये y zero plus equal to y zero minus equal to y zero equal to zero, तो नॉट डिफाइंड नहीं है, द डिफाइंड जीरो वैल्यू है। Both y and dy by dx are discontinuous at x equal to zero, नहीं फंक्शन y जो है वो आपके पास डिसकंटिन्यूअस नहीं है, तो ये भी आपके गलत है। अच्छा अभी बोल रहा है सिर्फ कंटिन्यूअस की बात किया गया, कोई डेरिवेटिव अगर डिसकंटिन्यूअस है, कोई डेरिवेटिव अगर डिसकंटिन्यूअस है इसका मतलब क्या होता है? अच्छा इसका मतलब है कि not differentiable, not differentiable at x equal to zero. कोई फंक्शन डिफरेंशिएबल नहीं है एक्स इक्वल टू जीरो, इसका मतलब है कि उसका डेरिवेटिव डिसकंटिन्यूअस है, बोथ आर सेम, और हमको पता है कि ये फंक्शन डिफरेंशिएबल नहीं होता है। आंसर इज करेक्ट। और देखो dy by D x अगर कोई बोल रहा है तो कोई बोलता है कि सर मैं तो dy by D x का फिगर बना लेता हूँ, चलो बना लो। अगर आपको लगता है कि सर मैं तो dy by D x का फिगर बना लेता हूँ, वाई का फिगर अगर मैं जानता हूँ तो मैं तो sir dy by D x के बारे में जान लेता। जान लो भाई, dy by D x के बारे में जान लो, क्या होगा dy by D x. Sir ये बना लेते सर अपन, ये वन हो गया सर, ये वन और ये हो गया सर माइनस वन, ये वन और ये माइनस वन हो गया। बताओ क्या दिख रहा है एक्स इक्वल टू जीरो पे? Sir d y by d x जो दिख रहा है सर, मतलब ये एफ डैश एक्स, ये तो d y by d x zero plus पे सर वन है और ये माइनस वन है, इसका मतलब है कि d y by d x zero plus which is not equal to dy by dx zero minus, तो एक डिसकंटिन्यूअस हो गया। सर ये तो डिफरेंशिएबिलिटी की बात करते हैं, अरे डिसकंटिन्यूअस हो गया उसके लिए और फंक्शन x इक्वल टू जीरो पे एग्जिस्ट कर रहा है कि नहीं बोलते। सर तीसरा क्यों नहीं लिखे सर? जब दो बराबर नहीं होते तो तीसरा लिखने की जरूरत नहीं होती है। जब राइट हैंड लिमिट और लेफ्ट हैंड लिमिट बराबर नहीं होती है तो मैं फंक्शन को और देख के करने की जरूरत नहीं होती है। डिसकंटिन्यूअस, डिसकंटिन्यूअस, अगर कोई डेरिवेटिव डिसकंटिन्यूअस है that mean this function is not differentiable. हमसे डेरिवेटिव पूछ रहा था कि डेरिवेटिव डिसकंटिन्यूअस है क्या x इक्वल टू जीरो पे, यस डेफिनेटली। इसकी जगह सर ये भी तो लिख सकता था ना कि this function is not differentiable at x equal to zero, बिल्कुल सही बात है, एक्चुअली बात वही है, ठीक है। अब आपके पास 2007 में आपके पास था, आ, टू स्टेटमेंट थे आपके पास मॉड एक्स के बारे में, मॉड एक्स के बारे सर तो मॉड एक्स ही पूछते हैं सर, अरे इसलिए तो लोग सिर्फ इतना बढ़ाते हैं और खत्म हो जाता उनका। बोल रहे कि जो एफ ऑफ एक्स है, f of x is continuous for all real values of x, ये पी लिखा हुआ है, हाँ हर रियल वैल्यू ऑफ एक्स के लिए मॉड एक्स कंटिन्यूअस होता है। F of x is differentiable for all real value of x, no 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 no, ये गलत है। तो पी इज ट्रू और Q is false, P is true Q false, A answer. क्यों? क्योंकि differentiable for all real values of x के लिए नहीं है। अच्छा इसको ट्रू बनाना है तो f of x is differentiable for all real value of x except x equal to zero, फिर तो ये भी ट्रू हो जाता। कंटिन्यूअस है for all real values of x, answer ये आ गया P is true Q is false. इतना दिख रहा है आपके पास? यस सर, 2007 आईआईटी कानपुर का क्वेश्चन है। तो सर ये क्वेश्चन तो सर मॉड एक्स के अराउंड में घूमते रहते हैं। अरे भैया मॉड एक्स के अराउंड में घूमते रहते हैं, अभी दुनिया चेंज होती जा रही है, ठीक है, तो ठीक है कोई बात नहीं है, इट्स वेरी सिंपल। तो एक स्टूडेंट इतना सीख लेता है और एग्जाम में एंट्री मारता है, फिर कोई उसको घुमाता है तो फिर वो घूमना चालू हो जाता है, ठीक है। हाँ, अब 2010 में टू माइनस थ्री एक्स आपके पास था। अब टू माइनस थ्री एक्स पे अगर कोई कुछ बात कर रहा है तो क्या होगा? अगर मैं mod two minus three x बोल रहा हूँ तो two minus three x equal to zero, yes sir, x की वैल्यू कितनी आ गई सर? एक्स इधर गया तो सर टू बाई थ्री आ रहा है, बिल्कुल सही है, एक्स के लिए टू बाई थ्री आ रहा है, तो एक्स के वैल्यू टू बाई थ्री पे अगर मैं फिगर की बात करूँ तो फिगर तो वैसे ही बन जाएगा, यस बन जाएगा, क्यों नहीं बनेगा। ये आपके पास हो गया mod two minus three x ये। अच्छा तो मैं आपको बताया कि पहले मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि बहुत सारे क्वेश्चन आए हैं किस पे, मॉड वैल्यू पे, इसलिए मैं पहले मॉड से रिलेट किया। इसका स्लोप कितना होगा sir? Two minus three x है सर। फिर जब मैं लिखूंगा तो sir two minus three x की बात कर लूंगा सर, मैं y equal to m x plus c की बात कर लूंगा, टू माइनस थ्री एक्स तो एक्स के लिए टू बाई थ्री आपके पास, ठीक है। तो आपके पास ये टेंजेंट और ये टेंजेंट की वैल्यू अलग अलग है, इतना आपको क्लियर रहना चाहिए। यस सर, इसमें कोई इशू?
तो टू माइनस थ्री एक्स है तो two minus three x greater than, अगर मैं जीरो रख रहा हूँ तो two minus three x greater than equal to zero, तो three x less than equal to zero, तो एक्स ये थ्री एक्स ग्रेटर देन इधर चला गया तो टू था, तो x less than two by three, x less than two by three पे आपके पास ये होगा, तो टू बाई थ्री पे ये वाला होगा, स्लोप इज माइनस थ्री, सही है, minus three, this one is the plus three, ठीक है, ये दिख रहा है आपके पास। अब ये ना सोचिए कि सर उधर वाला तो सर पॉजिटिव है तो सर टू माइनस थ्री है, देखो ग्रेटर देन जीरो लिखा, x less than two by three आ गया, ठीक है। अब टू बाई थ्री पे मेरे को पता है कि ये फंक्शन डिफरेंशिएबल नहीं है, but this function is continuous at every point. बोला गया कि this function is continuous for all real values of x and differentiable. नहीं भैया, पहला मैं आधा सही था लेकिन आधा गलत था, पहले मैं आधा सही था, ये ट्रू था आपके पास, ये ट्रू था, बट ये फॉल्स था, इसलिए ये गलत हो गया। Continuous for all values of x, ये ट्रू है। Differentiable except x equal to three by two, except x equal to three by two, except x equal to three by two, not two by three है, इस गलत बोल रहे हैं, ऐसा भी कंफ्यूज कर देते हैं। तो two by three is not three by two, इसलिए ये भी फॉल्स हो गया। कंटिन्यूअस एट और ये ट्रू है, differentiable except two by three, ये अगेन ट्रू हुआ, टू बाई थ्री था आपके पास, C answer correct. Is continuous for all values of x, ये ट्रू, सच में ट्रू है, नहीं एक्सेप्ट ये तो फॉल्स, ये भी फॉल्स हो गया क्योंकि except x equal to three बोला था, और differentiable for all values of x, ये, ये फॉल्स, बोथ आर फॉल्स, इसमें, इसमें ट्रू फॉल्स, ट्रू फॉल्स और ये ट्रू ट्रू, तो सी आंसर दिस वन। ऐसा आते रहता है। हाँ, ऐसे मॉड के बारे में बहुत बातें वो लोग करते रहते हैं, कोई इशू नहीं अपने को। 2007 आईआईटी कानपुर में था मॉड एक्स का क्यूब। तो अब आपके पास अगर मैं बोल रहा हूँ कि मॉड एक्स है उसके बाद उसका क्यूब है, इसका मतलब है वैल्यू तो पॉजिटिव आपके पास होगी एक्स क्यूब का, इसका मतलब है कि एफ ऑफ एक्स में जब हम सॉल्व किए थे तो एक्स क्यूब करके मॉड किए थे, तो सर मैं मॉड एक्स करके भी तो क्यूब कर सकता हूँ, बिल्कुल सही है, ठीक है, करेक्ट है, लेकिन ये एक्स क्यूब नहीं हो सकता, बट नॉट एक्स क्यूब। क्यों? क्यों सर? अरे एक्स की नेगेटिव वैल्यू के लिए एक्स क्यूब नेगेटिव आ जाएगा, जबकि ये, ये दोनों वैल्यू बराबर है, is always positive. X square में तीनों बराबर लिख सकते हैं, एक्स क्यूब में तीनों बराबर नहीं लिख सकते, दोनों बराबर लिख सकते हैं, ठीक है। इसके बारे में तो खूब बात किए थे सर, हाँ इसके बारे में खूब बात किए थे, एक्स क्यूब के बारे में अगर बात की जाए तो खूब बात किए थे आपके पास। तो 2007 आईआईटी कानपुर में था, एक्स इक्वल टू जीरो पे पूछा गया है, बोल रहा है कि कंटिन्यूअस है क्या, तो आपको तो पता ही था कि एक्स क्यूब आपके पास जो होगा आपके पास कंटिन्यूअस ही होगा। तो अब हमको बहुत अच्छे से पता होना चाहिए एक फंक्शंस के बारे में। कभी-कभी हम इन चीज़ों को लेकर थोड़ा सा परेशान हो जाते हैं, फिर मेरे को बहुत अच्छे से पता होना चाहिए कि क्या मैं इसको जानता हूँ, क्या जानता हूँ। सर ये एक्स क्यूब होगा for x greater than equal to zero, और ये क्या होगा माइनस एक्स का क्यूब, तो माइनस बाहर आ गया, फिर minus x cube for x less than zero. Satisfied कर रहा है? यस सर। ये दिस फंक्शन इज कंटिन्यूअस, हाँ ये फंक्शन कंटिन्यूअस है। F of zero plus, f of zero plus is equal to f of zero minus equal to f of zero.
अगर कोई इस फंक्शन के बारे में बात करे तो मैं बोलूंगा कंटिन्यूअस है। इस फंक्शन के बारे में कोई बात करे तो कंटिन्यूअस है। बोल रहा है कि कंटिन्यूअस है but not differential, x equal to zero पे, बट नॉट डिफरेंशियल, कंटिन्यूअस है बट नॉट डिफरेंशियल। अच्छा, अगर मैं इसको डिफरेंशिएट कर लूँ तो डिफरेंशिएट कर लोगे तो एफ डैश एक्स आ जाएगा। एफ डैश एक्स की वैल्यू कितनी होगी, एक्स क्यूब का three x square, x greater than zero और minus three x square, x less than zero. अब f dash zero plus equal to f dash zero minus, कितना आ रहा है, जीरो आ रहा है, तो, तो डिफरेंशिएबल है at x equal to zero पे, तो डिफरेंशिएबल है, तो कंटिन्यूअस भी है और डिफरेंशिएबल भी एक्स इक्वल टू जीरो। इसमें लिखा था कंटिन्यूअस है, मतलब ये ट्रू था, बट बोला था नॉट डिफरेंशिएबल, ये फॉल्स है, डिफरेंशिएबल है भाई, गलत हो गया। बोल रहा है कि once differentiation but not twice, बोल रहा है एक बार डिफरेंशिएबल तो है लेकिन दो बार नहीं हो सकता। देखो एक बार डिफरेंशिएबल कर लिया, एक बार डिफरेंशिएबल कर लिए एफ डैश एक्स, एक बार डिफरेंशिएबल कर लिए, तो क्या दूसरी बार आप नहीं कर सकते? दूसरी बार एफ डबल डैश एक्स करेंगे तो क्या होगा सर, सिक्स एक्स, ये minus six x, x greater than equal to zero, फिर एक्स लेस देन जीरो, ये आपके पास डिफरेंशिएबल है कि नहीं? F double dash zero plus equal to f double dash zero minus, sir zero ही आ रहा है सर, द डिफरेंशिएबल है, डिफरेंशिएबल तो सर ये तो सर दूसरे बार भी डिफरेंशिएबल है, यस तो डिफरेंशिएबल, तो once differentiable but not twice, wrong sir, twice differentiable but not thrice, ये सही होगा। क्यों? दो बार तो है लेकिन तीसरे बार नहीं है। क्यों? क्योंकि दो बार डिफरेंशिएशन के बाद जब मैं तीसरे बार जब करूंगा एफ ट्रिपल एक्स ये, तो क्या होगा सर, सिक्स आ जाएगा। इस बार मैं एक्स ग्रेटर देन जीरो लिखूंगा, not equal to minus six, sir इस बार सेम नहीं है सर, तो f triple dash zero plus is not equal to f triple dash zero minus, is not differentiable sir, yes yes yes, इसलिए आंसर ये आपके पास हो गया। और थ्राइस डिफरेंशियल, तो तीन बार डिफरेंशिएबल हो सकता नहीं, तो कोई कुछ भी पूछ सकता है, किसी का कुछ भी तरीका हो सकता है पूछने का, कोई इशू नहीं है आपको, बस मैं जो बोलते जा रहा हूं सुनना है, देखना है, समझना है। अब ये रिपीटेड क्वेश्चन 1998 में आया था, लेकिन 2012 में भी क्वेश्चन रिपीट हुआ, मॉड एक्स माइनस वन से वन, कंटिन्यूअस था आपके पास बट नॉट डिफरेंशिएबल, कंटिन्यूअस है बट नॉट, ये 2098 में भी था और 2012 में भी था, कंटिन्यूअस तो है ही बट डिफरेंशिएबल नहीं है, but not differentiable at x equal to zero in this interval, मतलब एक्स इक्वल टू जीरो इसके बीच में आ गया। तो ये क्वेश्चन दो बार आ चुका, 98 और 2012 में, तो कोई इशू नहीं है, नॉर्मली GATE में रिपीट नहीं करते। अब 1995 में क्वेश्चन था मॉड एक्स प्लस वन था, अब मॉड एक्स प्लस वन है और in the interval minus two to zero, mod x plus one अगर आपके पास बना रहे हो तो क्या होगा sir, x plus one equal to zero, तो क्या हो गया sir, x equal to minus one, तो sir x equal to minus one पे सर मैं फिगर बनाना चाहता हूँ, बना लो यार x equal to minus one पे, अगर आप x equal to minus one पे फिगर बनाना चाहते हो, ये, ये माइनस वन पे, ये स्लोप कितना होगा इसका सर, ये x प्लस वन है minus one, x plus one है प्लस वन, ये ऐसे होगा? यस सर। अब ये माइनस टू से जीरो है, मतलब हमको कहाँ से कहाँ पूछा जा रहा है, माइनस टू से जीरो के बीच में पूछा जा रहा है। अगर मैं बोल रहा हूँ कि माइनस टू यहाँ कहीं है और जीरो यहाँ कहीं है, तो आपका इंटरवल कितना दिया, माइनस टू से जीरो, मतलब माइनस टू से जीरो क्लोज इंटरवल दिया, तो माइनस टू भी ले लोगे और जीरो भी ले लोगे, तो माइनस टू पे तो है ही आपके पास, जीरो पे भी कोई सुनी, माइनस वन पे इशू है, इसके बीच में जो इंटरवल है। तो अब ऑप्शंस क्या है कि इस पूरे इंटरवल में कंटिन्यूस और डिफरेंशिएबल है। मेरे को पता है कंटिन्यूस तो है लेकिन differentiable x equal to minus one पे नहीं है, इसलिए गलत हुआ क्योंकि x इक्वल टू वन पे नहीं है भाई। कंटिन्यूस है in the interval but not differentiable at all point, बिल्कुल सही है। नाइदर कंटिन्यूस नॉट डिफरेंशिएबल गलत, कंटिन्यूस तो हमेशा होगा, डिफरेंशिएबल बट नॉट कंटिन्यूस गलत। कंटिन्यूस है in the interval but not differentiable at all point, all point पे डिफरेंशिएबल नहीं है बिकॉज हमको पता है कि x equal to minus one पे नॉट डिफरेंशिएबल है, वो तो पता है बात, इसलिए हमको पता है कि बी आंसर है बॉम्बे जी। अब check the differentiability of the following function लिखा है कि लॉग एल एन एक्स लिखा है एक्स इक्वल टू वन पे, मॉड एल एन एक्स लिखा है एक्स इक्वल टू वन पे, एल एन स्क्वायर एक्स लिखा है एक्स इक्वल टू वन पे, और ई रेस पर माइनस मॉड एक्स लिखा है एक्स इक्वल टू जीरो पे। इतना आपके पास लिखा हुआ ये। अब अगर मैं बोल रहा हूँ कि check the differentiability of the following function है और एल एन एक्स के बारे में बात चालू हो रही है, और अगर मैं एल एन एक्स की बात करूँ, लॉग नेचुरल की बात करूँ एल एन एक्स, तो अगर मैं पॉइंट्स की बात कर रहा हूँ तो मैं तो बड़े आराम से लिख सकता हूँ कि सर पॉइंट्स की अगर मैं बात करूँ एल एन एक्स में तो लॉग नेचुरल एक्स तो सर सभी लोग बोलते हैं कि सर डिफरेंशिएबल है, एक्स इक्वल टू वन पे है। तो अगर मैं बोलूँ कि बेसिक थॉट अगर लगाऊँ और मैं बोलूँ कि राइट हैंड डेरिवेटिव क्या होगा sir, f of one plus होगा। हर बार जीरो की बात करना से नहीं चलेगा। अब देखो वन पे है, एफ ऑफ वन प्लस पे value, limit h tends to zero f of a plus h one plus h minus f of one divide by h, यही होता है। Yes sir, limit h tends to zero f of one plus h मतलब log natural one plus h minus f of one log natural one divide by h. Log natural one zero होता है, एफ ऑफ वन प्लस की वैल्यू कितना हो गया sir, limit h tends to zero, ये आ गया L N one plus h, L N one zero divide by h. अब h tends to zero put करूंगा तो एल एन वन जीरो और zero, zero by zero form आ जाएगा, जीरो बाई जीरो फॉर्म। तो क्या होगा सर, लिमिट डिफ्रेंशिएट करेंगे हम लोग, तो limit h tends to zero L N one plus h का differentiation one upon one plus h और एच का वन। अब h equal to zero put करो sir, one upon one plus zero, sir one आ रहा है, एफ वन प्लस की वैल्यू वन आ रहा है, देखा आपके पास।
ये देख लो ध्यान से। यस सर, अगर मैं बोलूँ कि लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव क्या होगा, इसलिए आपको सब आना चाहिए। वन माइनस सर, ठीक है चलो, limit h tends to zero f of one, f of one minus f of a minus h, तो one minus h divide by h, तो limit h tends to zero f of one मतलब log natural one minus log natural one minus h divide by h. पता आपके पास जैसे ही मैं बोल रहा हूँ कि मेरे को h tends to zero put करना है, एल एन वन तो जीरो हो गया, h tends to zero put करना है, तो L N one zero, zero by zero form आ गया, इधर zero by zero form. L Hospital rule लगाएंगे तो L N one minus h का माइनस तो पहले से बाहर था, L N one minus h का one upon one minus h हो गया, और वन माइनस एच का डिफरेंशिएशन एक और minus one divide by h equal to one का वन हो गया। पता कितना आ गया, प्लस वन, मतलब ये आ गया one upon one minus h आ गया, और एच इक्वल टू आपके पास limit h tends to zero put कर रहे हैं, जैसे जीरो पुट किए तो ये वन आ गया। इसका मतलब है कि वन माइनस पे वन आ रहा है, वन प्लस पे वन आ रहा है। मतलब जब लॉग नेचुरल की बात की अपन कि जो फंक्शन था आपका एल एन एक्स ये, और एफ ऑफ वन प्लस की वैल्यू कितना आया sir one, f of one minus की वैल्यू डेरिवेटिव वन सर। इसका मतलब क्या है सर, राइट हैंड और लेफ्ट हैंड की वैल्यू सेम है sir, right hand derivative equal to left hand derivative, दोनों वैल्यू सेम है सर। तो एफ डैश वन प्लस की वैल्यू एफ डैश वन माइनस के बराबर है, तो तो डिफरेंशिएबल हो गया। This function is differentiable at x equal to one, बिल्कुल। तो f of x equal to log natural x is differentiable at x equal to one, कोई इशू नहीं, ठीक है, इट्स ओके। बट आपके पास ये तो हम सॉल्व कर लिए। अब आपको अगर देखना है तरीका चेंज करके, तो आप तो ये भी बोल सकते हैं कि सर मेरे पास फंक्शंस क्या है, एल एन एक्स है सर, बचपन से हम तो डिफरेंशिएशन भी जानते हैं, एफ डैश एक्स करते तो कितना आ जाता सर, वन बाई एक्स आ जाता ये। अब मैं से एक्स इक्वल टू वन पे पूछा जा रहा है, तो मैं से, मैं से अगर कोई पूछ रहा है वन पे कितना होगा, तो एफ डैश वन प्लस करता तो भी कितना आता, वन प्लस अगर मैं करता तो कितना आता, वन बाई एक्स है तो कितना आता, वन बाई वन, तो वन ही आता। एफ डैश वन माइनस करता तो कितना आता, वन बाई वन, तो वन ही आता। तो f dash one plus equal to f dash one minus, ये equal to one, this one, this function differentiable क्योंकि एल एन एक्स को हम जानते हैं। अच्छा, इसमें कोई प्रॉब्लम इसलिए नहीं हुई क्योंकि लॉग नेचुरल में क्या ही प्रॉब्लम होगी। अगर मैं बात करूं कि लॉग नेचुरल में क्यों प्रॉब्लम होगी, एल एन एक्स की जब हम बात कर रहे हैं तो एल एन एक्स का फिगर क्या होता है, दिस वन।
ये एफ ऑफ एक्स, अगर आप फिगर की बात करोगे तो ये, ये एक्स इक्वल टू वन है ये। अब एक्स इक्वल टू वन के अराउंड में देखो तो ये फंक्शन तो कंटिन्यूअस है, फंक्शन में कोई इशू ही नहीं है। एल एन अगर मैं वन के अराउंड में बात करूँ तो एल एन वन प्लस करूँ, एल एन वन माइनस की बात करूँ, ये तो अराउंड तो जीरो ही वैल्यू आपके पास, तो दिस फंक्शन तो आपको दिख ही रहा है कि एक्स इक्वल टू जीरो पे आपके, एक्स इक्वल टू वन पे आपके पास कंटिन्यूअस है। मैं बोल रहा हूँ जब मैं डिफरेंशिएबिलिटी की जब मैं बात कर रहा था तो देखो आपके पास एल एन एक्स आपके पास ये था, मेरा डेरिवेटिव कितना आया था, मेरा डेरिवेटिव आया था एफ डैश एक्स। तो एफ डैश एक्स की वैल्यू कितनी थी sir, one by x. One by x क्या होता है, वन बाई एक्स सर एक हाइपरबोला होता है। किस जगह पे डिफरेंशिएबल नहीं होता है सर, मतलब किस जगह पे कंटिन्यूअस नहीं होता है सर, ऑड फंक्शन है एक्स इक्वल टू जीरो पे। ये जो एफ डैश एक्स है, f dash x is discontinuous at x equal to zero, but अगर मैं एक्स इक्वल टू वन पूछ रहा हूं तो सर जीरो के बाद तो हर वैल्यू पे कंटिन्यूअस ही है, तो f dash x is continuous at x equal to one, x equal to one पे तो कंटिन्यूअस है ही, और अगर इसका डेरिवेटिव कंटिन्यूअस है तो डिफरेंशिएबल है एक्स इक्वल टू वन पे। अच्छा, जब मैं एल एन एक्स की बात कर रहा हूँ तो लोग क्यों जीरो पे बात नहीं करते, नहीं बात करते, क्योंकि इसकी डेफिनेशन में देखो वन के बाद एल एन एक्स की वैल्यू वन के बाद ना पॉजिटिव और वन के बाद नेगेटिव है। अगर मैं ध्यान से देखूँ तो एल एन एक्स की value is greater than zero when x greater than one, और एल एन एक्स की value less than zero when x less than one, इसलिए सब वन के अराउंड में घूमते रहते हैं। अच्छा, एल एन जीरो के अराउंड में कोई बात क्यों नहीं करता, क्योंकि एल एन जीरो की वैल्यू तो आपको पता है कि माइनस इन्फानाइट होती है। एल एन इन्फानाइट ऐसे लिखने के लिए बोल दे रहा हूँ कि इन्फानाइट, एल एन वन की वैल्यू जीरो, तो zero is the finite value, zero is finite value, but ये फाइनाइट वैल्यू नहीं है। इसलिए जब मैं लॉग की बात करता हूं तो लिमिट एक्स टेंड्स टू जीरो आपके पास कोई बात ही नहीं करेगा कंटिन्यूअस और डिफरेंशिएबिलिटी की। क्यों? क्योंकि फंक्शन तो आपके पास एक्स इक्वल टू जीरो पे बात ही नहीं हो पाएगी। इसका मतलब है कि ये एक्स इक्वल टू जीरो पे फंक्शन कंटिन्यूअस आपके पास नहीं है, this x equal to zero, even इसका डेरिवेटिव एक्स इक्वल टू जीरो पर नहीं है, is the hyperbola, this the log natural, both function is not discontinuous at x equal to zero. तो normally we never discuss x equal to zero for the ln x। अगर मैं डिफरेंशिएबिलिटी की बात कर रहा हूं, अगर मैं x equal to one पे बात कर रहा हूं तो log natural is differentiable at x equal to one, कोई इशू नहीं है। देखो ना ध्यान से, the differentiable, yes sir, the differentiable, one by x आ गया ना, वन बाई एक्स में अब, अब वैल्यू पुट कर लो आप, x equal to one, x equal to one minus is the continuous. यहाँ तो देख ही सकते हैं, अगर मैं बोलूँ कि सर यहाँ पे वन है तो कोई इशू थोड़ी होगा यार। अगर मैं माइनस टू बोल दूँ, माइनस फाइव बोल दूँ, सब पे सिर्फ जीरो पे कंटिन्यूअस नहीं होता one by x. One by x जो होता है वो डिसकंटिन्यूअस होता है, इसलिए this function is not differentiable at x equal to zero. But मैं से तो पूछा ही नहीं गया था, मैं से तो एक्स इक्वल टू वन पे पूछा गया था, कोई इशू नहीं था। इसका मतलब this function is differentiable, yes this function is differentiable at x equal to one, कोई इशू नहीं है। जब मैं मॉड एल एन एक्स की बात कर रहा हूं, जब मैं मॉड एल एन एक्स की बात कर रहा हूँ, ठीक है, जब मैं मॉड एल एन एक्स की बात कर रहा हूँ तो मैं बोल रहा हूँ कि देखो यार मॉड एल एन एक्स की बात जो मैं बात कर रहा हूँ, एल एन एक्स और मॉड एल एन एक्स में क्या होगा आपके पास। अच्छा, अगर मैं बोलूँ कि मैं बेसिक सॉल्व करना चाहता हूँ, आर एल डी, हाँ R L D f of one plus equal to limit h tends to zero, हाँ, f of one plus h yes minus f of one yes और एच, ऐसे होता है yes, limit h tends to zero f of one plus h मतलब L N one plus h और फिर मॉड, ठीक है, minus L N one divide by h, कितना है आपके पास एफ वन प्लस की वैल्यू एफ, इसलिए इतना अच्छा मैथ्स आना चाहिए आपको। Limit h tends to zero, sir one plus h है, वन के बाद एच की कोई भी वैल्यू पुट कर लो, एच टेंड्स टू जीरो कोई भी वैल्यू वन प्लस है ना, तो लॉग नेचुरल में वन के बाद कोई वैल्यू पुट करो इज द पॉजिटिव वैल्यू, तो L N one plus h लिख सकते हो, कोई इशू नहीं है। The L N one plus h, L N one कितना हो गया जीरो और डिवाइड बाई एच हो गया। अब देखो एच जीरो पुट करोगे तो log natural one zero by zero form आ गया, तो जीरो बाई जीरो फॉर्म, तो मैं डिफ्रेंशिएट कर दूंगा। जब मैं डिफ्रेंशिएट करूंगा तो कितना आ जाएगा आपके पास, from the L hospital rule one by h sir और एच का वन सर। अब एच जीरो पुट करूंगा तो answer is one upon one plus zero sir, one आ गया सर, ठीक है। चलो एफ वन प्लस की वैल्यू आ गई। लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव अगर होता तो क्या होता sir, one minus f dash, dash लिख मैं भूल जाता हूँ कभी कभी ये डैश लिखना, ठीक है, तो एक आधी जगह ऐसा हो सकता है कि पहले भी एक आधी जगह डैश छूट गया होगा, ठीक है, तो कोई इशू नहीं है क्योंकि मैं जल्दी जल्दी में फिर वो डैश नहीं डालता हूँ। H tends to zero f of one minus f of one minus h upon h, क्या हुआ sir, limit h tends to zero f of one किए जब हम, मॉड के अंदर था ये, ये मॉड के अंदर था L N, L N one zero ही होता है, तो ये एल एन वन आपके पास हो गया मॉड के अंदर, कोई इशू नहीं है, minus L N one minus h, ये, ये हमारे पास है, और ये वैल्यू आपके पास डिवाइड बाई कितना है आपके पास एच, ये। अब देखिएगा ध्यान से कि L N one minus h है, ठीक है, मॉड के अंदर आपके पास वैल्यू है। अब सोचो this value is always positive, L N one minus h है, दिस वैल्यू एल, आपको तो पता है mod value is always positive, तो मैं mod of L N one minus h और एच टेंड्स टू जीरो आपके पास है, तो एच की वैल्यू यानी स्मॉल वैल्यू वन से छोटी, वन में कुछ अगर मैं माइनस करूंगा कुछ वैल्यू तो वन से छोटी होगी और एल एन की वैल्यू नेगेटिव आ जाएगी आपके पास। एल एन की वैल्यू कितना आ जाएगा आपके, आपके पास नेगेटिव आ जाएगा। तो मैं अगर उसको रिप्लेस करना है आपके पास, क्योंकि मेरे को पता है कि वैल्यू तो पॉजिटिव होना चाहिए, लेकिन अगर मैं L N one minus h के मॉड को L N one minus h लिख दूं तो गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि एच की वैल्यू आप कुछ भी पुट करो, स्मॉल वैल्यू पॉइंट वन, तो वन से पॉइंट वन करोगे पॉइंट नाइन, तो एल एन पॉइंट नाइन नेगेटिव होता है, तो गलत हो गया ना, मॉड वैल्यू पॉजिटिव होना चाहिए। इसका मतलब है जब ये वैल्यू नेगेटिव होती है और जब मॉड से बाहर निकालते हो तो फिर कैसे बाहर निकालते हो? अच्छा कैसे बाहर निकालते हो, फिर फिर आपको क्लियर है क्या? नहीं तो आपके साथ अभी इशू क्या आएगा मैं बता रहा हूँ। Limit h tends to zero, L N one तो जीरो हो गया, ये पहले से माइनस था, ये पहले से माइनस था, इनटू, अब आपके साथ इशू ये आएगा कि आप बोलोगे सर माइनस के साथ कैसे बाहर निकाल लिए लॉग को सर, आप मॉड के अंदर में था, ये आपके साथ एक इशू आएगा कि सर ये माइनस कैसे हो गया सक-, सकता है। मैं बोल रहा हूँ यार मॉड है तो इज ऑलवेज पॉजिटिव। अब देखो एच की वैल्यू कोई भी वैल्यू पुट करो, छोटी वैल्यू वन से, अब देखो ये वैल्यू नेगेटिव आएगी, L N one minus point one तो point nine is negative, minus लगा दिया हूँ, तो minus L N one minus h is always positive actually, तो वो वैल्यू के बराबर है। अच्छा माइनस माइनस कितना हो गया, ये प्लस हो गया, फिर से माइनस माइनस प्लस हो गया, अब ये आ गया L hospital rule zero by zero form, minus minus plus हो चुका है, L N one minus H का differentiation one upon one minus h और डिवाइड बाई एच का वन, अब h tends to zero put करो सर माइनस वन आ रहा है, मतलब ये, ये maths is very very good. इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब ये हो गया कि सर अगर मेरे पास फंक्शंस की value mod L N x है तो, तो एफ ऑफ वन प्लस की वैल्यू वन आया था sir, right hand derivative, but left hand ये डैश नहीं लगा है, लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव के लिए माइनस वन आ रहा है, इसका मतलब तो बराबर नहीं आया, right hand derivative is not equal to left hand derivative. इसका मतलब आप बोल रहे हो कि जो मॉड एक्स है, मॉड एल एन एक्स, हाँ, is not differentiable, is not differentiable at x equal to one, यही बोलना चाह रहे हैं ना। हाँ, अगर आप मैथमेटिकली सॉल्व करते तो अच्छा, मैथमेटिकली सॉल्व करते तो देखिएगा ध्यान से, फिर मैं ऐसा लिखता कि f of x equal to mod L N x है, पता है इसकी डेफिनेशन लगाता हूँ, मॉड एल एन एक्स, पता है ये एल एन एक्स होता for x greater than equal to one is always L N x. फिर आपके पास होता है एक्स लेस देन पे माइनस एल एन एक्स, ये अब सोचो एक्स की कोई भी वन से छोटी वैल्यू पुट कर दो आपके पास, ये नेगेटिव आ जाएगा, पहले से माइनस है तो positive, all values are positive, ये mod, this is the definition of L N x, mod L N x की definition, x greater than one पे इज ऑलवेज पॉजिटिव और this value is always positive. सोचो ना वन से छोटी वैल्यू पुट करो एल एन एक्स में, point nine, point eight, point seven negative, पहले से माइनस लगा है, तो definition of f of x, ये इंपॉर्टेंट है। ऐसी चीजें क्लिक नहीं करते हम, मॉड एक्स तो जानते हैं लेकिन हम मॉड एल एन एक्स नहीं जानते होंगे बहुत लोग। अगर मैं इसको डिफ्रेंशिएट करूं तो, अच्छा अब डिफ्रेंशिएट करो तो एल एन एक्स का वन बाई एक्स हो गया sir, x greater than equal to one, और आप इक्वल टू भी लगा सकते हैं, जीरो तो आ ही जाता, और फिर आपके पास ये आ गया minus one by x, x less than one. अब मैं बोल रहा हूँ कि एफ डैश वन प्लस कितना आएगा सर, वन बाई एक्स में पुट करेंगे वन सर, और एफ डैश वन माइनस कितना आएगा सर, इसमें पुट करेंगे माइनस वन आ रहा है, तो दोनों बराबर नहीं हुआ ना भाई, नहीं हुआ सर।
इसका मतलब है R L D is not equal to left hand derivative, function is not differentiable ना। सोचो दिस फंक्शन, यस सर, मतलब अगर किसी को मैथमेटिकल फॉर्म पता है मॉड एल एन एक्स का ये, तब तो उसको तुरंत आंसर पता चल गया। लेकिन सोचो किसी को मॉड एल एन एक्स का डेफिनेशन नहीं पता है, हर व्यक्ति को सब पता होगा ऐसा तो हो नहीं सकता, तो फिर उसके ये काम आएगा दिस वन, दिस वन। तो आप ये मत सोचो कि सर इसको कौन करे सर, हम तो अरे इतना फिर होशियार बनना पड़ेगा, फिर बहुत होशियार बनना पड़ेगा किसी को कि yes sir I can do anything sir, बहुत जानता हूं मैं, इसलिए हर चीज बता रहा हूं मैं। अच्छा कोई ये भी कर सकता है कि सर आप देखिए सर मेरे को तो बहुत आता है, क्या बहुत आता है सर? देखिए f x x equal to L N x होता है। हाँ भाई एल एन एक्स का तो सर फिगर मेरे को पता ही है। क्या फिगर पता है सर? एल एन एक्स का फिगर तो मेरे को पता है ना सर, ये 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 एल एन एक्स का फिगर। हाँ सर अगर मैं मॉड करता तो क्या होता? अच्छा आप मॉड करते तो क्या होते? मॉड एल एन एक्स का फिगर, अच्छा बहुत कम बनाए होंगे मॉड एल एन एक्स का फिगर। आप सोचो कि ये जो पोर्शन है आपके पास दिस वन, ये, ये नेगेटिव भी पॉजिटिव हो जाएगा, ये नेगेटिव भी पॉजिटिव हो जाएगा। तो इसका मतलब ये हो गया कि ये जो फंक्शन है आपके पास ये, और फिर आपके पास दिस वन, ये पता आपके पास ये जो दिख रहा है एक्स इक्वल टू वन पे, ये, ये आपके पास शार्प कॉर्नर है। अच्छा फिर आपको बहुत बहुत अच्छा आता हो इधर शार्प कॉर्नर, क्यों? आप सोचो कि वन माइन, अगर मैं बोलता हूं कि एफ डैश वन प्लस, इसका मतलब क्या होता है? टेंजेंट, ये वाला, इसके जस्ट बाद, इसके जस्ट बाद वाले में टेंजेंट खींचोगे तो आपके पास देखो ये वाला टेंजेंट अलग आएगा। मतलब अगर मैं बोल दूं इस जगह पे टेंजेंट अगर आप खींच रहे हो तो इस जगह पे अगर मैं बोल दूं कि एम टी की वैल्यू क्या होगी, और यहाँ पे अगर आप टेंजेंट ले रहे हो इस जगह ये टेंजेंट अलग होगा, और अगर मैं बोल दूं कि इस पॉइंट पे अगर आप टेंजेंट ले रहे हो तो अलग होगा। देखो ना ध्यान से, ये देखो टेंजेंट अलग होगा, इस एम टी की वैल्यू अलग होगी, is the negative value, is the negative, इसकी वैल्यू पॉजिटिव, ये तो टेंजेंट यूनिक नहीं है इस जगह पे और शार्प कॉर्नर है, तो एफ डैश वन प्लस पे जो वैल्यू होगी वो एफ डैश वन माइनस के बराबर नहीं। हाँ इस पे वैल्यू मेरे को नहीं पता एफ डैश, यहाँ पे मेरे को वैल्यू पता है, यहाँ मेरे को वैल्यू पता है कि वैल्यू कितनी थी सर, वैल्यू सर पता थी सर अपने को एफ डैश वन प्लस की वैल्यू सर वन थी और ये माइनस वन वैल्यू थी, ये पता थी वैल्यू, यहाँ वैल्यू नहीं पता लेकिन फिगर देख के मेरे को पता है कि ये वैल्यू बराबर नहीं हो सकती सर, ये वैल्यू बराबर नहीं हो सकती, और जब ये वैल्यू बराबर नहीं हो सकती तो मेरे को पता है सर कि डिफरेंशिएबल नहीं है sir, mod L N x is not differentiable sir, L N x is differentiable at x equal to one, L N x is differentiable, मतलब इस जगह पे f dash one plus equal to f dash one minus, ये यहां पर डिफरेंशिएबल है सर ये, तो L N x is differentiable but mod L N x is not differentiable, क्योंकि यहां पे जो शार्प कॉर्नर आ रहा है यहां पे नहीं आएगा। ये इसको बोलते हैं ग्राफिकल थॉट, आपको खूब आता है ग्राफिकल, खूब फिगर स्केच करना आता है, you are very expert in calculus. This one लेकिन ये सब लोग ऐसा नहीं करते होंगे और कर भी नहीं सकते। फिर आपको खूब मैथ्स आना चाहिए, मैथमेटिकल फंक्शन पता होना चाहिए। फिर बेसिक भी इसलिए बताया कि कोई किसी को नहीं आता भाई बहुत ज़्यादा, तो भैया ये, ये है आपके पास फिर थॉट। ओके सर। हम्म। अब एल एन स्क्वायर एक्स है, अब एल एन स्क्वायर एक्स है तो मैं तो ऐसे ही बोल दूं आपको, क्या ऐसे बोल दूं कि सर देखो सर एल एन एक्स आपके पास फिगर है सर, ये एक्स है, ये एल एन एक्स का फिगर सर, हाँ तो सर ये तो आपको सर पता ही है सर, ये, ये तो पता ही है कि एक्स इक्वल टू वन पे है, ये एल एन एक्स है। अगर मैं सोचूं कि अभी मैं इसका स्क्वायर कर रहा था, इसका मैं मॉड कर दूं, अभी मैं इसका स्क्वायर कर रहा था, इसका मैं मॉड, इसका स्क्वायर कर दूंगा, तो अभी मॉड कर रहा था, अभी स्क्वायर कर देता हूँ। क्या था आपके पास एल एन स्क्वायर एक्स, ये क्या होगा आपके पास, इसको मॉड कर दूं तो ये हो गया, ये, ये एल एन स्क्वायर एक्स क्या लगता है आपके पास सर, ये डिसकंटिन्यूस होना चाहिए सर एक्स इक्वल टू वन पे सर, साफ कॉर्नर दिख रहा है आपको? नहीं, डिसकंटिन्यूस होना चाहिए सर, डिसकंटिन्यूस होना चाहिए, हाँ सर डिसकंटिन्यूस तो होना चाहिए पक्का, हाँ सर मतलब ऐसे ही लग रहा है, डिसकंटिन्यूस कर सकते हैं सर अपन, सोचो सर अगर ऐसा नहीं होता तो अभी सोचो, देखना ध्यान समझना कि कभी कभी कौन कौन सी चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं। एफ ऑफ एक्स क्या है, बस खत्म करेंगे अपन लेक्चर, आप देख रहे होंगे बहुत देर से लेक्चर देख रहे होंगे। अगर मैं बोलूं कि एल एन स्क्वायर एक्स है, अगर मैं राइट हैंड डेरिवेटिव लिखूं और एफ ऑफ वन प्लस लिखूं, f dash limit h tends to zero लिखूं, ठीक है, क्या बताना चाहता देखना, और f of one plus h लिखूं माइनस एफ ऑफ वन लिखूं डिवाइड बाई एच लिखूं, limit h tends to zero लिखूं, f dash F, F of one plus h लिख रहा हूं, तो l n one plus h का स्क्वायर हो गया ना, माइनस एल एन वन का स्क्वायर डिवाइड बाई एच, ठीक है, limit h tends to zero, L N one तो जीरो हो गया, L N one plus h into L N, दो बार है ना स्क्वायर है ना, तो L N one plus h divide by h, f dash one plus. अच्छा आपको पता होना चाहिए कि एच टेंस टू जब जीरो पुट करता हूँ तो जीरो बाई जीरो फॉर्म ये बना लेता है, तो आप ऐसा भी लिख सकते हो कि इस फंक्शन की जो वैल्यू होगी वो वन होगी, दिस वैल्यू इज वन, और ये वन प्लस एच में जब एच टेंस टू जीरो पुट करूँगी तो लॉग नेचुरल वन बचेगा, एल एन वन बचेगा, this is the L N one, L N one जिसकी वैल्यू जीरो होगी, इसका तो इस फंक्शन की वैल्यू हो गई one into zero, result will be zero.
ये एल एन एफ डैश आपके पास ये वैल्यू आ रही है, देखो जरा ध्यान से, ये देखो ध्यान से, ये देखो, यस सर। और अगर आप ऐसा नहीं करते तो, अच्छा आप ऐसा नहीं करते तो फिर एल एन वन लिखते तो जीरो हो जाता, जीरो बाई जीरो फॉर्म हो तो आप डिफ्रेंशिएट करते हैं, क्या करते हैं आप, डिफ्रेंशिएट करते हैं, फिर डिफ्रेंशिएट करते तो two L N one plus H लिखते हैं, फिर एच टेंड्स टू जीरो पुट करते और एल एन वन की वैल्यू जीरो आ जाती तो टू इंटू जीरो जीरो ही आ जाता, तो आप डिफ्रेंशिएट वैसा कर सकते थे अगर अलग अलग नहीं करते तो। Twice of L N one plus H ऐसा लिखते हैं आप, और फिर से नीचे वन बाई एस भी आता, ऐसे आता आपके पास। इसका मतलब अगर मैं डिफ्रेंशिएट करता एल हॉस्पिटल रूल से तो एफ डैश वन प्लस की value from the L hospital rule वो तो गया twice of L N one plus H, फिर L N one plus H का differentiation one upon one plus H divide by H का वन। अब इसमें एच की वैल्यू जीरो पुट करते तो ये तो वन हो जाता, ये टू हो जाता, तो रिजल्ट कितना आता टू, और L N one plus H में जीरो पुट करते एल एन वन जीरो, और ये करते तो कितना आता one, two zero into one zero, this one, ये भी कर सकते थे। अच्छा अगर मैं बोल रहा हूँ कितना अगर आप कर दिए तो फिर तो लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव कितना होता, F dash one minus limit h tends to zero f of one minus f dash one minus h divide by h. Okay, f dash one minus limit h tends to zero, f one कितना हो गया एल एन वन, इसका स्क्वायर था minus L N one minus H का स्क्वायर, ये डिवाइड बाई एच, ये तो गया, माइनस आपके पास ये बचा, तो एफ डैश वन माइनस की value limit h tends to zero, ये गया, माइनस आपके पास ये बचा, तो minus L N square one minus H divide by H. ये मैं चाहूँ तो L N one minus H दो बार लिख सकता हूँ, कर सकता हूँ। अब एल हॉस्पिटल रूल अगर मैं लगाऊंगा तो कितना हो जाएगा, माइनस तो बाहर था, minus two L N one minus H, और ये कितना आ गया वन माइनस एच, और ये minus one divide by H one. अब अगर मैं एच की जगह जीरो पुट कर दूं तो बहुत सारा माइनस टू है, फिर वो वन है, फिर माइनस वन है, लेकिन L N one minus H तो है, तो एच जीरो पुट करूँगा तो एल एन वन आ जाएगा। इसका मतलब है F dash one minus equal to कितना आ रहा है आपके पास जीरो। तो सर ये तो डेरिवेटिव सर सेम आ रहा है सर, तो कंटिन्यूस, ये तो सर डिफरेंशिएबल दिखा रहा है सर। इसका मतलब है आप बोल रहे हो कि सर ये तो कुछ अजब अजीब हो गया sir, F dash one plus is equal to F dash one minus equal to zero, sir तो डिफरेंशिएबल आ गया सर, तो डिफरेंशिएबल हो गया at x equal to one. इसका मतलब ये हुआ कि कभी-कभी हो सकता है कि आप अच्छे से ना समझे कि सर मैं ऐसा बनाया, इसका मतलब एल एन स्क्वायर एक्स और मॉड एल एन एक्स का फिगर सेम नहीं था, this figure is not up to mark, not correct form, इसलिए ग्राफिकली इतना आसान नहीं है, not correct one, not correct form, ये नॉट करेक्ट फॉर्म। पता आपके पास जब मैं बनाता हूँ तो ये ऐसा बनना चालू होता है, x इक्वल टू वन पे कैसा, ये आपके पास ऐसा आपके पास आता है और ये ऐसा जाता है, ये दिस वन, ये यहाँ से अगर मैं ऐसा बोल भी दूँ तो ये आपके पास जो स्लोप होता है आपके पास ये दिस वन, जब मैं एल एन स्क्वायर एक्स की बात करता हूँ, क्योंकि क्या होता है ये सब लीनियर है, जब मैं इसका भी स्क्वायर करता हूँ तो ये फिर आपके पास ये ऐसा आपके पास जब जाता है ना तो इसका भी स्क्वायर हो रहा है, this L N x, is the sub linear, this the sub. अच्छा बहुत सारी बातें जिंदगी में, द सब लीनियर पार्ट, जब मैं इसका स्क्वायर करूंगा तो ये ऐसा आपके पास फ्लैट फॉर्म से और ऐसा जाता है आपके पास दिस वन। इसका मतलब है कि यहाँ पे टेंजेंट जो होता है ये इस जगह पे टेंजेंट, ये इस जगह पे टेंजेंट। अच्छा लेकिन सबको, सबको कैसे पता होगा इतना ज्यादा ज-, जिंदगी में, वही तो बात है ना, सबको कैसे पता होगा, इतना आसान भी नहीं है बात है, ये आपके पास है। इसलिए अगर आप किसी फिगर को लेके श्योर ना हो, सपोज करो आप एल एन स्क्वायर एक्स को नहीं जानते हो और आप एल एन एक्स को जानते हो और बहुत जल्दबाजी में हो, तो जल्दबाजी में ना रहे आप। पता है आपके पास है इसका जो टेंजेंट होगा आपके पास वो जीरो होगा, और यही जो टेंजेंट निकाले थे यही F one F dash one plus equal to F dash one minus equal to zero था, दिस वन। और पता है ये कंटिन्यूअस है, मतलब सर आप बोल रहे हो कि mod L N x is not continuous, हाँ, but L N square x is continuous function, yes. देखो जरा ध्यान से, देखो जरा ध्यान से, ओके। इसलिए आपको बेसिक डेफिनेशन काम आ सकती है बहुत ही अच्छी तरीके से अगर आपको आइडिया नहीं है किसी चीज का, ओके, ध्यान रखेंगे इस बात का। चलो आज का अपना last question, e raised power minus mod x है और एक्स इक्वल टू जीरो पे बात करना है, तो मैं बोल रहा हूँ e raised power minus mod x है। अभी मैं चाहूँ तो फिर से डेफिनेशन लिख सकता हूँ, लेकिन अब मेरे को पता है कि मॉड एक्स की वैल्यू तो एक्स ग्रेटर देन जीरो पे आपके पास ये होगी, तो एफ ऑफ एक्स की वैल्यू कितनी होगी सर, मॉड एक्स की वैल्यू सर एक्स सर ये, और mod x value minus x sir, तो प्लस हो गया x less than zero, this one, ये इतना लिखना चाहिए आपके पास। इसका मतलब है कि e raise power minus x का फिगर, अगर मैं बोलूं कि e raise power minus x का फिगर क्या होता है, e raise power minus x का फिगर क्या होता है, और एक अगर मैं बोलूं कि ई रेस पावर एक्स का फिगर क्या होता है, यही है। अगर मैं आपको बता दूं कि क्या है e raise power minus x का फिगर, ये होता है दिस वन, ये, और ये आपके पास होता है ये ई रेस पावर एक्स का। सब, सब आपके पास कैलकुलस में सब मैं यूज किया था, बट मेरे को ये चाहिए ये वाला फिगर यहाँ पे, और यहाँ पे चाहिए मेरे को ये वाला। एक्स इक्वल टू जीरो पे इसकी वैल्यू वन है, एक्स इक्वल टू जीरो पे इसकी वैल्यू भी वन है। इसका मतलब है जब मैं मॉड एक्स का figure e raise power minus mod x का फिगर ड्रॉ करता हूँ तो फिगर क्या बनता है पता है आपके पास, दिस वन, ये एफ ऑफ एक्स का फिगर।
ये this one is even function, ये इवन फंक्शन अगर मैं मॉड की डेफिनेशन यूज कर रहा हूँ, मैं उसके अंदर में भी जा सकता था, राइट हैंड लिमिट और लेफ्ट हैंड लिमिट। इसमें आप क्या करना, इसको मैं बोलता हूँ कि राइट हैंड डेरिवेटिव और लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव एच के कंसेप्ट से करना। ये, ये होमवर्क। अच्छा अभी अपना चल रहा है, लेकिन ये होमवर्क आपके पास इतने बार में करा ना, जीरो प्लस मतलब जीरो प्लस एच और जीरो माइनस एच। अभी इवन फंक्शन है, ध्यान देखा जाए कि ई रेस पर माइनस एक्स से अगर मैं इसको एफ डैश एक्स को अगर मैं मैथमेटिकली लिख ही लिया कि सर ये तो ये है F dash F of x की वैल्यू क्या लिखा मैं, e raise power minus x for x greater than equal to zero, yes, और e raise power x for x less than, क्योंकि डेफिनेशन मेरे को पता थी। एफ डैश एक्स क्या होगा, एफ डैश एक्स की वैल्यू होगी क्या होगी, minus e raise power minus x for x greater than equal to zero, और ये कितना हो गया सर, ई रेस पावर एक्स, तो ई रेस पावर एक्स ही रहेगा for x less than zero. ये अब एक्स इक्वल टू जीरो पे मेरे को अगर बात करना है तो ये तो वैल्यू डिफरेंट आ रही है, इसका मतलब है मेरे को इक्वल टू नीचे नहीं लिखना चाहिए, ठीक है। अब ये दिख गया आपके पास। अब सोचो कि एफ डैश वन प्लस की, एफ डैश जीरो प्लस की value, F dash zero plus की वैल्यू क्या होगी, तो एफ डैश जीरो प्लस की वैल्यू क्या होगी, minus e raise power minus zero, तो minus one. F dash zero minus की वैल्यू क्या होगी सर, इसकी वैल्यू होगी sir e raise power zero मतलब वन। क्या बराबर है? नहीं sir, right hand derivative is not equal to left hand derivative, this function is not differentiable at x equal to zero. यहाँ पे देखो आपके पास ये, ये था आपके पास ऐसा गया, और ये आपके पास शार्प कॉर्नर, ये this one is the sharp corner इस जगह पर। अब बार बार मैं इसलिए बता रहा हूँ कि चीजें देखने में लगता है कि सर कितना आसान है, अगर कोई ना बताए तो फिर शार्प कॉर्नर ही नहीं पता चल रहा है। तो इट्स नॉट ईजी कि कोई एक नॉर्मल स्टूडेंट शार्प कॉर्नर में घुस जाए। मॉड एक्स जान रहा है बहुत अच्छी बात है, बट हर फंक्शन जान जाए ऐसा भी नहीं है। तो e raise power minus mod x x equal to zero पर डिसकंटिन्यूअस मतलब डिफरेंशिएबल नहीं है। क्यों? क्योंकि अगर इस फंक्शन को मैं डिफाइन कर रहा हूँ, इस फंक्शन को देखो, इसमें आपके पास अगर मैं इसके पहले पे अगर जाऊंगा तो इसका टेंजेंट ऐसा जाएगा, इसका टेंजेंट ऐसा जाएगा, तो एक्स इक्वल टू जीरो के आगे और पीछे आपके इसका टेंजेंट जो है यूनिक टेंजेंट नहीं है। This function is not differentiable, this one, this function is not differentiable. पर फिर भी मैं चाहता हूं कि आप ये एच के कंसेप्ट से भी करें, तो ये फंक्शन डिफरेंशिएबल नहीं है। तो इतनी बातें पता होना चाहिए। अच्छा मॉड था इसलिए मैं फटाफट डेफिनेशन यूज कर लिया, मॉड था इसलिए फटाफट डेफिनेशन यूज कर लिया, और ई रेस पर माइनस एक्स और ई रेस पर एक्स जानता था तो ये भी बना लिया। अगर मेरे को फिगर नहीं पता होता, मान लेते किसी को फिगर ही नहीं पता है, तो फिर उसको फिर ये डेफिनेशन पता होना चाहिए, फिर वो डिफ्रेंशिएट कर लिया, फिर देखो अरे ये तो बराबर ही नहीं आ रहा है, डिफरेंशिएबल नहीं है सर, उसको डेफिनेशन भी नहीं समझ आ रही, तो फिर ये होमवर्क दिया हो ना मैं आपको, ये एच के कंसेप्ट से आपको ये सॉल्व करना है। बताना आप किसमें, वीडियो में जरूर बताना कमेंट्स लिख के कि यस सर वो लास्ट वाला सर आरएलडी और एलएसडी एच के कंसेप्ट से सॉल्व किया सर अपन, एक ही होमवर्क दिया मैं आज।
आई होप आपको समझ आया। एक और इंटरेस्टिंग बात बताया कि एल एन एक्स का मॉड और एल एन एक्स के स्क्वायर के फिगर में डिफरेंस। ओके, चलो, तो ये डिफरेंशिएबिलिटी का पार्ट वन था। इसके बाद डिफरेंशिएबिलिटी का लास्ट पार्ट लूंगा मैं, उसमें मैं पूरे GATE के जितने क्वेश्चन है, अच्छे अच्छे वाले क्वेश्चन सब कवर कर दूंगा। कुछ भी नहीं आता ऐसा कि जो हमको कोई परेशान कर सके, ऐसी कुछ बात नहीं आती है, ठीक है। तो इसका जो सेकंड पार्ट आएगा उसमें डिफरेंशिएबिलिटी खत्म। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट था और बेस्ट मैं इसलिए लिखा इसको क्योंकि ऐसा तो कहीं पे भी नहीं है यूट्यूब में इतने अच्छे तरीके से। थोड़ा मैं मेहनत करना पड़ा मेरे को, थोड़ा थॉट बनाना पड़ा, इसलिए कई लोग बोलते होंगे सर पता नहीं सर कब खत्म करेंगे। तो मैं ऐसा पढ़ा रहा हूं, वैसा पढ़ाता जैसे दुनिया पढ़ाती है तो फिर कोई प्रॉब्लम नहीं थी, खत्म कर देता। लेकिन जैसा मैं पढ़ा रहा हूं उसके लिए टाइम लगता है, सोचना पड़ता है मेरे को, प्लान करना पड़ता है। It's not easy for me, ठीक है। ठीक है, फिर भी बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि कैसा आपको लगा। इसके बाद पार्ट टू आएगा इसका डिफरेंशिएबिलिटी का, और फिर डिफरेंशिएबिलिटी खत्म, ठीक है। चलो, okay, thank you very much.